Hello hello hello, welcome everyone. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे। चलिए स्टार्ट करें अपना COORDINATION COMPOUNDS। हाँ भाई, COORDINATION COMPOUND एक मोस्ट अवेटेड लेक्चर है आपका, ठीक है ना। अब देखो, मैं आपको पहले ही बता दूं, कुछ इसमें जो हमें दिक्कत आएगी, जो आपको दिक्कत आएगी, बहुत बड़ा चैप्टर है पहले तो, और पूरा लॉजिकल चैप्टर है। अगर इसको कायदे से पढ़ाया जाए तो सात से आठ घंटे का लेक्चर बनेगा वन शॉट में, ठीक है ना। और अगर इसको डिटेल में पढ़ाया जाता है तो हम लोग क्लास में बारह लेक्चर लेते हैं इसको पढ़ाने के लिए, और बारह लेक्चर डेढ़ डेढ़ घंटे के। इसका मतलब इसमें काफी सारा कॉन्सेप्ट्स हैं और एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट तो है ही। चलिए भाई स्टार्ट करेंगे, थोड़ा धीरे धीरे स्टार्ट करेंगे, क्योंकि जब लंबा पढ़ाना हो तो अगर जो जोर जोर से बातें करेंगे या आपको समझाएंगे तो शायद उतना लंबा खींच ना पाए, एनर्जी खत्म हो जाएगी बीच में। एनर्जी बचा के रखेंगे, मीडियम पेस में पढ़ेंगे और मजे ले लेके पढ़ेंगे, ठीक है। समय देना पड़ेगा इस चैप्टर में, बस यही इसमें ड्रॉबैक है। अभी एग्जाम के हिसाब से ड्रॉबैक ही है क्योंकि समय कम बचा है। खैर अब स्टार्ट कर लेते हैं अपना लेक्चर। इसमें सबसे पहला COORDINATION COMPOUND जो आएगा बच्चों, वो सॉल्ट के बारे में पढ़ना है। सॉल्ट के बाद एडिशन कंपाउंड पढ़ेंगे, मॉलिक्यूलर कंपाउंड पढ़ेंगे, वहां से डबल सॉल्ट पढ़ेंगे, COORDINATION COMPOUND पढ़ेंगे, एंड फिर हम लिगेंड और वो सब हिस्ट्री पढ़ेंगे। चलिए तो सबसे पहले बताओ बच्चे कि सॉल्ट क्या होता है। तो सॉल्ट आपके दिमाग में आएगा कि सर अगर मैं एक एसिड ले लूं, बेस ले लूं, मिला दूं तो सॉल्ट भी बनता है, पानी भी बनता है। तो ये नाइन्थ क्लास में हमने पढ़ा होगा कि combination of acid and combination of base जो होता है बच्चे, यहां से मेरे प्यारे बच्चों मिलता है सॉल्ट, और साथ साथ में वाटर भी रिलीज होता है। बड़ी इजी वे में सर समझ गया, ये भी मजा आ गया। लेकिन एक एडिशनल चीज लेके समझिएगा, क्योंकि ये वाला कॉन्सेप्ट मैं आगे आपको चैप्टर में यूज कराऊंगा। अच्छा, तो मान लेते हैं एसिड की जगह मैंने HCl ले लिया, मान लेते हैं बेस की जगह मैंने NaOH ले लिया। तो क्या आपका केटाइन समझ में आ रहा है और यहां पे एनायन समझ में आ रहा है? सिमिलरली यहां पे केटाइन और यहां पे एनायन समझ में आ रहा होगा। ये दोनों आपस में भिड़ेंगे, मतलब पहले का केटाइन दूसरे के एनायन से मिलेगा, दूसरे का केटाइन पहले के एनायन से मिलेगा, और मिलन होगा, और मिलते ही कुछ कुछ तो होता ही है। अब क्या होने वाला है ध्यान दीजिएगा, पहले वाले का एनायन और दूसरे वाले का केटाइन, फर्स्ट का एनायन दूसरे का केटाइन, कुछ कुछ हुआ है और सॉल्ट बन गया है। सिमिलरली ये हमारे पास केटाइन और ये हमारे पास एनायन, इसने मिलके वाटर दे दिया। एक बात जो नोट करने की यहां पे मुझे पता लगी है और वो ये है कि जो सॉल्ट बनता है उसमें एसिड, उसमें एसिड से एनायन आता है। एनायन ऑफ एसिड हम लेते हैं हमेशा, और सॉल्ट में जो केटाइन होगा वो केटाइन ऑफ बेस लेंगे। तो बेस का केटाइन और एसिड का एनायन, ये दोनों मिलके जो बनेगा वो बनेगा सॉल्ट। चलिए बहुत अच्छी बात। तो जब भी आज के बाद आपसे सॉल्ट पूछा जाए, सॉल्ट में होगा केटाइन एनायन, किसका केटाइन बेस का, किसका एनायन एसिड का, चलिए सर ये तो पता ही था मुझे। लेकिन सॉल्ट जो नमक आप खाते हो वो वही सॉल्ट नहीं है, और भी सॉल्ट होते हैं, और वो दो तरह के सॉल्ट हैं, एक को बोला जाता है सिंपल सॉल्ट, दूसरे को बोला जाता है मिक्स सॉल्ट। तो जो सॉल्ट आज तक आप पढ़ते आए हो वो सिंपल सॉल्ट पढ़ते आए हो, जो coordination compound है वो मिक्स सॉल्ट का पार्ट होता है। धीरे धीरे समझेंगे। सबसे पहले आज हमें समझना है बच्चे सिंपल सॉल्ट के बारे में, और फिर हमें समझना है बच्चे मिक्स सॉल्ट के बारे में। एक एक करके सारा चैप्टर बड़े आसानी से समझेंगे, है ना। सुनना पड़ेगा पेशेंसफुली रख के, फिर ये चैप्टर आपका आसान सॉल्व होने लगेगा। चलिए अब आ जाओ, ये जो सिंपल सॉल्ट है और वो मिक्स सॉल्ट है, आते हैं एक एक करके समझते हैं सर ये जो सिंपल सॉल्ट और मिक्स सॉल्ट क्या होता है। तो अभी तक हमें यह समझा कि सॉल्ट में केटाइन और एनाइन तो होगा, बेस का केटाइन एसिड का एनाइन तो होगा। अब सिंपल सॉल्ट क्या है? सिंपल सॉल्ट का सीधा सीधा मतलब है, ध्यान दीजिए मैं क्या बोल रहा हूं, केवल एक तरह का केटाइन एक तरह का एनाइन हो, मतलब there is only one type of cation, one type of anion. एक से ज्यादा केटाइन हो सकते हैं, एक से ज्यादा एनाइन हो सकते हैं, but only one type of cation, only one type of anion is there. यहां पे लिखेंगे सिंपल सॉल्ट का एक बेसिक डेफिनेशन हुआ, ओनली वन टाइप ऑफ केटाइन और only one type of cation और only one type of anion, only one type of anion. ध्यान दीजिए मैंने क्या बोला, थोड़ा सा गौर फरमाना पड़ेगा, खोपड़ी खोलने का समय आ गया बच्चे। मतलब अगर मैं बोल रहा हूं NaCl, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, केवल सोडियम केटाइन है, केवल क्लोरीन एनायन है, हाँ जी। लेकिन अगर मैं बोलता हूं बच्चे CaCl2, तो केवल कैल्शियम केटाइन है, केवल क्लोरीन एनायन है। भाई हमने क्या किया, यहां पे पहले NaCl ले लिया एग्जांपल के तौर पे, तो बड़े अच्छे से चमका सर, एक केटाइन एक एनायन। लेकिन अगर मैंने लिया CaCl2 तब भी चमकना चाहिए कि अब भी हमारा डेफिनेशन करेक्ट है, केवल कैल्शियम केटाइन है और केवल क्लोरीन एनायन है। अगर मैं आपको तीसरा एग्जांपल दूं CaOH होल ट्वाइस, तो केवल कैल्शियम केटाइन है, हाइड्रोक्साइड एनायन। अगर मैं आपको और भी कोई भी एग्जांपल आप ले लेते हो, NaOH, NaOH आप ले लो कोई भी, केवल एक टाइप का केटाइन हो, केवल एक टाइप का एनायन हो। आप एक और लिख लो AlCl3, केवल एल्युमिनियम केटाइन है, केवल क्लोरीन एनायन है, तो केटाइन और एनायन एक ही टाइप के हैं, एक से ज्यादा केटाइन नहीं है, एक से ज्यादा एनायन नहीं है। Types of cation, types of anion एक ही है। चलिए भाई सिंपल सॉल्ट हो गया। लेकिन अगर मैं बात करूं मिक्स्ड सॉल्ट की, तो मिक्स सॉल्ट का मतलब ईदर या तो more than one type of cation है, either more than one type of cation, either more than one type of cation, और या तो एक से ज्यादा टाइप का केटायन है या फिर एक से ज्यादा टाइप का एनायन अगर डाल दो, या फिर और more than one type of anion, और more than one type of anion, या तो एक से ज्यादा टाइप ऑफ केटायन हो या तो एक से ज्यादा टाइप ऑफ एनायन हो। तो एक से ज्यादा टाइप ऑफ केटायन, एक से ज्यादा टाइप ऑफ एनायन क्या बन जाएगा आपके पास? मिक्स सॉल्ट। ठीक है, जैसे एग्जांपल के लिए मिक्स सॉल्ट के तीन एग्जांपल बेहद फेमस आएंगे, KCl dot MgCl2 dot six water, ठीक है, उसी तरह यहां पे आएंगे सर, यहां पे आएगा K2SO4 dot Al2SO4 whole thrice dot 24 water dot 24 water. उसी तरह तीसरा एग्जांपल मैं यहां पे दूंगा FeSO4 dot NH4 whole twice SO4 dot क्या आ जाएगा आपके पास 6 वाटर। थोड़ा सा ध्यान से और समझें इसको, देखिए ये तीनों एग्जांपल आपको रटना पड़ेगा, लेकिन कैसे हुआ समझेंगे। सर देखो एक से ज्यादा टाइप ऑफ केटाइन है, आयरन भी केटाइन है, NH4 प्लस भी केटाइन है। सर देखो एक से ज्यादा टाइप ऑफ केटाइन है, K प्लस भी है, Mg प्लस टू भी है। सर फिर से देखो K प्लस भी है और Al प्लस थ्री भी है। कहने का सीधा सीधा तात्पर्य यह है कि अगर एक टाइप का केटाइन हो, एक टाइप का एनायन हो, तो वो सिंपल सॉल्ट हो गया। अगर एक से ज्यादा टाइप के केटाइन आ रहे बच्चे, एक से ज्यादा टाइप के एनायन आ रहे बच्चे, तो वो मिक्स सॉल्ट है। मजा आ गया। हाँ, ये जो फेमस सा कंपाउंड आपके ऊपर लिखा हुआ है, ये सिंपल आपका मोर्स सॉल्ट होता है, मोर्स सॉल्ट। ओके जी, दिख रहा होगा, क्लियर हो रहा होगा। चलिए भाई, KCl dot MgCl2 dot six water जो लिखा है, इसको हम बोलते हैं कार्नालाइट, इसको हम बोलते हैं कार्नालाइट। चलिए बहुत अच्छी बात। सिमिलर कंडीशन यहां पे आएंगी, K2SO4 dot Al2SO4। बेटा इसको हम एलम बोले या फिर पोटाश एलम बोले, बात एकदम सेम है, कोई परेशानी झेलने की जरूरत नहीं है। आगे बढ़ते चलते हैं। तो पहले पांच मिनट में बच्चों मैंने आपको सॉल्ट पढ़ाया और टाइप्स ऑफ सॉल्ट पढ़ाया। अभी यहां तक क्लियर हुआ होगा तो बढ़िया कमेंट में लिख दीजिएगा, क्लियर हो गया इतना लिख दीजिए कमेंट में। चलिए अब आगे बढ़ते हैं कि भाई सॉल्ट तो हमें समझ आ गया, एक से ज्यादा तरह के केटाइन, एक से ज्यादा तरह के एनायन होंगे, उसी को मिक्स सॉल्ट कहेंगे। और मिक्स सॉल्ट का मैंने तीन एग्जांपल ले लिया, ठीक है ना, मिक्स सॉल्ट का मैंने तीन एग्जांपल ले लिया, यही आपको सामने भी दिखेगा। अब आते हैं बच्चों, ये जो मिक्स सॉल्ट है इसी से एक स्टेटमेंट पहले निकाल लेते हैं। ये जो मिक्स सॉल्ट हमने अभी आपके सामने पढ़ा, ये जो तीन अच्छे अच्छे एग्जांपल्स पढ़े, ये जो मिक्स सॉल्ट है इसी से सिमिलर होता है एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड। हमें दूसरा पढ़ना है एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड। सॉल्ट हमने फिनिश कर दिया है, बट इससे पहले कि हम आगे बढ़े लिखेंगे एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड जो हमें पढ़ना है, एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड। अभी समझेंगे ये क्या है। एडिशन या molecular compound is similar to mix salt. Addition या molecular compound is similar to mixed salt. ये जो मिक्स्ड सॉल्ट आपने पढ़ा है यही है एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड। एडिशन या molecular compound is similar to mixed salt. अब समझते हैं भाई ये मिक्स सॉल्ट क्या है, एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड कैसे सिमिलर है। आइए एक एक करके, बहुत बेहतरीन बात, आइए समझते हैं। एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड में, एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड में आइए मिक्स्ड सॉल्ट की चर्चा करें। एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड मिक्स्ड सॉल्ट के सिमिलर है। अब कैसे सिमिलर है समझते हैं। व्हाट इज एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड? अगर मैं, ध्यान दीजिए मैं क्या बोल रहा हूं, अगर मैं एक से, एक, एक से ज्यादा सिंपल सॉल्ट को मिक्स करता हूं, when two or more simple salts are mixed and heated till they evaporate. क्या बोला मैंने? जब दो से ज्यादा सिंपल सॉल्ट को मिलाया जाए और उसको हीट किया जाए तब तक जब तक कि वो इवापोरेट हो जाए, तब जो कंपाउंड बनता है दैट इज एडिशन या molecular compound. When, when two or more simple salt, when two or more simple salt is mixed, when two or more simple salt is mixed and then allowed to evaporate. When two or more simple salt is mixed and then allowed to evaporate. When two or more simple salt is mixed and then allowed to evaporate, this compound is known as, ये जो कंपाउंड बनता है is known as addition या molecular compound. This compound is known as addition or molecular compound. ये जो कंपाउंड आपके सामने बनता है, this compound is known as addition या molecular compound. When two or more simple salt is mixed and then allowed to evaporate, and then allowed to evaporate, when two or more simple salt is mixed and then allowed to evaporate, फिर जो कंपाउंड बनता है वो एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड बनता है। आइए समझते हैं। फिर जो कंपाउंड बनेगा वो एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड बनेगा। एक और बेहतरीन सी आपको एग्जांपल करा देते हैं एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड का, ठीक है। बेहतरीन सा एग्जांपल मैं आपको करा देता हूं। जैसे ये क्या ये सिंपल सॉल्ट है? बोलोगे sir K plus Cl minus, only one type of cation, only one type of anion, simple salt है। Only one type of cation, only one type of anion, simple salt है। तो अगर मैं दो या दो से ज्यादा सिंपल सॉल्ट लेता हूं, फिर इसको मिक्स करता हूं और हीट करता हूं तब तक जब तक कि वो इवापोरेट ना हो जाए, तो जो कंपाउंड बनेगा KCl dot MgCl2 dot six water, KCl dot MgCl2 dot six water, ये जो बनेगा ये बनेगा आपके पास कार्नालाइट। ये जो बनेगा वो जो बनेगा वो आपके सामने कार्नालाइट बनता है, ठीक। तो जो आपने मिक्स्ड सॉल्ट पढ़ा था बेसिकली वही है, बट अदर फॉर्म में, इसीलिए लिखा गया था सिमिलर है, बट अदर फॉर्म में बोला गया वही एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड है। फिर देखो again this is a simple salt, again this is a simple salt. When two or more simple salts are mixed and heated till it evaporates, बहुत बेसिक सा ट्वेल्थ लेवल पे लेके आके पढ़ा रहा हूं आपको, ठीक है। तो जो बनेगा वो बनेगा K2SO4 dot Al2SO4 whole thrice dot 24H2O, और जो ये सामने बना है इसको हम बोलते हैं पोटाश एलम। जो सामने आपके बन गया है बच्चे वो बोलते हैं उसको पोटाश एलम। मजा ही आ गया। थर्ड, थर्ड जैसे थोड़ा सा और घूरना पड़ेगा, फिर से ये सिंपल सॉल्ट है, फिर से ये सिंपल सॉल्ट है। Two or more simple salts are mixed, FeSO4 dot NH4 whole twice SO4, two or more simple salts are mixed and then heated till it evaporates. तो जो कंपाउंड बनेगा बच्चे उसी को एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड बोलेंगे। और ये हमारा मोर्स सॉल्ट है बच्चे, क्या है हमारे पास? मोर्स सॉल्ट। मजा आया? ये कुछ चमक रहा है क्या? लाइट वाइट नया लगा है मुझे लग रहा है चमक रहा होगा। ये देखो, ये भी एक सिंपल सॉल्ट है, ध्यान दीजिए ये एक सिंपल मॉलिक्यूल है, ये सॉल्ट नहीं है, दिस इज अ मॉलिक्यूल, ठीक है। सिंपल सॉल्ट है, सिंपल मॉलिक्यूल है। जब आप इनको मिलाओगे, ठीक है, व्हेन दिस दोनों कंपाउंड्स को जब आप मिलाओगे तो बनेगा CuSO4.4NH3, सिंपल। या दो या दो से ज्यादा सिंपल सॉल्ट को मिलाओ, हीट करो till the time it evaporates, तो जो बनेगा वो बनेगा आपके पास क्या बनेगा, that is known as addition या मोलिकुलर कंपाउंड। सिमिलरली अगर आप एक सॉल्ट लेते हो, एक मॉलिक्यूल लेते हो, तो भी आपके पास एडिशन कंपाउंड ही बन रहा है। एक दो और एग्जांपल करेंगे तो ये भी क्लियर हो जाएगा मॉलिक्यूल वाला। आओ फिर से देखो, सिंपल सॉल्ट है और सिंपल, दो सिंपल सॉल्ट है, दोनों को मिलाया, क्या आपके पास यही बनेगा? Sir two or more simple salts are mixed, और जो फाइनली आपके पास बना है 4 KCN, two और more simple salts are mixed, finally जो बना है वो एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड है, ठीक है। Two और more simple salts are mixed, finally जो कंपाउंड बनेगा KCN dot AgCN whole twice, finally जो आपके पास कंपाउंड बनेगा वो बनेगा एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड बनेगा ना, एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड समझ में आया होगा। एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड अभी तक आपने क्या क्या सीखा sir? Simple salt, simple, uh, mix salt, mix salt के बाद आपने एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड, मिक्स सॉल्ट को ही मिलाते हैं, मिक्स करते हैं, हीट करते हैं till the time it evaporate, फिर जो बनता है वो आपके बनेगा एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड। अब एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड के दो टाइप्स हैं, एक को बोलते हैं हम डबल सॉल्ट, दूसरे को बोलते हैं coordination compound. अब व्हाट इज डबल सॉल्ट, ध्यान दीजिएगा, व्हेन एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड, ध्यान दीजिए मैं क्या बोल रहा हूं, एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड को जब हम पानी में डालते हैं तो अगर वो सारे सारे आयंस में टूट जाए, मतलब जितने भी आयंस से बना है वो सारे कॉन्स्टिट्यूएंट आयंस में टूट जाए, तार तार हो जाए, बिखर जाए, अलग अलग हो जाए, सारे ब्रेकअप हो जाए, that means it is a double salt. Double game कर रहा था ये, अच्छे से बॉन्ड नहीं बनाया था, डबल गेम कर रहा था, ठीक ना। जैसे ही पानी आया भग गए, अलग अलग हो गए। वही होता है कॉलेज में, स्कूल में, लगता है कि यार ये बॉन्ड जो है ना लैला मजनू को फेल करने वाला है, लेकिन जैसे ही पेरेंट्स की एंट्री होती है तार तार हो जाते, पता नहीं कौन से शहर में छुपे बैठे हैं। डबल सॉल्ट। वैसे एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड जो पानी में जाने के बाद when diluted it dissociates into all constituent ions. ध्यान दीजिएगा, डबल सॉल्ट की बात कर लेते हैं। डबल सॉल्ट व्हेन एडिशन या molecular compound, when addition slash molecular compound, when addition slash molecular compound is heated, is diluted, not heated, it is diluted. जब एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड को हम डाइल्यूट करते हैं, व्हेन एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड इज डाइल्यूटेड, जब उसको हम डालते हैं, it breaks into all its constituent ions, ठीक है ना, डाइल्यूटेड, इट ब्रेक्स इनटू, ये टूट जाता है, it breaks into all its constituent ions, all its constituent ions, ये सारे के सारे कॉन्स्टिट्यूएंट आयंस में टूट जाते हैं। क्या बोल रहा हूं ध्यान से फिर से समझिए कि जब एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड को पानी में डाला तो सारे के सारे कॉन्स्टिट्यूएंट आयंस में टूट गए, लेकिन coordination compound के साथ यहां से चैप्टर स्टार्ट होगा कि व्हेन एडिशन या molecular compound is diluted, when addition या मोलिकुलर कंपाउंड इज डाइल्यूटेड, बेटा जब हम एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड को डाइल्यूट करते हैं, व्हेन एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड इज डाइल्यूटेड, It do not break into all its constituent ions. It do not break, ये टूटता नहीं है। It do not break into all its constituent ions. It do not break into all its constituent ions. और ये जो बनता है यही है coordination compound. When addition या molecular compound is diluted, ये सारे के सारे, अब जैसे एग्जांपल मैं बताऊंगा, और ये सारे के सारे में नहीं टूटता है। ध्यान दीजिए मैंने क्या डिफरेंशिएशन बताया कि भाई जो एडिशन कंपाउंड है, जो डबल सॉल्ट है, वो सारे के सारे आयंस में टूट जाएगा, बट coordination compound सारे के सारे आयंस में नहीं टूटेगा, ठीक है ना। थोड़ा बहुत कुछ कुछ आयंस अलग हो जाएंगे, बट सारे आयंस अलग नहीं हो सकते। ये है coordination compound, ठीक। चलिए, तो यहां तक डेफिनेशन आपने समझा। आते हैं एग्जांपल्स पे। ये किसके एग्जांपल्स हैं? They all are addition compound. Sir ये जो सामने आपके लिखे हुए हैं ये एडिशन कंपाउंड में ही तो हमने पढ़ा था। वैसे एडिशन कंपाउंड जिनको पानी में डालने के बाद, जैसे ही मैंने डाइल्यूट किया, जिनको पानी में डालने के बाद, वैसे एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड जिनको पानी में डालने के बाद सारे केटायन या एनायन अलग-अलग हो जाएं, वैसे एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड जिनको पानी में डालने के बाद सारे अलग-अलग हो जाएं, और इसी को हम क्या बोलते हैं? Double salt. ये तीनों, ये ऊपर वाला बेटा कार्नालाइट था, इतनी बार लिख देंगे, इतनी बार लिख देंगे, याद ही हो जाएगा। नेक्स्ट, ये वाला सर पोटास एलम है, जैसे ही आपने इसको डाइल्यूट किया, पानी में डाला, तो सर ये अलग-अलग हो गए, K प्लस अलग हो गया, Al प्लस थ्री अलग हो गया, साथ में तीन और एक चार, चार सल्फेट आयन अलग हो गया, और बेटा पानी अलग हो गए, 24 वाटर मॉलिक्यूल अलग हो गया। हुआ कि नहीं हुआ? हुआ कि नहीं हुआ? मजा आ गया। चलिए इसके बाद वापस से बच्चों देखोगे Fe प्लस टू अलग हो रहा है, बिल्कुल सही सर। सिमिलरली NH4 प्लस अलग हो रहा है, बिल्कुल सही, लेकिन दो NH4 प्लस है, लिख डालिए, ठीक है। एक और एक दो, तो दो के दो, two S O four minus two भी अलग हो रहे हैं, बहुत बढ़िया। साथ में बच्चे सिक्स वाटर मॉलिक्यूल अलग हो रहे हैं। कुछ बताया, कुछ पता चला आपको? एग्जाम्पल ऑफ डबल सॉल्ट बेटा कार्नालाइट, पोटास एलम, और ये जो नीचे वाला लिखा हुआ है दिस इज मोर्स सॉल्ट। ये क्या लिखा हुआ है? This is Mohr's salt. ये सब के सब एडिशन कंपाउंड थे, मोलिकुलर कंपाउंड थे। तो वैसे एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड, वैसे एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड जो पानी में डालने के बाद अलग-अलग आयंस में टूट जाते हैं, उसी को कहते हैं हम क्या? Double salt. लेकिन जो पानी में सारे सारे कॉन्स्टिट्यूएंट आयंस में ना टूटे, it do not dissociate into all its constituent ions, तो क्या बोल देंगे उसको? उसको बोल देंगे हम coordination compound. आइए समझें, आइए समझे, ये दो आपके सामने मैंने coordination compound भी सिखा रहा हूं, अभी ध्यान दीजिएगा। ये भी मैंने एग्जांपल कराया, कहां पे सर? ये भी कराया था आपके एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड में। क्या बन जाएगा? FeCN twice, FeCN twice dot four KCN, बना कि नहीं बना? FeCN twice dot four KCN। Similarly CuSO4 dot four NH3, CuSO4 dot four ammonia, बना कि नहीं बना? अब जब ये एडिशन कंपाउंड आपके सामने बन चुका है, two or more simple salts are heated and allowed till evaporate and heated till evaporate। चलिए बहुत बढ़िया। उसके बाद सर जैसे ही आप इसको हीट करोगे, फाइनली रीअरेंज करोगे, रीअरेंज करके आपके सामने कुछ इस तरह से बन रहा है। ध्यान दीजिए, देखिए दोनों में सेम है, जितना पोटेशियम यहां है उतना यहां है, जितना साइनाइड यहां है उतना यहां है, जितना आयरन यहां है उतना वहां है। सिमिलरली इसको जब आप रीअरेंज करोगे तो ये बनेगा CuNH3 whole four और फिर बाहर SO4 डाल दो। अभी ये कंपाउंड कैसे बन रहा है ये चैप्टर के एंड तक समझ आएगा, मतलब मिड तक समझ आएगा, 60% चैप्टर कंप्लीट करने के बाद। बट हमें भी ये समझना है कि यहां से यहां तक हम कैसे गए हैं। सर यहां से यहां तक हम रीअरेंज करके गए, ठीक है। सर यहां से यहां तक हम कैसे गए हैं? यहां से यहां तक हम बच्चे रीअरेंज करके गए हैं। मजा आ गया, ठीक है सर, बहुत ही शानदार, बहुत ही मजेदार। आइए एक एक करके हम बात करेंगे। सर दोनों आपके पास सिंपल सॉल्ट है, दोनों सिंपल सॉल्ट से आपके पास मॉलिक्यूल बन, आपके पास बन चुके हैं coordination compound. अब देखो वैसे एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड जिनको पानी में डालने के बाद सारे केटायन एनायन अलग नहीं होते। देखो क्या होता है, ये जो बिग ब्रैकेट के अंदर है वो कभी अलग नहीं हो सकता, ये बिग ब्रैकेट के अंदर है, ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है, कभी अलग नहीं हो सकता। तो क्या हो जाएगा, चार के चार पोटेशियम आयन अलग हो जाएंगे और फिर साथ में FeCN6 minus four ये अलग हो जाएगा, ठीक है। सिमिलर कंडीशन में बच्चों यहां पे आओगे CuNH3 whole four, ठीक है ना, CuNH3 whole four plus two ये अलग हो जाएगा और SO4 minus two अलग हो जाएगा। ध्यान दीजिए क्या बोला मैंने, कुछ केटायन अलग हुए हैं, कुछ एनायन अलग हो रहे हैं, बट सारे के सारे केटायन एनायन अलग अलग नहीं हुए। देखो अभी अभी भी Fe बॉन्डेड था है, अभी भी कॉपर और अमोनिया बॉन्डेड था है, तो सारे के सारे केटायन और एनायन अलग अलग नहीं हुए हैं। यही है coordination compound. What is addition या मोलिकुलर कंपाउंड? तो एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड कहने का मतलब है when two or more simple salts are mixed and allowed to and heated till it evaporate, ठीक है, वो एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड हो गया। समझ आया? फिर आ जाते हैं coordination compound. coordination compound आपके सारे के सारे केटायन एनायन में नहीं टूटते हैं। तो अभी तक जो है वो थ्योरेटिकल पार्ट था जिसमें हमने पढ़ा था बच्चे सॉल्ट, ठीक है सर। फिर हमने पढ़ा था बच्चे सिंपल सॉल्ट, हाँ जी सर मजा आया। फिर हमने पढ़ा सर मिक्स्ड सॉल्ट, हाँ जी मजा आया। फिर हमने पढ़ा मिक्स सॉल्ट, मजा आ गया। सॉल्ट हो गया, सिंपल सॉल्ट हो गया, मिक्स सॉल्ट हो गया, मजा आ गया, बहुत बढ़िया।
ठीक, salt, simple salt and mix salt. उसके बाद हमने पढ़ा सर एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड, एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड। ओके सर, ये भी समझ में आ चुका है, ओके समझ में आ गया। उसके बाद हमने पढ़ा था डबल सॉल्ट, इसके दो टाइप हैं डबल सॉल्ट, और फिर हमने पढ़ा coordination compound. तो बेसिकली पहला जो लेक्चर होता है जब हम, अ, डिटेल में पढ़ाते हैं बच्चों, तो इतना कवर होता है पहले लेक्चर में, ठीक है। अभी तो मैं एग्जांपल्स वगैरह थोड़ा कम करा दे रहा हूं क्योंकि वन शॉट है, आपको पता है, ठीक है। आ, तो ये दो हो गए। उसी तरह एडिशन या मोलिकुलर कंपाउंड स्टार्ट करते हैं, उसके दो टॉपिक होते हैं, डबल सॉल्ट और coordination compound. चलिए मजेदार, बहुत बढ़िया, शानदार है। तो चलिए यहां तक आप समझ चुके हैं, अगले उस पे चलते हैं, नेक्स्ट अगले उस पे चलते हैं। आओ अब आते हैं टाइप्स ऑफ coordination compound. तो बच्चे चार तरह के coordination compound आपको होते हैं। एक ऐसा coordination compound जिसमें केटाइन तो सिंपल है, एनायन कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। केटाइन तो सिंपल है, एनायन कॉम्प्लेक्स हो जाएगा K four F E C N six. Cation तो सिंपल है, एनायन कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। अब देखो सामने आपके पास चार पोटेशियम है तो इस पे माइनस फोर चला जाएगा, तो एनायन आपका कॉम्प्लेक्स है। ये जो बिग ब्रैकेट है यही coordination compound है, ये जो बिग ब्रैकेट है यही कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है, coordination compound है। ये जो बिग ब्रैकेट है यही coordination compound है, यही कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है, और इसके बाहर क्या है, केटाइन। ऐसा भी हो सकता है कि सर कॉम्प्लेक्स केटाइन हो और सिंपल एनायन हो, तो CO, CuNH3 whole plus two होता है, और देखो एनायन सिंपल सिंपल सल्फेट पड़ा है। तो coordination compound किसी भी फॉर्म में एग्जिस्ट कर सकता है। हो सकता है केटाइन सिंपल हो, एनायन कॉम्प्लेक्स हो। कॉम्प्लेक्स का मतलब बड़े ब्रैकेट के अंदर। हो सकता है कि सर ये केटाइन कॉम्प्लेक्स हो, एनायन सिंपल हो। ऐसा भी तो हो सकता है PtNH3 whole four PtCl4, sir दोनों ही कॉम्प्लेक्स हैं। ऐसा भी तो हो सकता है सर यहां पे होता है प्लस टू और यहां पे होता है माइनस टू। ऐसा भी तो संभव है कि सर दोनों ही केटाइन और एनायन सिंपल हो, सॉरी कॉम्प्लेक्स हो। और ऐसा भी पॉसिबल है कि सर न्यूट्रल मॉलिक्यूल हो। न्यूट्रल मॉलिक्यूल का मतलब NiCO4, ये न्यूट्रल हो गया भाई, कार्बोनिल पे कोई चार्ज नहीं होता, निकल पे कोई चार्ज नहीं आएगा, ठीक है ना। उसी तरह NiDMG होल ट्वाइस, ठीक है ना, NiDMG होल ट्वाइस, इस पे प्लस टू करोगे तो फिर ये खट से माइनस टू करके न्यूट्रल हो जाएगा, ठीक है ना। ये, ये ब्रैकेट में आपको ऐसे करने की जरूरत नहीं है, ये देखो लगता है लोगों को कॉम्प्लेक्स है, ये ब्रैकेट में करने की जरूरत नहीं है। तो देखो अभी तक हमने समझा coordination compound तक, उसके टाइप्स भी हमने समझ लिए, ठीक है। अब coordination compound में हम एंटर कर रहे हैं तो पहले हमें समझना पड़ेगा coordination compound की टर्मिनोलॉजी, ठीक है। कुछ इस तरह से coordination compound होता है। अब टर्मिनोलॉजी पे चलते हैं बच्चे, आइए टर्मिनोलॉजी समझें।
मान लीजिए आपके सामने coordination compound रखा गया है, ठीक है। अब ये जो बड़ा ब्रैकेट है उससे बाहर जो है ये आयन है, चार के पोटेशियम आयन, यस। तो जहां से आयन बन सकता है दिस इज आयोनाइजेशन स्फीयर, जहां से आयन बन सकता है दिस इज आयोनाइजेशन स्फीयर, और इसके अंदर वाला दिस इज कोऑर्डिनेशन स्फीयर। जहां से आयन बन सकता है दिस इज आयोनाइजेशन स्फीयर, और इसके अंदर वाला दिस इज कोऑर्डिनेशन स्फीयर। बोलो हाँ या ना? ध्यान दीजिएगा, ये वाला आयोनाइजेशन स्फीयर है, ये वाला कोऑर्डिनेशन स्फीयर है। जहां से आयन बनेगा तो ब्रैकेट तो जैसा था वैसा ही था, पानी में डालने के बाद वही तो आयन बना था, तो इसलिए आयोनाइजेशन स्फीयर, बगल वाला कोऑर्डिनेशन स्फीयर। अब थोड़ी कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर की बात करते हैं। ये जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर में घुसते ही जो पहला मिलता है इसको बोलते हैं हम central metal atom. Coordination sphere में घुलते घुसते ही जो पहला एटम आपके सामने मिलेगा वो सेंट्रल मेटल एटम है, ठीक है। इस सेंट्रल मेटल एटम को छोड़ के बाद बाकी जितने भी बचते हैं वो सारे के सारे लिगेंड कहलाते हैं। मजा आ गया सर। और लिगेंड के जो नंबर्स हैं इसको हम कहते हैं कोऑर्डिनेशन नंबर। ओ मजा आ गया, इसको हम कहते हैं कोऑर्डिनेशन नंबर। देखिए जो बिग ब्रैकेट के बाहर यही तो आयन बन रहा है, आयोनाइजेशन स्फीयर, और ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन रहा है, कोऑर्डिनेशन स्फीयर। कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर जो पहला एटम है वो सेंट्रल मेटल एटम, पहला मतलब हम लेफ्ट साइड से देख रहे हैं, बाद बाकी सारे बचे हुए Ligands होते हैं। लिगेंड का जो नंबर है वो कोऑर्डिनेशन नंबर है। ओके, मजेदार। अब ये देखो, ये सब बैक बिग ब्रैकेट के अंदर ही है पहले तो। अब बिग ब्रैकेट के अंदर है तो सर ये पूरा का पूरा अगर पूछा जाए क्या है, तो this is coordination sphere. Big bracket के अंदर कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन रहा है, इसलिए पूरे को हम कोऑर्डिनेशन स्फीयर बोल रहे हैं। इस कोऑर्डिनेशन स्फीयर में जो पहला है इसको हम बोलते हैं बेटा सीएमए, मतलब सेंट्रल मेटल एटम। इस कोऑर्डिनेशन स्फीयर में जो पहला है इसको हम बोलते हैं सेंट्रल मेटल एटम, और बाद बाकी जो सारे हैं इसको हम कहते हैं लिगेंड। जो बाद बाकी सारे हैं इसको हम कहते हैं लिगेंड। बोलो हाँ या ना? मजा आ गया। अच्छा, Ligands के जो नंबर हैं, Ligands के जो नंबर हैं फोर और two, they all are coordination number, they all are coordination number. Ligands के जो नंबर हैं वो है कोऑर्डिनेशन नंबर। बोलो हाँ या ना? समझ में आ चुका है? चलिए, तो important terms in coordination compound करने के बाद नेक्स्ट हम चलते हैं बच्चों किस पे, दिस इज Ligands. Ligands क्या होते हैं? ठीक है, Ligands क्या होते हैं आइए समझते हैं, व्हाट आर Ligands. तो देखो, जैसे मैं आपके सामने पहले के एग्जांपल से समझा देता हूं, K4FeCN6, इसका मतलब क्या है पहले समझा दूं। तो आप इसको पहले भूल जाओ थोड़ी देर के लिए ना, मैं K4 को भूल देता हूं और इसके बदले में माइनस फोर लगा देता हूं, क्योंकि प्लस फोर था तो उसको सेटिस्फाई करने के लिए माइनस फोर लगाना पड़ेगा। चलिए बहुत अच्छा, इस कॉम्प्लेक्स का मतलब क्या है, इस कंपाउंड का मतलब क्या है? इस कंपाउंड का मतलब है सर जो आयरन है वो सेंट्रल में बैठा होगा, सेंट्रल एटम है ये, ठीक है। और छह डिफरेंट डिफरेंट साइड से, और बच्चे छह डिफरेंट डिफरेंट साइड से, ये देखो सीएन, छह डिफरेंट डिफरेंट साइड से क्या बन रहा है आपके पास, छह डिफरेंट डिफरेंट साइड से कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है सीएन, छह डिफरेंट डिफरेंट साइड से कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है सीएन। क्या बना रहा हूं, कैसे बना रहा हूं, थोड़ा ध्यान से समझेंगे तो पता लगेगा। छह डिफरेंट डिफरेंट साइड से कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहे हैं, समझे? और ये जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाने वाले हैं वही तो लिगेंड है। ये क्या निकला सर, ये सेंट्रल मेटल एटम है सीएमए, और बाद बाकी सारे क्या हैं, लिगेंड होते हैं। तो लिगेंड कौन है? लिगेंड वो है जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहे हैं, लिगेंड वो है जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहे हैं। बिल्कुल समझ में आया, लिगेंड वो है जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहे हैं। अच्छा, तो बेसिकली लिगेंड का डेफिनेशन अब क्लियर हुआ कि sir central, sir metal, not metal, सुनो मैं सेंट्रल मेटल एटम दिमाग में चल रहा है। अब लिगेंड की बात करते हैं। लिगेंड क्या है? एटम या group of atom which donates lone pair, क्योंकि कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनने वाला है। एटम या group of atom which donates lone pair and form coordinate bond. हाँ सर, एटम हो सकता है या ग्रुप ऑफ एटम भी हो सकता है, which donates lone pair to form coordinate bond. हाँ सर, किससे? With central metal atom, with iron, with central metal atom. What is ligand? Atom slash group of atom, atom slash group of atom which donates lone pair, atom slash group of atom which donates lone pair, atom slash group of atom which donates lone pair, or atom slash group of atom which donates lone pair, or which donates lone pair and form coordinate bond, which donates lone pair and form coordinate bond. जो लोन पेयर डोनेट करता है और कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाता है विथ सेंट्रल मेटल एटम। बहुत अमेजिंग सर, मजा आ गया। सेंट्रल मेटल एटम के साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाए वही लिगेंड कहलाता है। ठीक है, क्लियर हुआ बच्चों यहां तक? तो लिगेंड भी हमें समझ आया। नेक्स्ट पे चलते हैं सर, लिगेंड के टाइप्स पढ़ने हैं अब आपके। तो दो तरह से, बेसिकली तीन तरह से लिगेंड की टाइप्स पढ़ने हैं। पहला है चार्ज के बेसिस पे, दूसरा है डोनेटिंग साइट्स के बेसिस पे, डेंटिसिटी के बेसिस पे, और तीसरा है कि बिहेवियर के बेसिस पे। अभी हम तीनों पढ़ेंगे। पहला पढ़ते हैं टाइप्स ऑफ लिगेंड। पहला on the basis of charge. अगर लिगेंड के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज कैरी कर रहा है एनायनिक लिगेंड। अगर पॉजिटिव चार्ज कैरी कर रहा है, दिस इज कैटायनिक लिगेंड।
अगर कोई भी नो चार्ज, कोई भी चार्ज कैरी नहीं कर रहा है, दिस इज न्यूट्रल लिगेंड। पहला ध्यान देंगे। अगर नेगेटिव चार्ज कोई लिगेंड पे है तो एनायनिक लिगेंड, वरना पॉजिटिव चार्ज है कैटायनिक लिगेंड, कोई भी चार्ज नहीं है तो न्यूट्रल लिगेंड। एक एक करके पहले समझते हैं कि एनायनिक लिगेंड किस तरह से होते हैं। लिगेंड का मतलब समझ आया कि सर जो लोन पेयर डोनेट करे और लोन पेयर डोनेट करे साथ में नेगेटिव चार्ज है, that means anionic ligand. Ligand क्या होते हैं? जो लोन पेयर डोनेट करके कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाए और अगर उस लोन पेयर डोनेट करके कोऑर्डिनेट बॉन्ड जो बना रहा है उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, that means anionic ligand, I minus, I minus. बेटा वैसे तो ये आयोडाइड होता है, ध्यान दीजिए मैं क्या लिख रहा हूं, वैसे तो इसका नाम होता है आयोडाइड आयन, वैसे तो इसका नाम होता है आयोडाइड आयन, बट अगर हम लिगेंड बोल रहे हैं तो आयन हटाओ, लिगेंड बोल रहे हैं तो आयन तो हटाना पड़ेगा, साथ साथ में last E will be converted to O, cation हो गया, इसे ये लिगेंड हो गया। क्या किया मैंने फिर से देखिए, ये था आयोडाइड आयन, लेकिन अगर हम आयन को लिगेंड बोलना चाहते हैं तो उसका कुछ रूल है कि sir last E will be converted to O, iodido ligand. Iodide ion होगा, बट अगर लिगेंड बोलेंगे आयोडाइडो लिगेंड बोलेंगे। ओके नाइस, अमेजिंग है। तो उसी तरह इसको हम बोलना चाहें तो साइनाइड आयन बोलेंगे, लेकिन आयन तो हम पढ़ नहीं, हम पढ़ रहे हैं लिगेंड, तो last E will be converted to O, last E will be converted to O, cyanide को बेटा साइनिडो बोल देंगे, मजा ही आ गया, बहुत ही बढ़िया। सिमिलर केस में ये सल्फाइड आयन है, सल्फाइडो हो गया क्या? सिमिलर केस में ये सल्फाइड आयन है, ये सल्फाइडो हो गया, ओके अमेजिंग। उसी तरह O माइनस टू में ऑक्साइड आयन है तो बेटा ये ऑक्साइडो हो गया। उसी तरह ये हाइड्रोक्साइड आयन है तो हाइड्रोक्साइडो हो गया, okay okay. Last E will be converted to O, anionic ligand, cationic ligand, neutral ligand में ये रहे आपके पास anionic ligand. Last E will be converted to O. Next हम आते हैं कैटायनिक लिगेंड पे। अब कैटायनिक लिगेंड में क्या होता है, add EM at the end, EM को हम ऐड कर देते हैं, जैसे इसका नाम है नाइट्रोसिल, NO is nitrosyl, NO को हम नाइट्रोसिल लिखते हैं, बट क्या हो जाएगा ये, इट इज नाइट्रोसिलियम, ईएम जोड़ देंगे। उसी तरह ये हाइड्राजीन है, बट अगर हम हाइड्राजीन के ऊपर हम प्लस चार्ज लगाते हैं, दिस इज हाइड्राजीनियम, ये प्लस चार्ज लगा देंगे तो दिस इज हाइड्राजीनियम, बोलो हाँ या ना। तो एनायनिक लिगेंड भी बच्चों हमने कर दिया कि last E will be converted to O, हाँ सर। उसके बाद कि sir EM at the end हम जोड़ देंगे। बोलो बच्चों समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत भी नहीं है, आगे भी बढ़ सकते हैं। तो sir anionic ligand, cationic ligand के बाद हम न्यूट्रल लिगेंड पे मूव करते हैं। आइए ये सामने आपके न्यूट्रल लिगेंड्स हैं।
अब H2O क्या है? पानी, वाटर। ये क्या हो जाएगा? This is aqua. H2O क्या है? पानी, वाटर। ये क्या हो जाएगा बच्चे? एक्वा हो जाएगा। A Q U A, this is aqua, पानी हो जाएगा। NH3 क्या है? अमाइन। तो क्या हो जाएगा बच्चे? A double M I N E, this is amine. CO क्या है सर? आपके सामने हो जाएगा कार्बोनिल। CO is carbonyl. चलिए बहुत बढ़िया सर, CO carbonyl है। NO क्या है सर? NO is nitrosyl. Carbonyl है, दूसरा है नाइट्रोसिल हो जाएगा। अच्छा, अमेजिंग हो गया। CS का मतलब इट इज thiocarbonyl. S का मतलब होता है सल्फर, का मतलब होता है थायो, थायोकार्बोनिल। बहुत बढ़िया सर। नेक्स्ट, आज आप देख रहे हैं कि मैं आराम आराम से पढ़ा रहा हूं क्योंकि लंबा चैप्टर है, एनर्जी खत्म हो जाएगी। ठीक है, अब आते हैं सर, ये चार फास्फोरस है, न्यूट्रल है तो सिंपल सिंपल नाम लिखेंगे, इट इज टेट्रा फास्फोरस। बहुत अच्छा। फिर देखो इसमें डाई ऑक्सीजन जितने भी हैं न्यूट्रल में वो सारे लिखने पड़ते हैं। जैसे आठ है तो इसको ऑक्टा बोलना पड़ेगा, आठ है तो ऑक्टा बोलना पड़ेगा, octa sulphur. Yes, this is nothing but this is octa sulphur. मजा ही आ गया है। This is nothing but this is octa sulphur. मजा ही आ गया है, अमेजिंग हो चुका है। आगे बढ़ जाते हैं सर, लिगेंड्स हमने पढ़ा है ना, COORDINATION COMPOUND पहले समझा, फिर COORDINATION COMPOUND के बाद एंटिटी उसके पढ़े कि क्या क्या होता है, सेंट्रल मेटल एटम, लिगेंड क्या होता है। फिर हम लिगेंड के बेसिस पे आए। लिगेंड में हमने पढ़ा anionic ligand, cationic ligand, neutral ligand के बारे में, और फिर हम इसके बाद जा रहे हैं कि सर ये तो हो गया, now we are going for ligands के डेंटिसिटी के ऊपर। व्हाट इज डेंटिसिटी, और फिर पढ़ेंगे types of ligand on the basis of denticity. अभी पहला टाइप क्लियर हुआ, अभी दूसरे टाइप में एंटर कर रहे हैं। व्हाट इज डेंटिसिटी। अब देखो डेंटिसिटी क्या होता है। कई लोग क्या होते हैं कि जब आप बड़े होगे तो आपको पता चलेगा, कई लोग दो जगह जॉब करते हैं कि एक जगह से पैसे कम मिल रहे हैं तो यार ये भी जॉब कर लिया वो भी जॉब कर लिया, दोनों मिला के बड़े अच्छे पैसे हो जाते हैं उनके पास। ठीक है, कई लोग इसको, इसको टर्म बोलते हैं मून लाइटिंग। ठीक है ना, मून लाइटिंग कर रहे हैं मतलब दो जगह पे काम कर रहे हैं, वहां भी कर रहे हैं, वहां भी कर रहे हैं, वहां का भी अच्छा वहां का भी अच्छा। चलो अब डेंटिसिटी ऑफ द लिगेंड क्या होता है, इसी जैसे एक से ज्यादा ऑप्शंस हैं, दैट इज डेंटिसिटी. डेंटिसिटी का मतलब है number of donor sites. Denticity का सीधा मतलब है कि डोनर साइट्स का जो नंबर है, नंबर ऑफ डोनर साइट्स, वो है डेंटिसिटी। डेंटिसिटी का सीधा सीधा मतलब है नंबर ऑफ डोनर साइट्स। अच्छा, ये डेंटिसिटी ऑफ द लिगेंड में नंबर ऑफ डोनर साइट्स क्या है, समझेंगे बात को, बड़े प्यार से समझेंगे बात को, नंबर ऑफ डोनर साइट्स की बात समझते हैं।
अगर लिगेंड डोनेट करें, जैसे नंबर ऑफ डोनर साइट, जैसे मान लो हमने पढ़ा था अभी आयन आई माइनस, आई माइनस में आयोडीन ही है जो डोनेट कर पाएगा, लेकिन अगर मैं सी ट्रिपल बॉन्ड एन की बात करता हूं तो नाइट्रोजन भी डोनेट करता है और कार्बन भी डोनेट कर सकता है। मैं जस्ट एग्जांपल के लिए बता रहा हूं, वैसे बताने के लिए मैं ईएन ले सकता था, कोई और लिगेंड ले सकता था, बट मैं जस्ट एग्जांपल इमेजिनरी सिचुएशन बता रहा हूं कि भाई ये भी डोनेट हो सकता है और ये भी डोनेट हो सकता है। एक से ज्यादा डोनर साइट्स भी होते हैं मॉलिक्यूल के अंदर, ठीक है। इसकी मर्जी है, कभी ये कर सकता है, कभी ये कर सकता है, डिपेंडिंग की रिएक्शन कैसा हो रहा है, ठीक है, वो अभी हम आगे पढ़ेंगे। तो कहने का मतलब है व्हाट इज डेंटिसिटी? तो denticity is nothing but number of donor sites in a ligand. What is denticity? Number of donor sites in a ligand is called denticity. Number of donor sites in a ligand is called denticity, ठीक है ना। Number of donor sites in a ligand is called denticity. समझ में आ चुका है। Number of donor sites in a ligand is called denticity. This is denticity आपके सामने स्क्रीन पे। चलिए बढ़िया, आपके स्क्रीन पे समझ आया। अब डेंटिसिटी के बेसिस पे इतने सारे टाइप्स ऑफ लिगेंड होते हैं। मोनोडेंटेट का मतलब ऐसा लिगेंड जिसमें एक डोनर साइट हो। What do you mean by monodentate? मतलब एक डोनर साइट हो, ऐसा लिगेंड जो केवल एक जगह से डोनेट कर पाए। बाइडेंटेट का मतलब एक ही लिगेंड जिसमें दो जगह से डोनेट कर सकते हैं हम, एक ही लिगेंड जिसमें दो जगह से डोनेट हो पा रहा है। ट्राइडेंटेट का मतलब थ्री डोनर साइट्स। टेट्राडेंटेट का मतलब बच्चे चार डोनर साइट्स। पेंटाडेंटेट का सीधा मतलब है बच्चे पांच डोनर साइट्स। हेक्साडेंटेट का मतलब है बच्चे सिक्स डोनर साइट्स। मजा आ गया। What is denticity? Denticity is the number of donor sites. हाँ जी, number of donor sites the denticity. अभी हम एक एक करके एग्जांपल बताते हैं। पहले मोनोडेंटेट के बारे में समझते हैं कि ऐसा लिगेंड जिसमें केवल एक ही जगह से डोनेट हो। देखो एफ माइनस, नाम बताओ, केवल फ्लोरीन ही है जहां से डोनेट हो पाएगा, तो this is only one donor site. This is, वैसे तो फ्लोराइड आयन होता है बट इट इज फ्लोराइडो, ठीक है। अमोनिया में केवल नाइट्रोजन के पास से डोनेट हो सकता है, इसको हम A double M I N E amine बोलते हैं। ध्यान दीजिएगा स्पेलिंग, स्पेलिंग यही होता है। चलो नेक्स्ट, वाटर में भी एक ही ऑक्सीजन है जो डोनेट कर सकता है, एक ही जगह से डोनेट हो सकता है, तो this is nothing but this is aqua, A Q U A. Monodentate मतलब एक ही जगह से डोनेट हो पाए। नीचे आओ, this is oxide ion. O minus two को ऑक्साइड आयन बोलते हैं, बट लिगेंड के लिए ई को ओ में चेंज करना पड़ेगा। सिमिलरली ये क्लोराइड आयन होता है, बट लिगेंड के लिए हमें लास्ट ई को ओ में चेंज करना पड़ेगा। सिमिलरली एन थ्री माइनस, बेटा ये अजाइड आयन होता है, बट इट इज अजाइडो।
ठीक है ना, N three minus N minus three azide होता है। N three minus it is nitrido, ठीक है ना, N three minus nitrido. There is a confusion between nitrido and azido, एक सेकेंड मुझे बस क्रॉस कंफर्म कर लेने दीजिए, ठीक है ना। ला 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 ला, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, एनायनिक हो गया था, न्यूट्रल हो गया था, types of coordination, aqua, N three minus, बहुत बढ़िया, एन थ्री माइनस तीन है, अज्जू भाई है, तीन लोगों के साथ रहते हैं। चलो वैसे तो उसमें नहीं है बट चलो, नाइट्राइडो नहीं होता ये, ये होता है अजाइडो, अजाइडो है ना, हमेशा अजाइडो। चलो नेक्स्ट, उसके बाद इसको चेक कर लेंगे। इसके बाद यहां पे आ जाते हैं सर, ये हाइड्रोक्साइड आयन होता है, this is hydroxido, this is nothing but this is hydroxido. सुनो ये कुछ नहीं है, ये हाइड्रोक्साइड आयन है, ये कुछ नहीं है, this is nothing but this is hydroxido, hydroxido. चलो दिस इज हाइड्रोक्साइडो। उसी तरह O two minus two this is peroxide ion है, तो दिस इज परऑक्साइडो, या फिर बच्चे इसको शॉर्ट फॉर्म में परऑक्सो भी बोला जाता है। O two minus one या तो सुपर ऑक्साइडो बोलो, या फिर प्यार से बच्चे सुपर ऑक्सो भी बोल सकते हो, ऑक्साइडो को ऑक्सो भी बोला जाता है, परऑक्साइडो या परऑक्सो, सुपर ऑक्साइडो या सुपर ऑक्सो, ठीक है ना, सुपर ऑक्साइडो या सुपर ऑक्सो। उसी तरह NH2 two minus, बेटा ये अमाइड है, this is amido. NH minus two बेटा ये आइमाइड है तो आइमाइडो। N minus three बेटा ये नाइट्राइड है, ये नाइट्राइडो, बिल्कुल सही है, this is nitrido and this is azido, amazing है। तो मोनोडेंटेट लिगेंड्स के बारे में मैंने बताया, मोनोडेंटेट लिगेंड्स कौन होते हैं? तो मोनोडेंटेट लिगेंड्स वो होते हैं जिसमें लास्ट ई को ओ से चेंज किया जाता है, वो मोनोडेंटेट लिगेंड्स हैं। मोनोडेंटेट लिगेंड्स आर लिगेंड्स जिसमें लास्ट ई को हम ओ में चेंज कर देंगे, वो एनायनिक लिगेंड्स था। दूसरा, केवल एक जगह से डोनर साइट्स है, ब्रैकेट में लिख लीजिए वन डोनर साइट्स वाले को हम मोनोडेंटेट लिगेंड बोल रहे हैं, वन डोनर साइट्स। अब मोनोडेंटेट लिगेंड एनायनिक भी हो सकता है, केटायनिक भी हो सकता है, न्यूट्रल भी हो सकता है। जिसमें वन डोनर साइट्स हो वो सब के सब क्या हो जाएंगे, मोनोडेंटेट लिगेंड। अब मोनोडेंटेट के बाद जो इंपॉर्टेंट आता है वो आता है बाइडेंटेट लिगेंड, ठीक है। बाइडेंटेट लिगेंड आपके स्क्रीन पे जो लिखा हुआ है सारे एनसीईआरटी में दिए गए हैं, कुछ इंटेक्स्ट के फॉर्म में, कुछ बैक एक्सरसाइज के फॉर्म में और कुछ थ्योरी के फॉर्म में, तो सारे हम एक जगह पढ़ लेते हैं। आइए, ये क्या होता है, bidentate ligand is ethylene diamine EN. Bidentate ligand is nothing but ethylene diamine EN.
अब क्या है इथाइलिन डायमाइन? आइए तो sir ethylene is CH2 double bond CH2, this is ethylene CH2 double bond. लेकिन अगर मैं एक बॉन्ड तोड़ दिया, डबल बॉन्ड का एक बॉन्ड हटा दिया और दोनों साइड NH2 NH2 लगा दिया, डबल बॉन्ड का एक साइड हटा दिया और दोनों साइड NH2 NH2 लगा दिया, तो ये आपके पास इथाइलिन डायमाइन है। चलिए उसके बाद आते हैं प्रोपाइलीन डायमाइन। ये क्या है आपके पास? PN, propylene diamine PN। अब प्रोपाइलीन डायमाइन क्या है? CH3 आ जाएगा CH, CH2 और सामने इधर भी NH2 और इधर भी NH2, मतलब propane 1,2 diamine, that is PN। और इसका लिगेंड भी यही नाम है, स्ट्रक्चर इसी तरह से याद रखना है। What is propylene diamine? This is propane 1,2 diamine, propane 1,2 diamine. चलिए डायमाइन, ठीक है। Similarly it is ethane 1,2 diamine. अगर हम आईयूपीएसी भी इसे भी याद रखना चाहें, आईयूपीएसी में बेटा सिंगल एम होता है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और अगर हम लिगेंड की तरह लिख रहे हैं तो डबल एम आएगा। चलिए नेक्स्ट, ब्यूटाइलिन डायमाइन की अगर हम बात कर लें बच्चे, butylene diamine is nothing but short form में बीएन, इसका शॉर्ट फॉर्म भी इंपॉर्टेंट है। और बीएन क्या होता है? दिस इज CH3, आगे जाएंगे CH, आगे जाएंगे CH, नीचे जाएंगे CH3, इधर जाने पे NH2 और लेफ्ट हैंड साइड में जाने पे NH2, इधर जाने पे NH2 और लेफ्ट हैंड साइड में जाने पे NH2, क्या आ गया आपके सामने? BN आ गया। EN, PN, BN। Now glycinate ion, glycinate ion को शॉर्ट फॉर्म में बेटा GLY, GLY minus one, GLY minus one बोलते हैं। ग्लाइसिनेट आयन को शॉर्ट फॉर्म में GLY minus one बोलते हैं। अब ग्लाइसिनेट से याद रखना है एसीटेट, एट एट से याद रहेगा एसीटेट। अब एसीटेट आयन होता है बेटा CH3C double bond O minus, ठीक है ना। तो हमने एक हाइड्रोजन हटा दिया यहां से, CH3C double bond O minus, मैंने हाइड्रोजन हटा के बेटा NH2 लगा दो, दिस इज ग्लाइसिनेट। हाइड्रोजन हटा के NH2 लगा दो, this is glycinate ion GLY minus one. इस इन सब पे कोई चार्ज नहीं था, ग्लाइसिनेट पे माइनस वन चार्ज है, O माइनस। नाइस। अब डाईमिथाइल ग्लाइऑक्सीमेटो DMG minus one, dimethyl glyoximato, बेटा इसको कैपिटल में लिखते हैं, कई जगह इसको भी कैपिटल में लिखते हैं, बट आईयूपीएसी के हिसाब से ये सही है। तो डीएमजी पे माइनस वन चार्ज होता है, जीएलवाई पे भी माइनस वन, डीएमजी पे भी माइनस वन। आइए डाईमिथाइल ग्लाइऑक्सीमेटो क्या होता है? कार्बन कार्बन का डाईमिथाइल बना दीजिए, सबसे पहले कार्बन कार्बन का डाईमिथाइल बना दीजिए। अब dimethyl glyoximato C double bond N, C double bond N, इधर चला गया OH और इधर चला गया O माइनस। ध्यान दीजिएगा, एक तरफ OH एक तरफ O माइनस है। दिस इज डाईमिथाइल ग्लाइऑक्सीमेटो। क्या बोला मैंने? This is dimethyl glyoximato. Next oxalato ion क्या है? Oxalato is nothing but it is OX, short form में ये क्या है? OX।
ऑक्जेलेटो में शॉर्ट फॉर्म में क्या है? OX, और OX क्या होता है sir? C, C two O four minus two होता है, तो C double bond C, C two O four है ना, C two O four minus two, एक सेकेंड बस, है ना, बॉन्ड बनाते चलते हैं। तो C two O four minus two यहां पे आ जाएगा सी टू ओ फोर, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, C two O four minus two, इसको हम बोलते हैं O X. DMG minus one, G L Y minus one, B N P N E N, और यहां पे ओ एक्स हो जाएगा ऑक्जेलेटो। तो बाइडेंटेट लिगेंड समझ में आ गया है, मोनोडेंटेट लिगेंड समझ में आ गया है, ये सारे इससे बाहर नहीं है आपके एनसीईआरटी में, ठीक है। पढ़ने के लिए हम ट्राइडेंटेट, टेट्राडेंटेट, पेंटाडेंटेट भी पढ़ते हैं, बट वो बेसिक्स उस लॉन्ग लेक्चर से पढ़ते हैं, अभी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। अंडरस्टैंडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से आईक्यू बढ़ाने के लिए हम लोग वो भी पढ़ाते हैं, ठीक है। बट ये E N, P N, B N, G L Y minus one, D M G minus one और ओ एक्स भी चलेगा। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अगले इस पे जाते हैं हेक्साडेंटेट। हेक्साडेंटेट में one and only one EDTA minus four ion. Hexadentate में क्या होता है? ईडीटीए, इस पे माइनस फोर का चार्ज होता है, ठीक। कैसे समझाता हूं, ई और डी से आप समझ गए होंगे इथाइलिन डायमाइन, बहुत बढ़िया। तो सबसे पहले बच्चे हम इथाइलिन डायमाइन बना देते हैं। ई और डी का मतलब इथाइलिन डायमाइन, इथाइलिन डायमाइन। तो बेटा डायमाइन हमने बना दिया NH2, फिर हमने डायमाइन बना दिया बच्चे NH2, बोलो एकदम सही है। लेकिन इथाइलिन डायमाइन नहीं बनाना है, टेट्रा एसीटेटो भी बनाना है, मतलब चार एसीटेट आयन आने वाले हैं, ये भी क्लियर रखना, मतलब कि चार एसीटेट आयन बनाने वाले हैं, तो चारों हाइड्रोजन यहां से हटाओ, दो यहां से हटा दो और दो यहां से हटा दो। ध्यान दीजिएगा, चार हाइड्रोजन हटाना है और चारों हाइड्रोजन की जगह एसीटेट लगाना है, C H two C double bond O O minus, ठीक है। चार हाइड्रोजन हटाना है, बिना रटे कैसे आप करेंगे ये सब, मैं लॉन्ग लेक्चर्स में ये सब कुछ रटवाता नहीं हूं, बट चूंकि बच्चों अब बारह लेक्चर तुम्हारे पास है नहीं, लेकिन हमें सारा कुछ पढ़ना है, ठीक है ना, हमें सारा कुछ पढ़ना है। C double bond O O minus, ये हो जाएगा इथाइलिन डायमाइन टेट्रा एसीटेटो। ये हमारे पास, अब ध्यान दीजिए कैसे मैं हेक्साडेंटेट बोल रहा हूं, तो there is one donor site, मैं उसके नीचे ऐसे ऐसे कर देता हूं, ओ माइनस से डोनेट हो जाएगा पहला डोनर साइट। बेटा नीचे भी ओ माइनस है, यहां से भी डोनेट हो जाएगा दूसरा डोनर साइट। बेटा नीचे भी डोनेट हो जाएगा, यहां भी, तो तीसरा डोनर साइट। बच्चे यहां भी डोनेट हो जाएगा, दिस इज चौथा डोनर साइट। नाइट्रोजन का लोन पेयर है, पांचवा डोनर साइट। इस नाइट्रोजन का लोन पेयर है, छठा डोनर साइट। तो ईडीटीए हेक्साडेंटेट में भाई साहब six donor sites are present. कितने हैं? There are six donor sites. मजा आ गया सर।
यहां तक कोई प्रॉब्लम परेशानी नहीं है भाई। EDTA माइनस फोर में सिक्स डोनर साइट्स हो रहे हैं, ये भी डोनेट करेगा, ये भी करेगा, ये दोनों नाइट्रोजन करेगा, O माइनस O माइनस करेगा। चार नेगेटिव चार्ज समझ में आया, दो उधर और दो O माइनस इधर, तो EDTA minus four. Full form भी समझ में आ गया होगा, इथाइलिन डायमाइन टेट्राएसीटेट। लेकिन जब हम इसको लिगेंड की तरह लिखेंगे, इथाइलिन डायमाइन टेट्राएसीटेटो हो जाएगा ये, ठीक है, ethylene diamine tetraacetato. Last E will be converted to O, क्योंकि एनायनिक लिगेंड की कैटेगरी में है, माइनस चार्ज है। तो लिगेंड्स हमने पढ़ लिया डेंटिसिटी के बेसिस पे, लिगेंड्स हो गया हेक्साडेंटेट। हम आगे बढ़े तो यार तीन और आ जाएंगे last behaviour of the ligand पे। हमने टाइप्स ऑफ द लिगेंड पढ़ा, एनायनिक, कैटायनिक, न्यूट्रल, चार्ज के बेसिस पे। फिर हमने डेंटिसिटी के बेसिस पे मोनो से हेक्सा पढ़ लिया है और उसके कुछ एग्जांपल्स देख लिए। Now flexidentate ligand, ambidentate ligand और चिलेटिंग लिगेंड। फ्लेक्सीडेंटेट लिगेंड क्या होता है, बिहेवियर ऑफ द लिगेंड के बेसिस पे तीन और हैं, और ये तीनों में से ये दोनों एनसीईआरटी में दिए गए हैं, ऊपर वाला एनसीईआरटी में नहीं है, बट बट अंडरस्टैंडिंग के लिए बेटा जरूरी है। अच्छा एक और बात, ये NCERT line by line chapter नहीं है। अगर मैंने एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन पढ़ाया तो बेटा इधर से नहीं कहीं दूर से ऊपर से निकल जाएगा, है ना, सर तक आ भी नहीं पाएगा, ब्रेन में घुस भी नहीं पाएगा, समझ भी नहीं पाएंगे, ठीक है। बहुत अच्छा कंटेंट लिखा है बट इतना रैंडम है ना, आइसोमेरिज्म पहले, सीएफटी बाद में, फिर स्टेबिलिटी कहीं घुसाया हुआ है, बीवीटी पहले दे दिया, कुछ समझ मतलब स्ट्रक्चर नहीं है, तो स्ट्रक्चर हमें करके पढ़ना पड़ेगा। आइए बच्चों, फ्लेक्सीडेंटेट लिगेंड क्या होता है? फ्लेक्सी का मतलब ही यहां पे समझ रहा होगा कि वैसा लिगेंड जो फ्लेक्सिबल है, और लिगेंड फ्लेक्सिबल का क्या मतलब, उसको मोड़ के देखोगे? नहीं भाई, लिगेंड फ्लेक्सिबल है on the basis of donating power. ऐसा लिगेंड जो चाहे तो छह डोनेट डोनेट कर सकता है, चाहे तो चार डोनेट कर सकता है, चाहे तो दो डोनेट कर सकता है। Ligand which is flexible in terms of number of donating site. What is flexidentate ligand? Flexidentate का लिगेंड का मतलब हो गया ligand which is flexible. Flexible किस मामले में? Flexible ligand which is flexible in terms of ligand which is flexible in terms of number of donating sites. Ligand which is flexible in terms of number of donating sites. Ligand which is flexible in terms of number of donating sites, ये हो जाएंगे आपके पास फ्लेक्सीडेंटेट लिगेंड। फ्लेक्सीडेंटेट लिगेंड क्या हो गए? Ligand which is flexible in terms of number of donating site, this is flexidentate ligand. चलो बहुत अच्छा, अमेजिंग हो गया। आइए अब आते हैं व्हाट इज एम्बिडेंटेट लिगेंड। लेकिन इससे पहले पढ़ने से पहले पहले इसका एग्जांपल देख लो। अभी आपको समझा देता हूं एग्जांपल से कि फ्लेक्सीडेंटेट लिगेंड क्या है। आइए फ्लेक्सीडेंटेट लिगेंड क्या है आइए समझते हैं। ये दो एग्जांपल आपके सामने देखो। अभी अभी हमने देखा था कि सर ये ईडीटीए जो है वो हेक्साडेंटेट है। अभी अभी हमने देखा था कि सर जो ईडीटीए है वो हेक्साडेंटेट है। हाँ जी, इसका मतलब छह डोनर साइट्स है। हाँ सर, छह जगह से डोनेट कर सकते हैं। हाँ सर। अब क्रोमियम बच्चे यहां पे देखोगे तो क्रोमियम को छह कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाने हैं, ठीक है ना। मैं बता देता हूं, आगे समझ में आएगा कि कौन कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएगा। छह कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाने हैं। अब छह में से एक OH माइनस वन भी तो है, ये भी तो मोनोडेंटेट है, ये भी तो मोनोडेंटेट है। तो एक तो OH बना लिया, बाकी के पांच ही बना पाएगा। भले ये हेक्साडेंटेट है but five donor site used, five donor sites used. भले ये हेक्साडेंटेट है बट बच्चे पांच डोनर साइट्स यूज हुए हैं। ये क्या हुए सर? ये छह कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहे हैं, बट भले ही डोनर साइट्स है बट पांच डोनर साइट, भले ही छह डोनर साइट्स है बट पांच बॉन्ड बना रहे हैं। ओके, अमेजिंग। सिमिलरली यहां पे जो पैलेडियम है इसमें भी छह कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनना है, भले जैसे यहां पे भी छह कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनना है, और छह कोऑर्डिनेट बॉन्ड में से बच्चे यहां पे सिक्स डोनर साइट्स हैं। नेचुरली बच्चे यहां पे सिक्स डोनर साइट्स हैं, और H2 का मतलब H माइनस, मतलब यहां से भी मोनोडेंटेट हो गए, बट दो हाइड्रोजन है, H माइनस भी मोनोडेंटेट है, तो दो हाइड्रोजन है, दो तो यहीं पे कवर हो गया, तो केवल और केवल छह में से चार इस्तेमाल होगा, फोर साइट्स यूज्ड। तो समझे आप क्या मत बोल रहा हूं। वैसे तो EDTA हेक्साडेंटेट है बट फ्लेक्सिबल है, जरूरत पड़ रहा है तो पांच भी दे रहा है, जरूरत पड़ रहा है तो चार भी दे रहा है, और वह छह भी देता है, छह भी देता है। समझे क्या? क्लियर है क्या? ध्यान दीजिए, दिस इज मोनोडेंटेट। वैसे तो ये मोनोडेंटेट है, एक बॉन्ड बना लिया तो छह में से एक बन चुका है, बाकी पांच ही यूज होंगे। छह में से दो बन चुका है, बाकी चार ही यूज होंगे। तो दिस इज फ्लेक्सीडेंटेट। तो उसके पास है छह सौ रुपए, बट वो खर्च कर रहा है केवल चार सौ पांच सौ रुपए और चार सौ रुपए, ठीक है। इसके पास छह डोनर साइट्स है बट खर्च कर रहा है पांच और चार, तो इट इज फ्लेक्सिबल, ठीक है। चलिए यहां तक समझ गए। नेक्स्ट इज आपके पास एम्बीडेंटेट लिगेंड। एम्बीडेंटेट फ्रॉग बोलते हैं, फ्रॉग उसको हम एम्बीफाइल बोलते हैं, क्योंकि वो पानी पे भी रह लेता है, धरती और जमीन पे भी रह लेता है, ठीक है। तो दोनों जगह रह लेता है, तो दिस इज एम्बीफाइल। उसी तरह एम्बीडेंटेट का मतलब एक ही लिगेंड है बट दो जगह से डोनेट हो सकता है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। इन देखिएगा, if there are two donor sites, if there are two donor sites, अगर हमारे पास दो डोनर साइट्स हैं in a single ligand, if there are two donor sites in a single ligand, then that is known as ambidentate ligand. Then that is known as ambidentate ligand. उसको क्या बोलते हैं हम? एम्बीडेंटेट लिगेंड बोलते हैं। Then that is known as ambidentate ligand.
ठीक है। अब एम्बिडेंटेट लिगेंड क्या है, ध्यान से एक एग्जांपल देखिए, C N C triple bond N, C पे माइनस होता है, नाइट्रोजन पे लोन पेयर होता है। अब यार यहां पे देखोगे ये सिंगल लिगेंड में ये भी तो डोनेटिंग साइट है और ये भी तो डोनेटिंग साइट है। ये सिंगल लिगेंड है बट ये भी डोनर साइट है और ये भी डोनर साइट है। तो एक ही लिगेंड में एक से ज्यादा डोनर साइट्स हैं, कार्बन भी नाइट्रोजन भी। This is ambidentate. जो मेंढक होता है वो पानी में भी रहता है और जमीन में भी रहता है, धरती पे भी रहता है। एक से ज्यादा ऑप्शंस हैं रहने के, एक से ज्यादा ऑप्शंस है डोनेट करने के। This is ambidentate ligand. Wow, मजा आ गया। कुछ एम्बिडेंटेट लिगेंड के एग्जांपल्स, सी एन माइनस, तो आपको मैंने बता दिया C triple bond N, nitrogen अपना लोन पेयर से भी डोनेट कर सकता है, कार्बन माइनस चार से भी डोनेट कर सकता है। ठीक है सर। NO2 में भी sir nitrogen double bond O और कुछ इस तरह से नाइट्रोजन भी डोनेट कर सकता है, है ना, और O माइनस पे भी डोनेट कर सकता है, ठीक है ना। NO2 माइनस है तो नाइट्रोजन भी डोनेट कर सकता है और ऑक्सीजन भी डोनेट कर सकता है, एम्बिडेंटेट लिगेंड। HCN माइनस की बात करते हैं, C triple bond N S, SCN minus, तो SCN माइनस में क्या होगा कि सर सल्फर भी डोनेट कर सकता है, नाइट्रोजन भी डोनेट कर सकता है। अगर एक ही लिगेंड में एक से ज्यादा डोनर साइट्स हैं, दिस इज एम्बिडेंटेट लिगेंड। मजा आ गया, ठीक है सर, बहुत अमेजिंग। चलिए नेक्स्ट आपके पास एम्बिडेंटेट लिगेंड के बाद आ जाते हैं हम chelating ligand. What is chelating ligand? Chemistry में चिलेट का मतलब होता है, chemistry में बच्चे चिलेट का मतलब होता है रिंग। तो व्हाट इज चिलेटिंग लिगेंड? ऐसा लिगेंड जो, जो लोन पेयर डोनेट करने के बाद, कोऑर्डिनेट बनाने के बाद रिंग का फॉर्मेशन कर ले, that is chelate, chelating ligand. वैसा लिगेंड जो लोन पेयर डोनेट करने के बाद, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाने के बाद रिंग का फॉर्मेशन कर ले, that is chelating ligand. What is chelating ligand? ध्यान दीजिएगा, ligand, ligand which after donating lone pair, ligand which after donating lone pair, ligand which after donating lone pair, ligand है which after donating lone pair, जो लोन पेयर डोनेट करने के बाद, ligand which after donating lone pair, lone pair donating करने के बाद forms a ring, forms a ring, it is known as chelating ligand. It is known as, इसको क्या बोलते हैं हम, it is known as chelating ligand, it is known as chelating ligand, इसको हम चिलेटिंग लिगेंड बोलते हैं, it is known as chelating ligand. आगे बढ़े, आगे बढ़े। अब चिलेटिंग लिगेंड के कुछ एग्जांपल्स कर देते हैं, चिलेटिंग लिगेंड्स का कुछ एग्जांपल कर देते हैं, जैसे ये एग्जांपल रहा C U E N twice. अब ये ई एन समझ में आया, इथाइलिन डायमाइन है। एक एग्जांपल से समझाता हूं, बीच में कॉपर, ई एन का मतलब हुआ बच्चे यहां पे ले लो NH2, आगे चले जाओगे CH2, और आगे चले जाओगे बच्चे CH2, और फिर आगे चले जाओगे दिस इज NH2, ये EN है।
सिमिलरली भाई नीचे आओगे दिस इज NH2, आगे चले जाओगे CH2, फिर आगे चले जाओगे CH2, फिर आगे चले जाओगे NH2। बोलो हाँ है ना। अब ये यहां पे नाइट्रोजन का लोन पेयर खट से डोनेट मारेगा, ये नाइट्रोजन का लोन पेयर खट से डोनेट मारेगा, ये नाइट्रोजन का लोन पेयर खट से डोनेट मारेगा, ये नाइट्रोजन का लोन पेयर खट से डोनेट मारेगा। लेकिन आप देख पा रहे हैं सर ऊपर में फाइव मेंबर रिंग बन गया, आप देख पा रहे हैं नीचे में भी फाइव मेंबर रिंग बन गया। तो यार ऐसा लिगेंड जो डोनेट करने के बाद रिंग का फॉर्मेशन कर ले, that is known as chelating ligand. तो इसका मतलब चिलेटिंग लिगेंड हमेशा पॉलीडेंटेट लिगेंड होंगे। भाई रिंग बनाने के लिए एटलीस्ट दो साइड से डोनेट करना पड़ेगा ना, तभी तो रिंग बन रहा है। भाई एटलीस्ट दो साइड से डोनेट करेगा तभी तो रिंग का फॉर्मेशन होगा। तो इसका मतलब चिलेटिंग लिगेंड हमेशा एक पॉलीडेंटेट लिगेंड होगा, चिलेटिंग लिगेंड हमेशा एक पॉलीडेंटेट लिगेंड होगा, मतलब एक से ज्यादा डोनेटिंग साइट्स होनी चाहिए। और एक से ज्यादा डोनेट करने के बाद रिंग बना ले। एक और चीज आपको ध्यान रखना पड़ेगा, मैं बोल रहा हूं रिंग, इसका सीधा मतलब है कि फाइव और सिक्स मेंबर रिंग, इसका सीधा मतलब है फाइव और सिक्स मेंबर रिंग, पांच या छह मेंबर रिंग बने, बन रहा है। This is known as chelating ligand. Ligand which after donating lone pair forms a ring, it is known as chelating ligand. Five और सिक्स मेंबर रिंग। वाओ, अमेजिंग, मजा आ रहा है सर, बहुत बढ़िया सर। आगे बढ़ जाते हैं सर, चिलेटिंग लिगेंड का एग्जांपल के बाद ऑक्सीडेशन नंबर निकालने आ जाते हैं। आइए, अब जो आपके पास टॉपिक आएगा ये होता है बच्चे आपके पास लेक्चर नंबर टू एंड थ्री। ठीक है ना, अभी तक जो मैंने पढ़ाया है वो होता है लेक्चर नंबर टू एंड थ्री। तो जब मैंने चिलेट बताया तो एक एग्जांपल बताया, अब वहां पे कम से कम मैं दस कराता हूं, ठीक है। कोटा के सारे एग्जांपल्स, दिल्ली के इंस्टीट्यूट के सारे एग्जांपल्स, ऑनलाइन टीचर्स के सारे एग्जांपल्स, ठीक है ना। तो मैं सारे लोगों का जो जो कराते हैं वो सब एक जगह करा देता हूं। तो वीटी सर के पास आएंगे तो सब कुछ मिलेगा। व्हाट इज ऑक्सीडेशन नंबर, आइए ऑक्सीडेशन नंबर की बात कर लेते हैं। ऑक्सीडेशन नंबर का मतलब है कि सेंट्रल मेटल एटम ने कितने इलेक्ट्रॉन लूज किए, ठीक है ना। Number of electron lost, number of electron lost from central metal atom, from central metal atom. अब सुनो, इसका कोई डेफिनेशन नहीं पूछेगा, लेकिन ऑक्सीडेशन नंबर अगर आपको निकालना है तो कैसे करना है ध्यान दीजिएगा, मैं शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूं। ऑक्सीडेशन नंबर का जब भी आपको निकालना है तो दो ब्रैकेट को माइनस करना है। ऑक्सीडेशन नंबर जब भी आपको निकालना है दो ब्रैकेट आपको माइनस करना है, और ऑक्सीडेशन नंबर हमेशा सेंट्रल मेटल एटम का निकलता है। ऑक्सीडेशन नंबर हमेशा सेंट्रल मेटल एटम का निकलता है, इसीलिए सेंट्रल मेटल एटम से कितने इलेक्ट्रॉन लॉस हो गए वही है ऑक्सीडेशन नंबर।
ओके यार, बड़ा ही मजेदार अमेजिंग कहानी है। अब आ जाओ थोड़ी गौर फरमाओ इस पे, K four F E C N six पे। पहले वाले ब्रैकेट में क्या लिखना है? पहले वाले ब्रैकेट में लिखना है बेटे कि चार्ज ऑन कोऑर्डिनेशन स्फीयर। पहले वाले ब्रैकेट में लिखना है चार्ज ऑन कोऑर्डिनेशन स्फीयर। पहले वाले ब्रैकेट में लिखना है charge on coordination sphere minus total charge on ligand. क्या मतलब हुआ थोड़ा सा समझाऊंगा, उसमें क्लियर हो जाएगा, ठीक है। वो आप इक्वेशन बनाओगे, वो करोगे, वो करोगे, इससे बढ़िया इसकी प्रैक्टिस कर लो, मजा आ जाएगा। देखो मैं क्या बोल रहा हूं, चार्ज ऑन कोऑर्डिनेशन स्फीयर या फिर चार्ज ऑन बड़ा ब्रैकेट, बिग ब्रैकेट। तो जिसका मुझे ऑक्सीडेशन नंबर निकालना था तो मैंने क्या किया, फट से दो ब्रैकेट बनाया। पहले ब्रैकेट में कोऑर्डिनेशन स्फीयर का चार्ज लिख दिया सर, ओके। फिर मैंने क्या किया, चार्ज ऑन लिगेंड, सर छह लिगेंड हैं और एक पे चार्ज है माइनस वन। तो यहां पे बात आया कि sir it is minus four minus minus six, sir it is minus four plus six, sir it is two, मतलब कि सर एफ ई प्लस टू। ओ हो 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 हो, मजा ही आ गया है, क्या बात है, क्या बात है। दो ब्रैकेट को माइनस करिए, ऑक्सीडेशन नंबर निकल आएगा। पहले ब्रैकेट में चार्ज ऑन लिगेंड, सॉरी पहले ब्रैकेट में चार्ज ऑन कोऑर्डिनेशन स्फीयर, दूसरे ब्रैकेट में चार्ज ऑन लिगेंड। बात समझ में आ रही है सर? इसकी थोड़ी सी अगर प्रैक्टिस हो जाए तो मजा आ जाए। आइए, charge on coordination sphere minus charge on ligand is the oxidation number. Sir coordination sphere पे माइनस फोर का चार्ज है, छह इंटू माइनस वन माइनस सिक्स हो रहा है, तो ओवरऑल सर आयरन पे चार्ज प्लस टू हो गया। आगे बढ़ जाता है, charge on coordination sphere minus charge on the ligand. बेटा चार्ज ऑन कोऑर्डिनेशन स्फीयर दिख रहा है प्लस थ्री, यहां तीन सीएल पे माइनस वन माइनस थ्री ऊपर प्लस थ्री आ गया। Charge on coordination sphere minus charge on ligand, बेटा जी कोबाल्ट पे प्लस थ्री चार्ज है, न्यूट्रल लिगेंड है ना, एनायनिक लिगेंड न्यूट्रल लिगेंड बता रखा है। Similarly C two O four O X पे माइनस टू चार्ज अभी भी बताया था, तो यार चार्ज ऑन कोऑर्डिनेशन स्फीयर दिख रहा है minus three minus charge on the ligand, बेटा सी टू ओ फोर पे माइनस टू चार्ज होता है, ठीक है ना। यहां पे C two O four whole twice आएगा, एक तो C two O four whole twice आ जाएगा, क्लियर हो गया। चलिए तो यहां पे टोटल जो चार्ज आएगा वो माइनस फोर है, टोटल जो आएगा बच्चे वो आ जाएगा minus four. Charge on coordination sphere minus charge on the ligand, बेटा क्रोमियम पे प्लस वन आ जाएगा। हो सकता है ये कंपाउंड इमेजिनरी हो, उस पर ध्यान ना दीजिएगा। हमें ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है, टेंशन उसकी मत लीजिए। सर ऑक्सीडेशन नंबर इसका charge on coordination sphere minus charge on the ligand, तो बेटा charge on coordination sphere minus charge on the ligand, बेटा कॉपर पे प्लस टू चार्ज है। ओहो, सिमिलर कंडीशन में charge on coordination sphere minus charge on the ligand, charge on coordination sphere minus charge on ligand, याद करो माइनस फोर होता है। तो क्या ये आयरन पे प्लस थ्री हो जाता है? बेहद आसान, बेहद अच्छा, मजा ही आने वाला, अमेजिंग कहानी। बेहद आसान, बेहद अच्छा, मजा ही आ जाने वाला। अगले उस पे लेके चलते हैं। चलिए, charge on coordination sphere minus charge on the ligand, आगे बढ़ जाते हैं बच्चों, अरे बच्चों आगे बढ़ जाते हैं कोऑर्डिनेशन नंबर पे। सर ऑक्सीडेशन नंबर निकालने का ट्रिक के बाद अब हम आ जाते हैं कोऑर्डिनेशन नंबर निकालने के ट्रिक पे। कोऑर्डिनेशन नंबर बच्चों कैसे निकालेंगे, आइए एक एक करके ये वाला टॉपिक भी देख लेते हैं। कोऑर्डिनेशन नंबर आप कैसे निकालोगे? Coordination number is equal to number of ligand into denticity. Coordination sphere is equal to number of ligand into denticity. ठीक है, जो भी नंबर ऑफ लिगेंड है और उसकी डेंटिसिटी मल्टीप्लाई कर दो तो ये आपके पास आ जाएगा number of ligand into denticity. चलो, what is the number of ligand? Number of ligand is equal to 4। अच्छा, बहुत अच्छा। डेंटिसिटी क्या है सर? एक अमोनिया केवल डोनेट कर सकता है, मोनोडेंटेट, केवल मैं मोनो लिखूंगा। Number of ligand into denticity, तो बेटा 4 इंटू मोनो, बेटा 4 इंटू 1, कोऑर्डिनेशन नंबर इज 4। इससे आसान कोऑर्डिनेशन नंबर कहां निकलेगा भाई? फिर आइए, number of ligand into denticity, sir CN minus में भले ही एम्बिडेंटेट है बट ये मोनोडेंटेट है। सीएन माइनस को हमने कहां लिखा है? मोनोडेंटेट में। एम्बिडेंटेट है मतलब कार्बन से भी नाइट्रोजन से भी, but at a time only one is donated. चलिए, तो 4 into 1 that means monodentate. C2O4 minus 2, sir number of ligand into bidentate, तो बेटा 3 इंटू 2, बाई का मतलब 2 मतलब 6 कोऑर्डिनेशन नंबर, 6 बॉन्ड बनेंगे। डीएमजी बेटा ये डीएमजी मोनो बाइडेंटेट है, DMG by number of ligand into bidentate, तो 2 इंटू 2 कोऑर्डिनेशन नंबर बच्चे 4 हो गया। तो ऑक्सीडेशन नंबर निकालने का शॉर्ट ट्रिक, कोऑर्डिनेशन नंबर निकालने का शॉर्ट ट्रिक ये कर लिया है। Number of ligand into denticity, number of ligand into denticity, number of ligand into denticity. अच्छा, अब ये कोऑर्डिनेशन नंबर का एक टेबल भी बनवाया जाता है, बट वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं होता है, तो वो हम यहां नहीं करेंगे। ठीक है, इसके बाद हम जाएंगे सीधा सीधा इस पे इफेक्टिव एटॉमिक नंबर पे। ठीक, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड बच्चे पढ़ने के लिए बहुत लंबा चैप्टर है, but exam point of view से पढ़ने के लिए, वन शॉट पढ़ने के लिए छोटा किया गया है इसको। अब आइए, what is effective atomic number? ध्यान दीजिए, इफेक्टिव एटॉमिक नंबर क्या है, मैं डेफिनेशन यहां समझा रहा हूं। अब देखो यार, अभी एक एग्जांपल लेते K4FeCN6। मैंने आपको यह सिखाया था कि सर यहां पे माइनस फोर आएगा, आयरन पे प्लस टू आ जाएगा। हाँ जी, ऑक्सीडेशन नंबर। चलिए, अब यह भी तो बताया था कि सर आयरन से 2 इलेक्ट्रॉन का लॉस हो गया। पहली चीज हमें समझ में आ गया कि सर आयरन से 2 इलेक्ट्रॉन लॉस हो गया है। हाँ जी, उसके बाद छह बॉन्ड बने हैं साइनाइड के, उसके बाद बच्चे छह बॉन्ड बने हैं साइनाइड के, तीन और चार और पांच और छह, ठीक है ना। छह बॉन्ड बने हैं साइनाइड के। ध्यान से देखिए बच्चों, ध्यान से देखिए मेरे प्यारे बच्चों, छह बॉन्ड बने हैं साइनाइड के, एक दो तीन चार पांच छह, हाँ है ना सर। छह बॉन्ड बन रहे हैं यहां पे साइनाइड के, सीधा सीधा सा मतलब है there are six bonds form in a cyanide. अब देखो आयरन से इलेक्ट्रॉन का लॉस भी हो रहा है और आयरन के पास इलेक्ट्रॉन आ भी रहा है, लोन पेयर आ रहा है। देखो आयरन के पास इलेक्ट्रॉन आ भी रहा है। What is effective atomic number? Effective atomic number कहता है कि आयरन के पास बॉन्ड बनाने के बाद कितने इलेक्ट्रॉन बचे, वो है इफेक्टिव एटॉमिक नंबर। आयरन के पास बॉन्ड बनाने के बाद जितने इलेक्ट्रॉन बचे वो है इफेक्टिव एटॉमिक नंबर। अब थोड़ा गौर से सुनना सर, पहले तो इलेक्ट्रॉन लॉस किया और बाद में कुछ इलेक्ट्रॉन आए हैं, तो कुछ इलेक्ट्रॉन गए हैं, कुछ इलेक्ट्रॉन आए हैं, जो बचे रह गए total electron, that is effective atomic number. What is effective atomic number? Basically effective atomic number is nothing but total number of electron. What is effective atomic number? Total number of electron left with central metal atom. Total elect-, total number of electron left with central metal uh, atom after formation of a bond, after formation of coordinate bond, after formation of coordinate bond, इसी को कहते हैं uh, effective atomic number. Coordinate bond बनने में इलेक्ट्रॉन आएंगे, ऑक्सीडेशन स्टेट की वजह से इलेक्ट्रॉन जाएंगे, तो बेटा मेरे करण अर्जुन आएंगे और इलेक्ट्रॉन जाएंगे, आएंगे जाएंगे में कितना बच गया वही इफेक्टिव एटॉमिक नंबर होता है। चलो ये तो अंडरस्टैंडिंग की बात है अगर एसर्शन रीजन टाइप क्वेश्चन आया, लेकिन अगर न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन आ रहा है तो इफेक्टिव एटॉमिक नंबर क्या होगा? Effective atomic number is equal to Z minus oxidation number plus two times of coordination number. ध्यान रखिएगा वही चीज है जो डेफिनेशन में समझाया है। ऑक्सीडेशन नंबर मतलब इलेक्ट्रॉन का लॉस हो रहा है और कोऑर्डिनेशन नंबर मतलब इलेक्ट्रॉन आ रहा है, और एक कोऑर्डिनेशन नंबर मतलब दो इलेक्ट्रॉन आ रहा है। वाह, what is Z? Z is atomic number, Z is atomic number. Effective atomic number किसका निकालते हैं? चाहे ऑक्सीडेशन नंबर हो, चाहे कोऑर्डिनेशन नंबर हो, चाहे इफेक्टिव एटॉमिक नंबर हो, हमेशा बेटा सेंट्रल मेटल एटम का निकलेगा। Atomic number minus oxidation number, atomic number minus oxidation number, atomic number minus oxidation number plus two times of coordination number. This is effective atomic number.
ठीक है, आपके पास E A N is nothing but this is the answer. Effective atomic number आपके पास क्या है कि सर उस आयरन के पास, उस सेंट्रल मेटल एटम के पास after the bond formation how many electrons are left behind, this is effective atomic number. ये इसका थ्योरी है, इंपॉर्टेंट है, ये जनरली कोटा वोटा में आपको बताते हैं। चलिए आइए अब आते हैं सर कुछ एग्जांपल्स करते तो फिर और समझ में आएगा। कुछ एग्जांपल्स आपके सामने ये है, ये चार का इफेक्टिव एटॉमिक नंबर आपको निकालना है और बताना है। ये चार का इफेक्टिव एटॉमिक नंबर आपको निकालना है और बताना है। चलिए फटाफट से मैं कुछ, अ, स्क्रीन दे रहा हूं पॉज करने का, स्क्रीन पे पॉज कर लीजिए और करिए। ला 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 ला। ये बहुत बड़ा चैप्टर है बच्चों, है ना, और अच्छा है कि आराम आराम से किया जाए, बैठ बैठ के किया जाए, थोड़ा आपको ऑफलाइन वाली फील देके पढ़ा देंगे, टेंशन ना लो, ठीक है। मैं चेयर पे भी बैठ जाता हूँ, थोड़ा आराम कर लेता हूँ, फिर पढ़ा देता हूँ, ठीक है। चलिए भाई आइए अब आ जाते हैं K four F E C N six में। अब आ जाओ K four F E C N six में भाई इफेक्टिव एटॉमिक नंबर आप कैसे निकालोगे, ध्यान दीजिए, पेन चेंज कर लेता हूं। इफेक्टिव एटॉमिक नंबर आप कैसे निकालोगे, तो sir effective atomic number is equal to Z minus oxidation number plus two times of coordination number. बहुत बढ़िया। Z क्या है, एटॉमिक नंबर इज 26 ऑफ आयरन, बहुत बढ़िया। सर आयरन यहां पे प्लस टू में है, बहुत बढ़िया, plus two times of coordination number six into monodentate, बहुत अच्छा। तो सर यहां पे आ गया 36। Okay, effective atomic number is 36। Sir अगर मैं इसका इफेक्टिव एटॉमिक नंबर निकालूं तो Z minus oxidation state, oxidation state आ जाएगा plus two times of coordination number, बेटा आ जाएगा 26 प्लस 9 35। Z minus oxidation number plus two times of coordination number, वो आपके सामने आ गया इफेक्टिव एटॉमिक नंबर 35। ये इफेक्टिव एटॉमिक नंबर आपके पास 36 है, ये इफेक्टिव एटॉमिक नंबर आपके पास 35 है। इफेक्टिव एटॉमिक नंबर 36 है, इफेक्टिव एटॉमिक नंबर आपके पास 35 है। आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट कहानी अगले स्क्रीन पे आ जाएगी। FeCO5 इफेक्टिव एटॉमिक नंबर क्या है, तो sir effective atomic number is equal to Z, Z मतलब 26। ऑक्सीडेशन नंबर बेटा न्यूट्रल कंपाउंड है, carbonyl is a neutral ligand, neutral ligand है तो जीरो हो गया, बहुत अच्छा, ऑक्सीडेशन नंबर आया ही नहीं। Plus two times of coordination number, बेटा ये क्या मोनोडेंटेट है, बाइडेंटेट है कोऑर्डिनेशन नंबर, तो यहां पे पता चला है टू इंटू मोनोडेंटेट है सर पांच, सीधा सीधा करेंगे सर एटॉमिक नंबर आ गया, इफेक्टिव एटॉमिक नंबर 36। मैं थोड़ा सा फास्ट करके इसका भी निकाल दूं, कोबाल्ट का कितना होता है, आयरन और कोबाल्ट 27 हो जाएगा, माइनस ऑक्सी, ये न्यूट्रल है तो पूरा पूरा ऑक्सीडेशन स्टेट इस पे आ जाएगा, प्लस टू इंटू सिक्स मोनोडेंटेट मतलब है सिक्स, सीधा सीधा आप देखोगे 27 माइनस तीन प्लस बारह, सत्ताईस और नौ होता है 36 बेटा, सीधा सीधा twenty, thirty six is the option.
ये इफेक्टिव एटॉमिक नंबर भी कैलकुलेशन आ सकता है, Z minus oxidation number plus 2 times coordination number, total remaining electron with central metal atom after bond formation, this is effective atomic number. मजा आ गया, this is effective atomic number, बहुत बढ़िया, मजा आ गया। नेक्स्ट कहानी चाहते हैं ज्ञान की बात, सिजविक रूल। अब सिजविक रूल ज्ञान की बात है, कहता है, कहता है कि अगर इफेक्टिव एटॉमिक नंबर आपने निकाला, खोपड़ी खोलने की बात है, अगर इफेक्टिव एटॉमिक नंबर आपने निकाला और वो नेक्स्ट इनर्ट गैस के एटॉमिक नंबर के बराबर आ गया, जैसे अगर आपने इफेक्टिव एटॉमिक नंबर निकाला और वो नेक्स्ट इनर्ट गैस के एटॉमिक नंबर के बराबर आ गया, इसका मतलब ये कंपाउंड स्टेबल है। सिजविक एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने कहा कि अगर आप एटॉमिक इफेक्टिव एटॉमिक नंबर निकालो, और ये आर्गन का है एटॉमिक नंबर, तो अगर आपने एटॉमिक नंबर निकाला, हीलियम नियन आर्गन क्रिप्टन का है, सॉरी, ठीक है ना, अगर आपने इफेक्टिव एटॉमिक नंबर निकाला और effective atomic number next inert gas के एटॉमिक नंबर के बराबर आ जाए, then that compound is stable. तो सिजविक रूल क्या कहता है? सिजविक रूल बड़ा सिंपल है, if effective atomic number of coordination compound, if effective atomic number of coordination compound is, if effective atomic number of coordination compound, if effective atomic number of coordination compound, if effective atomic number of coordination compound is equal to atomic number of next in atomic number, if equal to atomic number of is equal to atomic number of next inert gas, next inert gas, then, then that complex compound या that coordination compound is stable, then that coordination compound is stable, then that compound is stable, then that compound is stable. बोलो हाँ या ना। If effective atomic number of coordination compound is equal to atomic number of next inert gas, then that coordination compound is stable. बहुत बढ़िया। But यहां पे लिखेंगे but this rule is valid for, but this rule is valid for coordination, this rule is valid for, this rule is only valid for carbonyl compound, but this rule is only valid for carbonyl compound, but this rule is only valid for carbonyl compound. ये रूल जो है कार्बोनिल कंपाउंड के लिए वैलिड है, but this rule is only valid for carbonyl compound. ज्ञान की बात, Sidgwick rule, but this rule is only valid for carbonyl compound. Next आपके सामने स्क्रीन पे आ जाएंगे आईयूपीएसी नेमिंग।
अब आते हैं आपके एक और चंक पे, आईयूपीएसी नेमिंग पे, ठीक है। यहां तक आपके पास पांचवें लेक्चर तक हम आ जाते हैं, ठीक है। अब आगे पांचवें लेक्चर के बाद आईयूपीएसी चलता है आठ लेक्चर, आठ लेक्चर मतलब तीन लेक्चर और, तो आठवें लेक्चर तक आईयूपीएसी चलता है, ठीक है। उसके बाद नौ और दस लेक्चर चलता है वीबीटी, और फिर ग्यारह और बारह लेक्चर चलता है सीएफटी, और एक्स्ट्रा लेक्चर लेके आईयूपीएसी कराई, आइसोमेरिज्म कराई जाती है। तो चलिए देखते हैं एनायनिक, पहले आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर ऑफ कंपाउंड। अब आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर करने के लिए पहले हमें लिगेंड का नाम करना आना चाहिए, ठीक है। उसके बाद हमें सेंट्रल मेटल एटम का नाम करने आना चाहिए, और फिर कुछ रूल्स हैं उसको फॉलो करना पड़ेगा। तो तीन आएगा पूरा जिससे कि आईयूपीएसी नेमिंग क्लियर होगी। पहले naming of ligand, naming of central metal atom and then naming of पूरा होल कॉम्प्लेक्स कंपाउंड। आइए अब देखो, एनायनिक लिगेंड में हमने सीख रखा है कि लास्ट ई को ओ कर दो तो एनायनिक लिगेंड का नाम आएगा। आइए NH2 माइनस बेटा अमाइड होते हैं, NH2 माइनस अमाइड होते हैं, इसको अमाइडो बोला जाता है, बहुत अच्छा। Cl माइनस क्लोराइड होता है तो मैं इसको क्लोराइडो बोलता हूं, अच्छा जी बहुत अच्छा। Br माइनस ब्रोमाइड होता है तो मैं इसको ब्रोमाइडो बोलता हूं, बहुत अच्छा जी। आयोडीन माइनस को हम आयोडाइडो बोलते हैं, अरे मजा ही आ गया सर। Cn माइनस साइनाइड को हम साइनाइडो बोलते हैं, अरे बहुत ही मजा आ गया सर। सल्फर को हम S माइनस टू को सल्फाइड बोलते हैं, बट सल्फाइडो हो जाएगा तो और मजा आ जाएगा, लिगेंड हो गए। N माइनस थ्री को सर नाइट्राइड बोलते हैं तो नाइट्राइडो हो गया। यहां पे सल्फाइट है, सल्फाइट है तो सल्फाइटो हो जाएगा। ये एसीटेट है तो एसीटेटो हो जाएगा, दिस इज एसीटेट है तो एसीटेटो हो जाएगा, बहुत अच्छा। NO2 माइनस बेटा नाइट्राइट होता है तो नाइट्राइटो हो जाएगा। N3 माइनस अजाइड है तो अजाइडो हो जाएगा। तो नेमिंग हमने ऑलरेडी सीख रखी थी, बट हाँ ठीक है, अब हमें करना है नेमिंग ऑफ एनायनिक, तो हमने कर दिया। एनायनिक लिगेंड की नेमिंग के लिए एक सिंपल सा रूल होता है, लास्ट ई को ओ में चेंज कर दो और दिस इज एनायनिक लिगेंड। जो लास्ट ई है, आयन का नाम आपको आता है, आयन के नाम में लास्ट ई को ओ चेंज कर दो, दिस इज एनायनिक लिगेंड। खैर अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पे, बच्चे आ जाते हैं न्यूट्रल लिगेंड पे। अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पे, न्यूट्रल लिगेंड पे। वाटर को हम एक्वा बोलते हैं, इन टर्म्स ऑफ लिगेंड इसको हम एक्वा बुलाएंगे। बेटा इसका स्पेलिंग चेंज करके A double M I N E कर देंगे, ये लिगेंड जब इसको बोलते हैं तो A double M I N E बोलते हैं। एनओ को हम नाइट्रोसिल बोलते हैं, एनओ को हम नाइट्रोसिल। देखो पढ़ाने के लिए मैं बहुत सारा लिगेंड यहां पे लाइन से बीस पच्चीस कर दूं, बट जो एनसीईआरटी में हमें वो पढ़ना है, ठीक है ना। ये सारे लिगेंड्स आपके एनसीईआरटी में, इससे बाहर मैं नहीं पढ़ा रहा हूं, आपको पता है क्रैश कोर्स में उससे बाहर नहीं जाना चाहिए, ठीक है, वरना वेस्ट वेस्ट ऑफ टाइम है। NO2 को बेटा हम लोग नाइट नाइट्राइल बोलते हैं, NO2 को हम लोग नाइट्राइल बोलते हैं in terms of neutral ligand.
अगर यही NO2 माइनस था तो थोड़ी देर पहले लिखा NO2 माइनस इज नाइट्राइटो। चलिए सर, न्यूट्रल लिगेंड होने के बाद now we are going for cationic ligand. अब हमने केटायनिक लिगेंड में ईएम जोड़ना था तो नाइट्रोसिल तक तो ठीक था, नाइट्रोसिलियम हो जाएगा, बहुत अच्छा। हाइड्राजीन तक तो ठीक था, दिस इज हाइड्राजीनियम। हाइड्राजीन तक तो ठीक था, दिस इज हाइड्राजीनियम, बहुत अच्छी बात। ये ऊपर नाइट्रोसिलियम हो गया, ये हाइड्राजीनियम हो गया। आगे बढ़ते हुए नाइट्रोसिलियम हाइड्राजीनियम के नेक्स्ट बाद हम मूव कर जाते हैं naming of central metal atom. हमने लिगेंड की नेमिंग कर ली है, आइए सेंट्रल मेटल एटम की नेमिंग करें और फिर हम मर्ज कर देंगे। आइए सेंट्रल मेटल एटम नेमिंग करने से पहले देखोगे यहां सेंट्रल मेटल एटम ये है और ये एनायनिक कोऑर्डिनेशन स्फीयर में है, ये एनायनिक कोऑर्डिनेशन स्फीयर में है। मजा आ गया। के फोर है तो माइनस फोर के अंदर आ रहा है, लेकिन कई बार जो है SO2 पे माइनस टू आ गया तो सल्फर प्लस टू, यहां जो सेंट्रल मेटल एटम है वो प्लस कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर आ रहा है। तो जब हम सेंट्रल मेटल एटम की नेमिंग करेंगे तो वो दो तरह की हो जाएगी। Central metal atom is, is in cationic sphere and when central metal atom is in anionic sphere. जब central metal atom cationic sphere में होगा तो कुछ और, जब central metal atom anionic sphere में होगा तो कुछ और। आइए एक एक करके देखते हैं उनकी नेमिंग। जब सेंट्रल मेटल एटम आपके केटायनिक स्फीयर में है, देखो कॉम्प्लेक्स केटायन में है तो अलग और कॉम्प्लेक्स एनायन में है तो उसकी नेमिंग अलग होगी। जब कॉम्प्लेक्स केटायन में है तो जो सिंपल नाम होता है वही लिख देते हैं सिल्वर। जो कॉम्प्लेक्स है केटायन में है तो जो नाम होता है सिंपल लिख देते हैं आयरन। जो कॉम्प्लेक्स में है तो बेटा जी ये कॉपर। एकदम समझ में आ रहा है क्या? जो यहां पे केटायन में तो कोई दिक्कत ही नहीं है, जो सिंपल नाम है, जो केटायन में सिंपल नाम है बच्चे, केटायन में है तो सिंपल नाम है बच्चे। बोलो क्लियर है क्या? एकदम समझ में आ रहा है क्या? अब कॉम्प्लेक्स एनायन की बारी है। कॉम्प्लेक्स एनायन में देखो इसको हम अर्जेंटस बोलते हैं, इसका ग्रीक नेम होता है अर्जेंटस। तो अर्जेंटस है तो दिस इज अर्जेंटेट, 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 अर्जेंटस के आगे अर्जेंटेट लगा दिया। फेरस होता है फेरेट, ठीक है। तो नेगेटिव कॉम्प्लेक्स अगर है, एनायनिक कॉम्प्लेक्स अगर है, उसका सेंट्रल मेटल एटम में एट डाल के डालते हैं, और अगर केटायनिक है तो नॉर्मल नाम है। जैसे देखो क्यूप्रस है तो इट इज क्यूपरेट, क्यूप्रस है तो इट इज क्यूपरेट, भाई नीचे ऑरस है तो इट इज ऑरेट, ऑरस है तो इट इज ऑरेट, प्लम्बस है तो इट इज प्लम्बेट। बहुत अच्छी शानदार बात सर समझ में आ गई। सर प्लम्बस है तो प्लम्बेट है, एस्टाइनस है तो इट इज एस्टाइनेट।
एस्टाइनस है तो इट इज एस्टाइनेट, हाँ या ना बोलना पड़ेगा बेटा। जो सिल्वर है, AG silver, iron, copper, gold, lead और tin, argentate, ferrate, cuprate, aurate, plumbate, stannate. जब कॉम्प्लेक्स केटाइन होगा तो नॉर्मल नाम चलेगा, जब कॉम्प्लेक्स एनाइन होगा तो बेटा एट के साथ एंड कर दोगे, मजा आ जाएगा। बहुत शानदार बात हो गई सर। चलिए एक बार और आगे चलते हैं। ये आईयूपीएसी नेमिंग रूल कुछ कुल मिला के चार लाइन लिखूंगा जिसमें से आपको चारों पता है, बट फिर भी एक बार लिखते हैं। फर्स्ट केटाइन इज नेम। पहले जब भी बेटा नोमेनक्लेचर करते हैं तो पहले केटाइन का नोमेनक्लेचर करते हैं। First cation is named and then anion. First cation is named and then anion is named. Named का मतलब नामकरण किया जाता है, पहले केटाइन का नोमेनक्लेचर करते हैं फिर एनायन का नोमेनक्लेचर करते हैं। ओके, अगर मान लीजिए मोर देन वन लिगेंड है, मोर देन वन लिगेंड है, अगर बच्चे मोर देन वन लिगेंड है तो क्या होगा? अगर बच्चे मोर देन वन लिगेंड है तो टू के लिए डाई, थ्री के लिए ट्राई, चार के लिए टेट्रा। बोलो एकदम सिंपल कहानी है क्या? चलो in case of more than one ligand फिर देखते हैं, if ligand name contains, if ligand name contains di tri, अगर लिगेंड के नाम में ही बच्चे डाई ट्राई है, मतलब अगर जैसे इथाइलिन डायमाइन है तो उसमें ऑलरेडी डाई है, समझ पा रहे? इथाइलिन डायमाइन टेट्रा एसिटेटो, उसमें ऑलरेडी टेट्रा है, तो अगर लिगेंड के नाम में ऑलरेडी डाई ट्राई टेट्रा है, देन दो अगर होगा तो उसके लिए हम बिस यूज करेंगे, अगर वो तीन नंबर है कोऑर्डिनेशन नंबर तो उसके लिए हम ट्रिस यूज करेंगे, अगर चार है तो बेटा उसके लिए हम टेट्रा किस यूज करेंगे, ठीक है ना, बिस ट्रिस एंड टेट्रा किस, ठीक है। अगर नॉर्मल नेम है fluoro, chloro, bromo, iodo, fluorido, chlorido, cyanido, iodido, hydrido, कुछ भी हो, मर, आ, कुछ भी हो आपके पास, ठीक है, ऑक्साइडो, हाइड्रोक्साइडो, है ना, सल्फाइडो, परऑक्सो, परऑक्साइडो, सल्फर, सुपर ऑक्साइडो, तो ये सब में डाई ट्राई टेट्रा लगेंगे। लेकिन जिन नाम में पहले से डाई ट्राई टेट्रा है उनके लिए बिस्ट्रिस टेट्रा किस लगेगा। अब आते हैं वीटी सर के शॉर्ट ट्रिक पे कि नोमेनक्लेचर में हमेशा केटाइन पहले आएगा और फिर एनाइन आएगा। पहली बात तो यह समझ में आ गई। लेकिन नोमेनक्लेचर ऑफ कॉम्प्लेक्स हमेशा एलसीओ रूल को फॉलो करना है। क्या करना है? एलसीओ रूल फॉलो करना है। What is LCO rule? L का मतलब है सर पहले लिगेंड का नोमेनक्लेचर होगा। अरे वाह, शॉर्ट ट्रिक आ गया सर। सी का मतलब हो गया फिर सेंट्रल मेटल एटम होगा, पहले लिगेंड का नोमेनक्लेचर होगा। सी का मतलब हो गया देन सेंट्रल मेटल एटम होगा सर।
फिर ओ का मतलब है सर ऑक्सीडेशन नंबर, फिर ओ का मतलब है सर आपके पास ऑक्सीडेशन नंबर आएगा। पहले सेंट्रल मेटल एटम आएगा, फिर आपके पास सेंटर, पहले लिगेंड आएगा, सेंट्रल मेटल आएगा, ऑक्सीडेशन नंबर आएगा। Oxidation number in Roman, Roman language में जब ऑक्सीडेशन नंबर लिखते हो, वन को एक डंडा, दो, टू को दो डंडा, तीन, थ्री को तीन डंडे, चार को आई और वी से दिखाते हो, पांच को वी से दिखाते हो, तो वो वाला, ठीक है ना। किसी भी कॉम्प्लेक्स का नोमिंग में ये शॉर्टकट आपको लगाना है। मैं इसको जब तक लगा के नहीं बताऊंगा आपको समझ नहीं आएगा, मैं जब तक बच्चे लगा के नहीं बताऊंगा ये समझ नहीं आएगा। तो आइए एलसीओ रूल में चलते हैं, ligand, central metal atom, oxidation number वाले रूल पे चलते हैं। आइए, क्लियर हो रहा है? चलिए जी, तो आईयूपीएसी रूल में एलसीओ में एक एक करके मैं सबसे पहले ये पांच आपके सामने है, पांचों में मैं क्लियर कर दूंगा। व्हाइट पेन ले लेता हूं बच्चे आपके लिए, आइए चलिए फटाफट से करिए, व्हाइट पेन ले लेता हूं मैं, फटाफट से करता हूं। पहला वाला बस वही चार लाइन है, उसी से सारा हो जाएगा। First cation is name and then anion is name. Cation क्या है? पोटेशियम, ठीक है सर, पोटेशियम केटाइन है तो पोटेशियम लिख दिया। First cation is name. अच्छा, कई लोगों का सवाल आएगा सर चार है ना, टेट्रा पोटेशियम लिखो। गधे, वो डाई ट्राई टेट्रा जितने भी हैं वो सब कॉम्प्लेक्स के लिए हैं, ब्रैकेट के अंदर के लिए, ब्रैकेट के बाहर वो सब नहीं लगाना है। ब्रैकेट के बाहर सिंपल जो जैसा वैसा लिखना है, ट्राई क्लोराइड नहीं लिखना है, सिंपल क्लोराइड लिखना है। ब्रैकेट के बाहर एक हो दो हो तीन हो उससे फर्क नहीं पड़ता, जो भी रूल आपने पढ़े हैं वो कॉम्प्लेक्स के अंदर मतलब coordination compound के रूल थे वो। चलिए तो नाम हो गया। अब हम स्पेस देंगे, ध्यान दीजिए केटाइन और एनाइन के बीच में स्पेस देना है। अच्छा, फिर ये क्या पता चल गया सर, ये coordination compound आ गया। अब coordination compound में आपको एलसीओ लगाना है। एल का मतलब सबसे पहले लिगेंड, लिगेंड कितने छह, छह का मतलब सर आ जाएगा हेक्सा। आप क्लोरो भी लिख सकते हो, क्लोराइडो भी लिख सकते हो, बात एक ही है। Hexa chloro hexa C H L O R I D O, chlorido भी चलेगा। हेक्सा क्लोरो हेक्सा क्लोराइडो चल गया, मजा ही आ गया सर। यहां पे फोर है, आयरन प्लस टू है, बहुत बढ़िया। एल हो गया। एल के बाद सर सेंट्रल मेटल एटम पे आते हैं। सेंट्रल मेटल एटम आपको आयरन लिखूं कि फेरेट लिखूं? सर आयरन लिखूं कि फेरेट लिखूं? पता चला कि सर नेगेटिव कॉम्प्लेक्स में है, एट आएगा, दिस इज फेरेट। एल हो गया, सी हो गया, फिर ऑक्सीडेशन नंबर मतलब टू आ गया, बहुत बढ़िया, काम खत्म। एल सी ओ खत्म कहानी, पूरा पूरा रूल खत्म हो जाएगा। First cation is named and then anion is named. चाहे केटाइन कॉम्प्लेक्स हो चाहे एनाइन कॉम्प्लेक्स हो, कॉम्प्लेक्स हमेशा एलसीओ से सॉल्व होता है। आइए यहां पे सर सबसे पहले हमने माइनस थ्री लिख दिया, इधर अंदर प्लस थ्री लिख दिया, प्लस थ्री लिखने से कोबाल्ट प्लस थ्री आ गया, ऑक्सीडेशन नंबर निकल चुका है। अब हम लिख सकते हैं नाम। पहले केटाइन का नोमेनक्लेचर करेंगे, कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लेक्स का मतलब आसान करेगा एलसीओ। लिगेंड में सर सीधा छह लिगेंड है, hexa A double M I N E, दो ए है इसलिए एक ए हटा दिया, हेक्सामाइन।
ठीक है सर। हेक्सामाइन के बाद आ जाएगा कोबाल्ट, लिखूं कि कोबाल्टेट लिखूं? सर कोबाल्ट लिखना पड़ेगा, कॉम्प्लेक्स केटाइन है इस बार, कोबाल्ट नॉर्मल नाम लिखना पड़ेगा कोबाल्ट। एल हो गया, सी हो गया, ऑक्सीडेशन नंबर भी सामने लिखा हुआ है थ्री, केटाइन हो गया। आफ्टर दैट स्पेस के साथ बेटा एनाइन लिखना है। आगे बढ़ जाए क्या? हमेशा बड़े वाले ब्रैकेट का नाम एलसीओ से करते हो, कॉम्प्लेक्स का नाम एलसीओ से करते हो, कोऑर्डिनेशन का नाम एलसीओ से करते हो। सर सबसे पहले केटाइन का नोमेनक्लेचर होता है, केटाइन का नोमेनक्लेचर करके स्पेस छोड़ देते हैं, फिर एनाइन का आता है। एनाइन में पता चला सर जी, एनाइन में पता चला सर ये कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लेक्स को आसान करता है एलसीओ, एलसीओ मतलब पहले लिगेंड, तो बेटा क्या आ जाएगा ऑक्जेलेटो। कितना आ जाएगा ये? दिस इज ऑक्जेलेटो, ऑक्जेलेटो हो चुका है, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं ऑक्जेलेटो के बाद क्रोमियम। अब देखो यहां पे प्लस थ्री है, सामने वाले माइनस थ्री है, minus three minus minus two, यहां पे टू आएगा बेटा, ठीक है ना, यहां पे माइनस वो टू है होल ट्वाइस। अब जब टू है तो बेटा क्या आ जाएगा? डाई ऑक्जेलेटो, डाई ऑक्जेलेटो, ठीक है, डाई ऑक्जेलेटो हो गया। Minus three minus minus four है ना, तो क्रोमियम पे बेटा प्लस वन आ गया। तो सबसे पहले लिगेंड हो गया, फिर सेंट्रल मेटल एटम आपके पास क्रोमियम है, तो इसको क्या मैं क्रोमेट लिखूं? क्रोमियम है C H R O M A T E, chromium है तो बच्चों ये आ जाएगा आपके पास क्रोमेट, और क्रोमेट है वन टू और थ्री, सिंपल आ जाएगा आपके पास क्रोमेट वन, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। पोटेशियम डाइऑक्सलेटो क्रोमेट वन, आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट कहानी पे। पोटेशियम डाइऑक्सलेटो क्रोमेट वन, आगे बढ़ जाए वहां पे। चलो नेक्स्ट, जैसे हम करेंगे Cl माइनस वन पे आएगा, यहां प्लस वन पे आएगा बेटा। केटाइन का नोमेनक्लेचर पता चला वो कॉम्प्लेक्स है LCO, LCO लगाएंगे सर दो अमाइन है तो क्या मैं इसको di A double M I N लिख दूं, डाई अमाइन, ओके जी डाई अमाइन हो गया। सिल्वर लिखूं कि अर्जेंटेट लिखूं? पॉजिटिव है बेटा, पॉजिटिव में सिंपल नाम लिखते हैं, दिस इज सिल्वर आ जाएगा। सर कॉम्प्लेक्स क्या लिखोगे? ऑब्वियसली वन, एलसीओ हो गया। और एलसीओ के बाद सामने चले जाएंगे बेटा क्लोराइड पे, सामने चले जाएंगे बेटा क्लोराइड पे। नेक्स्ट नेक्स्ट, जैसे ही हम नीचे आएंगे सर डाई पोटेशियम नहीं लिखेंगे, पोटेशियम लिखेंगे, पता है क्यों सर? डाई ट्राई टेट्रा अंदर लगता है, बाहर नहीं। अच्छा सर यहां पे प्लस टू हो चुका है, अंदर जाएंगे minus two, minus two minus minus four, sir mercury पे प्लस टू आ चुका है, बहुत बढ़िया। पोटेशियम के बाद टेट्रा आयोडो या टेट्रा आयोडाइडो, टेट्रा आयोडो या टेट्रा आयोडाइडो होगा, टेट्रा आयोडो या टेट्रा आयोडाइडो, ओके। मरकरी होगा कि मर्क्यूरेट होगा? मर्क्यूरेट होगा, नेगेटिव कॉम्प्लेक्स के अंदर है। It is not mercury, it is mercurate. और मर्क्यूरेट हो गया सर, एल हो गया, सी हो गया, ओ का मतलब टू हो जाता है। बोलो हाँ या ना, एकदम सही है क्या? आगे बढ़ सकते हैं क्या? बोलो हाँ या ना, सुपर एग्जांपल।
चलिए भाई, दैट्स आईयूपीएसी के बाद अब आपके पास जो आएगा that will be Werner's theory. अब यहां से तीन थ्योरी आपको पढ़नी होती है, एक वर्नर थ्योरी, एक वैलेंस बॉन्ड थ्योरी और फिर आपके पास आते हैं अस क्रिस्टल फील्ड थ्योरी। ठीक है, एक वर्नर थ्योरी, एक वैलेंस बॉन्ड थ्योरी और एक क्रिस्टल थ्योरी। आते हैं, वर्नर एक साइंटिस्ट थे, आते बच्चे, वर्नर एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या बोला मैं आपको समझाता हूं। देखो वर्नर साइंटिस्ट थे, इन्होंने बोला कि अगर मैं, अगर मैं एक सिंपल सॉल्ट लेता हूं और अगर मैं एक सिंपल मॉलिक्यूल लेता हूं, जैसे सिंपल सॉल्ट का मतलब हुआ COCl3, पहले बताओ ये सिंपल सॉल्ट है, हाँ, और इसको मैं मिक्स कर देता हूं 6 मोल ऑफ सिंपल मॉलिक्यूल से। सिंपल मॉलिक्यूल का मतलब उस पर ना कोई चार्ज है, ना केटायन है, ना एनायन है। अब वर्नर साहब ने बोला कि अगर मैं सिंपल सॉल्ट लेता हूं और सिंपल मॉलिक्यूल लेता हूं और जब मैं इसको मिक्स करता हूं, वर्नर थ्योरी में when a simple salt is mixed with a simple molecule, तो वर्नर साहब चौंक गए क्योंकि एक से ज्यादा तरह के कंपाउंड मिलने स्टार्ट हो गए। वर्नर साहब चौंक गए क्योंकि एक से ज्यादा तरह के कंपाउंड मिलना स्टार्ट हो गए। COCl3.5NH3, COCl3.4NH3। ध्यान दीजिए, what is Werner's theory? Werner's theory कैसे किया है ध्यान दीजिए। अब वर्नर्स थ्योरी के लिए आइए। When a simple salt is mixed with, when a simple salt is mixed with a simple molecule, मैं बहुत लेमैन की परिभाषा में समझा रहा हूं। When a simple salt is mixed with simple molecule, when a simple salt is mixed with simple molecule, when a simple salt is mixed with simple molecule, then a variety of compounds is formed. Then a variety of compound is formed. अब समझो क्या मतलब निकला इसका। Then a variety of compound is formed, समझो क्या मतलब निकला। वर्नर साहब बेचारे साइंटिस्ट बैठे थे अपने किसी लेबोरेटरी में। अब वर्नर जी लेबोरेटरी में बैठे हुए थे, ठीक है। अब वर्नर जी बेचारे क्या करें, बैठे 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 थक रहे हैं। तो वर्नर जी ने क्या किया, बैठे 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 बेचारे थक रहे हैं, तो लेबोरेटरी में क्या किया उन्होंने, एक अपना वो बना दिया, एक अपना एक्सपेरिमेंट किया। एक सेकेंड, इस लेबोरेटरी में वर्नर साहब ने एक अपना एक्सपेरिमेंट किया। वाह, इस लेबोरेटरी में वर्नर साहब ने अपना एक्सपेरिमेंट किया और इस एक्सपेरिमेंट में इन्होंने क्या किया, एक सिंपल सॉल्ट रखा है इसके अंदर। इसके अंदर इन्होंने क्या रखा है, एक सिंपल सॉल्ट और प्लस एक सिंपल मॉलिक्यूल की रिएक्शन करा रहे हैं। लेबोरेटरी के अंदर बीकर है, बीकर में सिंपल सॉल्ट और सिंपल मॉलिक्यूल को लिया गया है और इन दोनों को मिक्स कर रहे हैं।
जब एक सिंपल सॉल्ट और सिंपल मॉलिक्यूल को मिक्स करेंगे तो जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा, जब एक सिंपल सॉल्ट और सिंपल मॉलिक्यूल को मिक्स करेंगे और जब प्रोडक्ट बनेगा वो एक से ज्यादा तरह के वैरायटी ऑफ कंपाउंड्स बने। अब ये चौंक गए वर्नर साहब, बोलते हैं कि यार ऐसा क्यों हुआ। फिर उन्होंने बहुत रिसर्च किया और अपने कुछ पोस्टुलेट्स दिए। उन्होंने बोला कि इसीलिए COORDINATION COMPOUND एक से ज्यादा बन रहे हैं क्योंकि हमारे पास एक से ज्यादा वैलेंसी है। कार्बन प्लस हाइड्रोजन CH4 बनता है, हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन H2O बनता है, कार्बन प्लस ऑक्सीजन CO2 बनता है। अभी तक जितने भी रिएक्शन कर रहे थे एक प्रोडक्ट बन रहा था, आज ऐसा क्या हुआ कि एक से ज्यादा प्रोडक्ट बनना स्टार्ट हो गया। आज, आज ऐसा क्या कर दिया कि एक से ज्यादा प्रोडक्ट बन गए? क्योंकि आज से पहले अभी हम केवल एक तरह की वैलेंसी देख रहे थे, ऑक्सीजन की माइनस टू वैलेंसी है, ऑक्सीजन की दो वैलेंसी है, कार्बन की चार वैलेंसी है, बोरोन की ती-, तीन है, एंड सो ऑन। ठीक, बोरोन की वैलेंस इलेक्ट्रॉन तीन है। तो लेकिन अब जो हम पढ़ रहे हैं COORDINATION COMPOUND में एक से ज्यादा तरह की वैलेंसी है। वर्नर थ्योरी में आता है COORDINATION COMPOUND में एक से ज्यादा तरह का वैलेंसी है। When he mix simple salt and a simple molecule, एक से ज्यादा तरह के प्रोडक्ट मिले। जब एक सिंपल सॉल्ट और सिंपल मॉलिक्यूल को मिक्स किया, एक से ज्यादा तरह के प्रोडक्ट मिले और आपके पास चौंकाने वाली खबर यह आई कि सर एक से ज्यादा तरह की वैलेंसी होती है, इसलिए एक से ज्यादा तरह के प्रोडक्ट आए हैं। अब एक से ज्यादा तरह की वैलेंसी कौन सी है? प्राइमरी वैलेंसी और secondary valency. Primary valency is nothing but oxidation number is the primary valency. Primary valency क्या है? आपका जो ऑक्सीडेशन नंबर है यही प्राइमरी वैलेंसी है, और जो आपका कोऑर्डिनेशन नंबर है यही सेकेंडरी वैलेंसी है। तो primary valency is oxidation number and secondary valency is coordination number. अब oxidation number plus two, plus three, plus four, और वो इलेक्ट्रॉन्स के लॉस होने से हो रहे हैं, तो इसका मतलब it is satisfied by neutral negative ligands, ठीक है ना। Primary valency satisfied by negative ligands, क्योंकि प्लस टू है तो उसको सेटिस्फाई करने के लिए नेगेटिव लाना पड़ेगा, सेटिस्फाइड बाय नेगेटिव लिगेंड्स। अब कोऑर्डिनेशन नंबर है तो कोऑर्डिनेशन नंबर कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाता है। अब कोऑर्डिनेशन नंबर है तो बेटा कोऑर्डिनेशन नंबर आपके कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाता है। कोऑर्डिनेट बॉन्ड में कौन है? खट से बेटा याद, याद करिए, कोऑर्डिनेट बॉन्ड आपके कौन है? Satisfied by negative ligands, oxidation number, coordination number satisfied by negative ligands. अच्छा, कोऑर्डिनेशन नंबर में तो न्यूट्रल लिगेंड भी बनाता है कोऑर्डिनेट बॉन्ड, नेगेटिव भी बनाता है। चलिए, तो it is satisfied by neutral and negative ligand. यहां पे लेफ्ट साइड में केवल नेगेटिव था, यहां पे न्यूट्रल कॉमा नेगेटिव लिगेंड है, neutral comma negative ligand satisfied by neutral comma negative ligand. Oh very good. Primary valency and secondary valency, oxidation number, coordination number satisfied by negative ligand, satisfied by neutral या नेगेटिव लिगेंड। ओहो, बहुत शानदार। फिर से सर ये क्या होता है, देयर इज, अब देखो यहां पे ऑक्सीडेशन नंबर है, यहां पे कोई ज्योमेट्री स्ट्रक्चर नहीं लग रहा है, तो यहां पे लिखो no role in geometry, there is no role, primary valency का ज्योमेट्री में कोई रोल नहीं है, there is no role in geometry. और सेकेंडरी वैलेंसी का, सेकेंडरी वैलेंसी का there is a fix geometry, there is a fix geometry. Secondary valency चूंकि कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएगा, बॉन्ड बनाएगा तो ज्योमेट्री तो होगी ना, ठीक है ना। अभी देखो एक और चीज, एक और चीज में आ जाता हूं मैं पीछे, COCl3.6 अमोनिया। मैं एक कंपाउंड यहां पे लेता हूं और वर्नर के हिसाब से समझाता हूं। अभी वर्नर थ्योरी आपके दिमाग में चमकेगा, ध्यान दीजिएगा। वर्नर को समझने के लिए मेरे अंडरस्टैंडिंग से समझिए। <clears throat> वर्नर के कभी भी समझना हो, क्वेश्चन लगाना हो, तो आप क्या करिए, सबसे पहले ऑक्सीडेशन नंबर निकालिए। मैंने पता किया ऑक्सीडेशन नंबर प्लस थ्री है, ठीक है सर। 99.99% केसेस में जितना ऑक्सीडेशन नंबर है उससे दोगुना कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेगा। मतलब तीन ऑक्सीडेशन नंबर है, मतलब यहां पे पता चल गया कि सर कोबाल्ट जो है वो छह कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेगा, 99.99 में लग जाएगा, और जो 1% है वो आपके सिलेबस में नहीं है, इसलिए आपके सिलेबस में ये लग जाएगा। तो जितना भी ऑक्सीडेशन नंबर है उससे दोगुना कोऑर्डिनेशन नंबर बनेगा, और मैक्सिमम कोऑर्डिनेशन नंबर आपके सिलेबस में छह है। तो अगर मैं प्लस फोर आया, पीटी प्लस फोर कर दिया तो घर पर आएगा नहीं, उसका भी कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है। भाई डबल करने से कोऑर्डिनेशन नंबर निकल रहा है, लेकिन अगर प्लस फोर को डबल करोगे तो सिक्स एट आएगा, एट नहीं जाना, मैक्सिमम कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स होता है। तो अगर सिक्स से जितने डबल करने से सिक्स से ज्यादा आ रहा है, इसका मतलब वो भी सिक्स है। डबल करने से सिक्स आ रहा है, छह कोऑर्डिनेट बॉन्ड, डबल करने से सिक्स से ज्यादा आ रहा है मतलब छह कोऑर्डिनेट बॉन्ड। ओके, अब वर्नर थ्योरी को समझने के लिए ध्यान रखिए, मान लीजिए ऐसा वर्नर ने कहा है कि जब भी कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाना है कोशिश होगा कि न्यूट्रल से बने। क्या बोला मैंने? जब भी आपके कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेगा कोशिश होगा कि न्यूट्रल से बने, तो छह neutral ammonia molecule coordinate bond बनाएंगे, छह न्यूट्रल अमोनिया मॉलिक्यूल आपके कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएंगे, six neutral ammonia molecule will form coordinate bond, six neutral ammonia molecule will form coordinate bond. जब भी वर्नर थ्योरी का एक बहुत बड़ा ये शॉर्ट ट्रिक निकल के आ रहा है कि जब भी आपको कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाने हैं तो हमेशा वो न्यूट्रल से बनाने की कोशिश करेगा। तो यहां पे छह के छह न्यूट्रल प्रेजेंट थे और बन गए, यहां पे छह के छह न्यूट्रल प्रेजेंट थे और बन चुके हैं, बोलो हाँ या ना। लेकिन अगर मैं लेता हूं COCl3.5 अमोनिया, उस केस में ध्यान दो अभी भी कोबाल्ट प्लस थ्री में है और छह कोऑर्डिनेट बॉन्ड ही बनाने।
तो वर्नर कहता है कोशिश होगा कि छह के छह न्यूट्रल से बन जाए, कोशिश होगा कि छह के छह न्यूट्रल से बन जाए, बट छह के छह न्यूट्रल से तो बन नहीं, बन नहीं पाएगा ना, पांच ही न्यूट्रल है ना, छह के छह न्यूट्रल से बन नहीं पाएगा तो पांच ही न्यूट्रल है। अब क्या करें? तो सर बड़ा सिंपल है, अगर पांच ही न्यूट्रल है, मजबूरी का नाम नेगेटिव लिगेंड, मजबूरी में इस नेगेटिव लिगेंड से बॉन्ड बना, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेगा, मजबूरी में इस नेगेटिव लिगेंड से कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेगा। अगर मैं इस एग्जांपल को लूं तो यहां भी कोऑर्डिनेट बॉन्ड प्लस थ्री में, यहां भी छह कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाना है, लेकिन वर्नर थ्योरी कहता है, वर्नर थ्योरी कहता है कि कोशिश वही रहेगी कि छह के छह कोऑर्डिनेट बॉन्ड न्यूट्रल से बने, बट न्यूट्रल है ही नहीं, अगर न्यूट्रल नहीं है उस केस में नेगेटिव लिगेंड से बनवाएंगे। वर्नर की थ्योरी समझे? वर्नर कहता है कि पहले ऑक्सीडेशन नंबर निकालिए, उसका डबल कोऑर्डिनेट बॉन्ड निकल जाएगा। कोऑर्डिनेट बॉन्ड जो भी है कोशिश होगा कि छह के छह न्यूट्रल से बने, और अगर नहीं बन पाए तो फिर नेगेटिव लिगेंड अंदर लेंगे, तो फिर नेगेटिव लिगेंड अंदर लेंगे। अच्छा, नेगेटिव लिगेंड का मतलब ये प्राइमरी वैलेंसी है, और प्राइमरी वैलेंसी को डॉट से दिखाते हैं। नेगेटिव, अच्छा तीन सीएल यहां भी है तो तीनों को डॉट डॉट से दिखा दो, आपकी मर्जी है जिधर, कोई भी ज्योमेट्री तो होता नहीं है प्राइमरी वैलेंसी का, आपकी मर्जी है जिधर दिखाना चाहो दिखा दो, कोई भी ज्योमेट्री तो होता नहीं है प्राइमरी वैलेंसी का, कोई भी ज्योमेट्री तो होता नहीं ना प्राइमरी वैलेंसी का। और अगर ज्योमेट्री नहीं होता प्राइमरी वैलेंसी का तो बड़ा सिंपली ये समझ लीजिए, ज्योमेट्री अगर नहीं होता है प्राइमरी वैलेंसी का, ये सामने रहा, ज्योमेट्री नहीं होता है तो आप डॉटेड लाइन से कहीं भी दिखा सकते हैं, लेकिन अगर आप नेगेटिव लिगेंड को अंदर लाते हो तो दिखाना पड़ेगा कि ये डॉटेड से नेगेटिव था, ये नेगेटिव लिगेंड था, प्राइमरी वैलेंसी था, बट अब कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है। यहां पे आइए सर, यहां पे ये डॉटेड था, प्राइमरी वैलेंसी था, बट अब ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है, ये डॉटेड था, प्राइमरी वैलेंसी था, बट अब ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है। बात समझ में आ रही है क्या? एक एक गर्दा उड़ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो बात समझ में भी आ रहा है, गर्दा भी उड़ रहा है, मजा भी आ रहा है, वाह वाह अमेजिंग अमेजिंग, अच्छी बात, गर्दा भी उड़ रहा है, मजा भी आ रहा है। तो वर्नर ने क्या बोला, कोशिश होगी, फिर से ध्यान दीजिए, कोशिश होगी कि न्यूट्रल से बने, और अगर न्यूट्रल से नहीं बन पा रहे हैं तो डॉटेड से कहीं भी दिखा दो, दो सीएल, एक सीएल इधर और एक सीएल इधर, कोशिश, अब एक सीएल आपके पास बाहर कहीं भी दिखा दो डॉटेड से, प्राइमरी वैलेंसी को डॉटेड से कहीं दिखा दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। There is no role in geometry of primary valency, but secondary valency का ज्योमेट्री में रोल है। चलिए नेक्स्ट एक और एक, एक एग्जांपल दे देते हैं यहाँ पे कि सर प्राइमरी वैलेंसी में ना represented by, represented by dotted line, represented by dotted line, बेटा डॉटेड लाइन से दिखाते हैं, रिप्रेजेंटेड बाय डॉटेड लाइन, और यहां पे आ जाएंगे represented by solid line, represented by dotted line and represented by solid line. मजा ही आ गया, there is a fix geometry, there is no role in geometry, मजा आ गया। चलिए अब इसके पहले कि मैं आगे बढ़ूं, कुछ एग्जांपल है। COCl3.6 अमोनिया। अब यहां पे एक्चुअल क्वेश्चन फ्रेमिंग होगा, ध्यान दीजिएगा। मतलब कोबाल्ट को छह बॉन्ड बनाने हैं, कोशिश करेगा अमोनिया से बने, न्यूट्रल मॉलिक्यूल से बने। मैंने क्या बोला, कोशिश करेगा छह के छह न्यूट्रल से बने, तो तीन क्लोरीन बाहर डाल दो, COORDINATION COMPOUND बन गया। अगर पांच अमोनिया है तो कोशिश होगी छह के छह बनाने की, बट एक लिगेंड अंदर लेना पड़ेगा। सिमिलरली कोशिश होगी CONH3 whole four Cl2 होगा, अब देखो एक क्लोरीन बाहर छोड़ना पड़ेगा। This is Werner theory. Werner theory ने कहा कि कोशिश करो कि पहले न्यूट्रल से बने और नहीं तो फिर न्यूट्रल को, तो फिर नेगेटिव लिगेंड को अंदर लो। अब इस केस में क्या होगा, अब इस केस में क्या होगा, जैसे ही हम करेंगे बेटा, जैसे ही हमने पानी में डाला, देखो आपका पानी में डालने, वर्नर थ्योरी अब एंड पे आ रहा है। देखिए पानी में डालने के बाद क्या होगा, हमने पहले ही बता रखा है कि सर पानी में डालने के बाद केवल जो घर के बाहर है वो आयन बन जाएंगे। तो बेटा ये जो भी घर के अंदर है इस पे प्लस थ्री आ जाएगा और तीन सी एल माइनस अंदर चले जाएंगे, माइनस थ्री प्लस थ्री। तो एक एक जो है CONH3 whole six, ये एक केटाइन बन गया और तीन एनायन बन गया। मतलब यहां पे there is one cation and three anion, there is one cation and three anion, this implies four ion. One cation and three anion, this implies four ion. Total four ion बनेंगे, one cation and three anion. Similar में आ जाओ, CONH3 whole five Cl, CONH3 whole five Cl, यहां पे आ जाएंगे बेटा प्लस टू और दो Cl माइनस बाहर जाएंगे। CONH3 whole five Cl, इस पे आ जाएगा प्लस टू और दो Cl माइनस जाएंगे। तो यहां पे आ जाओ one cation and two anion, one cation and two anion, total कितने आ जाएंगे बेटा, तीन आयन आ जाएंगे, total three ion will be formed. Similar condition में CONH3 whole four Cl2, CONH3 whole four Cl2, इसके ऊपर आ जाएगा बेटा प्लस वन और यहां पे वन Cl माइनस, तो टोटल यहां पे आ जाएंगे वन केटाइन। केटाइन तो सब में एक ही बनेगा, केटाइन का चार्ज बस है, प्लस थ्री का है, प्लस टू का है, प्लस वन का है, एंड वन एनायन बन रहा है, तो टोटल बेटा टू आयन बन रहा है, one cation and one ion, total two ion बन रहा है। ऊपर वाले में फोर आयन, फिर थ्री आयन, फिर टू आयन। बोलो क्लियर है क्या? There are four ions, there are three ions, there are two ions. बोलो हाँ ना? अरे लाला बोलो क्लियर है क्या? ठीक है। अब सबसे पहले आता है कंडक्टिविटी का सवाल। वर्नर में क्या सवाल आता है? कंडक्टिविटी का सवाल आएगा कि सर कंडक्टिविटी, तो कंडक्टिविटी होता है directly proportional to number of ion. Conductivity किस पे डिपेंड करता है? नंबर ऑफ आयन पे। जितना ज्यादा आयन है उतना ज्यादा कंडक्टिविटी है, ठीक है। तो पहले वाले की कंडक्टिविटी सबसे ज्यादा है एज कंपेयर टू दूसरे वाला, एज कंपेयर टू तीसरे वाला। तो फर्स्ट की कंडक्टिविटी सबसे ज्यादा है एज कंपेयर टू दूसरे वाला, एज कंपेयर टू तीसरे वाला, and this is the conductivity का ऑर्डर।
यस और नो? हाँ या ना? कंडक्टिविटी हो गया। उसके बाद अब देखो, जितने आपके पास बच्चे क्या हैं, जितने आपके पास Cl हैं उतने ही प्रेसिपिटेट बनेंगे। ध्यान दीजिएगा, अगर ये Cl है, अगर मैंने इसमें AgNO3 डाल दिया तो तीन मोल AgCl बनेगा, ठीक है। इसमें फिर से मैंने क्या डाल दिया, AgNO3 डाल दिया, तो क्या बनेगा बेटा, ये दो मोल AgCl बनेगा, टू AgCl। अगर मैंने फिर से इसमें AgNO3 डाल दिया तो क्या बनेगा, एक मोल AgCl बनेगा, देयर इज वन मोल AgCl बनेगा। बिल्कुल सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो number of precipitate depends on the number of ion, ठीक है। तीन मोल AgCl, तीन मोल AgCl, तीन मोल AgCl। अगर मैं यहां पे बेटा Br, Br3 होता तो AgBr बनता, अगर यहां पे Br2 होता तो दो मोल AgBr बनता, अगर Ag एक Br होता तो एक मोल AgBr बनता, अगर यहां पे I3 होता तो AgI बनता, यहां पे भी AgI बनता, AgI बनता, ठीक है। क्लियर हो रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही। आगे बढ़ते हैं। जैसे ही आप जाओगे आगे, अगर आपके पास AgCl बन रहा है, अगर आपके पास बच्चों AgBr बन रहा है, और अगर आपके पास बच्चों AgI बन रहा है, तो AgCl जो होता है ये येलो कलर का होता है, ठीक है ना, येलो कलर की प्रेसिपिटेट बन रही है। AgBr जो है वो डार्क येलो कलर का प्रेसिपिटेट बन रहा है। AgBr जो है बच्चों ये डार्क येलो कलर का प्रेसिपिटेट बन रहा है, और AgI जो है, नहीं, हाँ एक सेकेंड, एक सेकेंड, ये व्हाइट है, देयर इज अ मिस्टेक, ये व्हाइट है। AgCl जो है ये व्हाइट कलर की पीपीटी बन रही है, और ये not dark yellow, it is, एक एक बढ़ा के मैंने लिख दिया, इट इज लाइट येलो या cream colour, light yellow PPT, and this is dark yellow PPT, ठीक है ना। इसको कई जगह बुक्स में बेटा क्रीम कलर भी दिया हुआ है, ठीक है। इनऑर्गेनिक के वो जेडीली वेडीली होता है ना, उसमें जो एडवांस के लिए जेई के लिए बच्चे पढ़ते हैं उसमें वो ये क्रीम कलर भी दिया हुआ है। चलिए, तो AgCl, AgBr, AgI, white PPT, light yellow PPT, dark yellow PPT, बोलो कहीं से कहीं तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्रीम कलर हो गया। हाँ या ना बोलना पड़ेगा बच्चों, एकदम समझदारी में आ रही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बस तो आपके पास वर्नर्स थ्योरी भी फिनिश होता हुआ नजर आ रहा है। नाउ आपके पास आएंगे हम वीबीटी थ्योरी के लिए। नाउ हम आते हैं आपके पास लेके valence bond theory, VBT theory. आइए वैलेंस बॉन्ड थ्योरी की बात कर लेते हैं। वैलेंस बॉन्ड थ्योरी क्या है? तो देखो केमिकल बॉन्डिंग में आपने पढ़ा था, अच्छा इस पे मैं क्वेश्चंस करा दूंगा, तो आप थ्योरी लेते चलिए, क्वेश्चंस मैं आपको करा दूंगा कहां पे, क्वेश्चंस मैं आपको करा दूंगा जब मैं आपको दूंगा इसके ब्रह्मास्त्र को, आ, मैं ना क्वेश्चंस भी इसके करा दूंगा, टेंशन नहीं लीजिए। वीबीटी थ्योरी, अब आते हैं वीबीटी थ्योरी में। हाँ, थक जाते हैं यार, दो घंटे बोलते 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 हैं ना। चलिए कोई बात नहीं। वैलेंस बॉन्ड थ्योरी बच्चों, ये आपके लिए मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं, और चलिए वैलेंस बॉन्ड थ्योरी की बात करते हैं। वैलेंस बॉन्ड थ्योरी क्या होता है? वीबीटी। वैलेंस बॉन्ड थ्योरी कहता है कि यार जब तक ऑर्बिटल्स ओवरलैप नहीं होंगे तब तक बॉन्ड नहीं बनेगा। केमिकल बॉन्डिंग में हमने यही पढ़ा था कि ऑर्बिटल्स ओवरलैप करेंगे बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा, ये केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ा था। तो वीबीटी सेम है, यहां भी चेंज नहीं हुआ। यहां पे क्या हो रहा है, लिगेंड के पास एक लोन पेयर वाला ऑर्बिटल है, बोलो हाँ है ना। सिमिलरली मेटल जो सेंट्रल मेटल एटम है उसके पास वैकेंट ऑर्बिटल है, ठीक है। हम क्या पढ़ते हैं कि लिगेंड कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाता है मेटल में, हम यही पढ़ते हैं। होता क्या है वीबीटी के हिसाब से, लिगेंड का फुल्ली फिल्ड ऑर्बिटल मेटल के फुल्ली फिल्ड ऑर्बिटल से ओवरलैप करता है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, वीबीटी के हिसाब से क्या होगा कि according to VBT, according to valence bond theory, according to VBT, है ना, empty orbital of metal overlaps with fully filled orbital of ligand. Empty orbital of ligand, empty orbital of ligand overlaps with fully filled orbital of metal, overlaps with fully filled orbital of, overlaps with empty orbital of ligand overlaps with fully filled orbital of, overlaps with fully filled orbital of uh, ligand. Empty orbital of ligand नहीं, empty orbital of metal, empty orbital of metal overlaps with fully filled orbital of ligand, ठीक है ना, and bond is formed. लेकिन and bond is formed, लेकिन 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 यहां पे कहानी में ट्विस्ट है, एंड बॉन्ड इज फॉर्म्ड, लेकिन कहानी में बच्चे ट्विस्ट है। अब कहानी में ट्विस्ट कुछ इस तरह से है कि हाइब्रिडाइजेशन भी पढ़ाया जाता है वीबीटी में, इसके बाद वीबीटी के जस्ट बाद। तो हाइब्रिडाइजेशन कहता है कि ये आधा सच है, पूरा सच क्या है कि जो एम्प्टी ऑर्बिटल है पहले इसकी हाइब्रिडाइजेशन होगी और हाइब्रिडाइजेशन होके हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेगा, हाइब्रिड ऑर्बिटल का ओवरलैपिंग से बॉन्ड बनता है। क्या बोला मैंने? वीबीटी बोलता है बिना ओवरलैपिंग के बॉन्ड संभव नहीं है, ये बात ठीक है, लेकिन इसमें हाइब्रिडाइजेशन भी घुसा के करना पड़ेगा तब जाके 100% सच होता है। हाइब्रिडाइजेशन कहता है कि जो आपका मेटल है एम्प्टी ऑर्बिटल, एम्प्टी ऑर्बिटल की पहले हाइब्रिडाइजेशन होगी, first hybrid orbitals are formed and then overlapping takes place. तो यहां पे आएंगे इसी का extended version, extended version, first first hybrid orbitals of central metal atom, hybrid orbitals, of central metal atom is formed. पहले हाइब्रिडाइजेशन होगा सेंट्रल मेटल एटम का, हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनेगा। First hybridization of central metal atom is formed and then overlap takes place, and and then overlap, and then overlap of hybrid orbital, overlap of hybrid orbital of metal, and then overlap of hybrid orbital of metal and fully filled orbital of ligand, and fully filled orbital of ligand takes place, and fully filled orbital of ligand takes place, fully filled orbital of ligand takes place, and bond is formed, and then bond is formed, and then bond forms, या फिर bond is formed. अब सुनो थोड़ा गौर से, आराम से, अच्छे से समझते हैं, एक एक करके आइए। चलो, क्या कह रहा है कि वीबीटी मतलब वैलेंस बॉन्ड थ्योरी। कह रहा है कोऑर्डिनेट, coordination compound में कैसे बॉन्ड बनेगा। अब coordination compound में बॉन्ड बनने के लिए यहां से यहां कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनना है, लोन पेयर इस वैकेंट ऑर्बिटल में डोनेट होना है। वाओ, अब लोन पेयर इस वैकेंट ऑर्बिटल में डोनेट होगा, मतलब fully filled orbital of lone pair overlaps with empty orbital of metal and bond forms. कुछ इस तरह से वैलेंस बॉन्ड थ्योरी बनता है। नेक्स्ट आ जाते हैं, जैसे ही हमने आए सबसे पहले अब हम Ligands के बारे में डिस्कशन करेंगे वीबीटी में और स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज, और फिर हम क्वेश्चन करेंगे हाइब्रिडाइजेशन निकालना, फिर inner orbital, outer orbital and so on. तो Ligands दो तरह के होते हैं बच्चे, एक होता है स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड जिसको हम एसएफएल बोलते हैं, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड जिसको हम बेटा एसएफएल बोलते हैं, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड, और दूसरा होता है वीक फील्ड लिगेंड मतलब डब्ल्यूएफएल, वीक फील्ड लिगेंड मतलब डब्ल्यूएफएल। स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड मतलब एसएफएल, वीक फील्ड लिगेंड मतलब डब्ल्यूएफएल। बोलो क्लियर है क्या? Strong field ligand SFL, WFL. चलो अब आते हैं, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड का मतलब होता है बेटा pairing occurs. Strong field ligand का मतलब होता है पेयरिंग अकर्स, और वीक फील्ड लिगेंड का मतलब होता है pairing do not occur. Weak field ligand का मतलब होता है pairing do not occur. Weak field ligand का सीधा सीधा मतलब होता है पेयरिंग नहीं होगा। स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड में पेयरिंग होगा और वीक फील्ड लिगेंड में पेयरिंग नहीं होगा। वीक फील्ड लिगेंड में पेयरिंग डू नॉट अकर। चलिए अब थोड़ी देर बाद इन सब पे आएंगे वापस। स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज का एक मैं शॉर्ट ट्रिक से याद कराता हूं। तो देखो स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज क्या है, ये बताता है कि कौन लिगेंड स्ट्रॉन्ग है कौन वीक है। तो ये एक ऑर्डर ऑफ लिगेंड देता है जिसमें स्ट्रेंथ पता चलता है। तो बोलता है आई माइनस सबसे वीक फील्ड लिगेंड आई, फिर इससे स्ट्रॉन्ग होता है बी आर माइनस, आई बर्बादी, आई बर्बादी शनि कल से फरार, आई बर्बादी शनि कल से फरार, ठीक है ना, शनि कल से फरार, आई बर्बादी शनि कल से फरार। ओह ऑक्जेलेटो, ये अब बेचारा वो कर रहा है कि यार मजा नहीं आ रहा, ओह ऑक्जेलेटो शनि फरार हो गया, अच्छा नहीं लग रहा, ओह ऑक्जेलेटो, ऑक्जेलेटो को बोल रहा ओह ऑक्जेलेटो, तुम्हारा तो भाई पानी में नशा, ओह ऑक्जेलेटो पानी में नशा, ओह ऑक्जेलेटो पानी में नशा, पानी मतलब वाटर, नशा मतलब एनसीएस माइनस, पानी में नशा, ओह ऑक्जेलेटो पानी में नशा। EDTA ammonia in, EDTA ammonia in, in का मतलब EN in Norway, Norway मतलब NO2 minus, in Norway, Canada, Colombo. क्या समझ में आ रहा है? मैंने शॉर्ट ट्रिक बना दी यहां पे। आई बर्बादी लिख लीजिए, आई बर्बादी शनि कल से फरार, ओह ऑक्जेलेटो, कहता ओह ऑक्जेलेटो तुम्हारे पानी में भी नशा है। EDTA ammonia in Norway Canada Colombo, मतलब ईडीटीए अमोनिया कहां पाए गए हैं? नॉर्वे, कनाडा और कोलंबो में घूम रहे हैं, ठीक है ना। This is weak field ligand से स्टार्ट होता है और स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड पे एंड होता है। तो कार्बोनिल सीओ जो है वो स्ट्रॉन्गेस्ट फील्ड लिगेंड है। उसके बाद सेकंड नंबर पे आता है सीएन माइनस साइनाइड, जो हम हेक्सासाइनिडो ये सब पढ़ रहे थे ना, वो यही है। फिर आपके पास नाइट्राइटो आता है, then ethylene diamine, then amine, then EDTA, then NCS, then water, फिर ऑक्जेलेटो, हाइड्रोक्साइडो, फ्लोराइडो, सल्फाइडो, क्लोराइडो, थायोसाइनाइडो, थायोसाइनेटो, फिर ब्रोमाइडो एंड आयोडाइडो। बोलो क्लियर है? तो ये लिगेंड्स का ऑर्डर बताता है, बोलता आई माइनस वीक है, जैसे जैसे लेफ्ट से राइट बढ़ोगे स्ट्रॉन्ग बढ़ता चला जाएगा। बोलो क्लियर? आई बर्बादी शनि कल से फरार, ओह ऑक्जेलेटो पानी में नशा, EDTA ammonia in Norway Canada Colombo. चलिए नेक्स्ट, ये हो गया आपको बताता है। अब एक और चीज, एक जनरल रूल भी होता है। एक जनरल रूल ये कहता है कि स्ट्रेंथ ऑफ द लिगेंड, अगर कार्बन और नाइट्रोजन डोनर एटम्स हैं, अगर कार्बन और नाइट्रोजन डोनर एटम है तो जनरली ये देखा गया है, जनरली यूज कर रहा हूं, जनरली ये देखा गया है कि ये स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होते हैं, ठीक है। अगर ऑक्सीजन और हैलोजन है, अगर ये डोनर एटम है तो जनरली ये देखा गया है, अगर ये डोनर एटम है तो जनरली ये देखा गया है कि ये वीक फील्ड लिगेंड है। ये जनरली की बात कर रहा हूं मैं, शॉर्ट ट्रिक एक तरह से। बाकी स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज जिंदाबाद, वो हमेशा वैसे ही होगा। कार्बन और नाइट्रोजन डोनर एटम है तो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड, ऑक्सीजन और हैलोजन डोनर एटम है वीक फील्ड लिगेंड। अगले उस पे जाते हैं स्ट्रेंथ ऑफ लिगेंड के बाद, स्ट्रेंथ ऑफ लिगेंड के बाद आ जाते हैं आपके पास हाइब्रिडाइजेशन।
अब आइए हाइब्रिडाइजेशन चलते हैं। अभी तक हमें यह पता चला स्ट्रॉन्ग लिगेंड होगी तो पेयरिंग होगी, स्ट्रॉन्ग लिगेंड कार्बन और नाइट्रोजन डोनर वाले होते हैं जनरली, और ऑक्सीजन हैलोजन वाले वीक लिगेंड होते हैं। चलिए अब हाइब्रिडाइजेशन निकालना ये सब अभी हम पढ़ेंगे। तो बेसिकली आपको दो हाइब्रिडाइजेशन पढ़ना है, कोऑर्डिनेशन नंबर 4 और 6। कोऑर्डिनेशन नंबर 4 में दो तरह की हाइब्रिडाइजेशन पढ़नी है। पहला आएगा आपके पास sp3 और दूसरा आएगा आपके पास dsp2। उसी तरह कोऑर्डिनेशन नंबर 6 में आपको दो तरह की हाइब्रिडाइजेशन पढ़नी है, एक है आपके पास sp3d2 और दूसरा बच्चे आपके पास है d2sp3। ठीक है, sp3 मतलब टेट्राहेड्रल, sp3 का जो ज्योमेट्री होगा वो टेट्राहेड्रल होगा, अभी बता देता हूं, आगे चल के और पढ़ना है। और dsp2 का मतलब होता है आपके पास स्क्वायर प्लेनर, वो अभी पढ़ लेते हैं, आगे जाके और पढ़ेंगे। ठीक है, समझ में आ गया है। sp3d2 का मतलब होता है आपके पास ऑक्टाहेड्रल, और d2sp3 भी आपके पास सेम है ऑक्टाहेड्रल, और d2sp3 भी सेम है आपके पास ऑक्टाहेड्रल। एकदम सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आगे बढ़ जाते हैं। Hybridization of coordination compound, coordination number 4 और कोऑर्डिनेशन नंबर 6 में sp3 है, dsp2 है, यहां पे sp3d2 है, d2sp3 है। sp3 मतलब कि वो टेट्राहेड्रल है, ये स्क्वायर प्लेनर है, वो ऑक्टाहेड्रल है, वो भी ऑक्टाहेड्रल है। Hybridization of the coordination compound. चलिए अब हाइब्रिडाइजेशन ऑफ coordination compound के बाद नेक्स्ट मूव करते हैं, आपके पास आ जाते हैं, ये कुछ क्वेश्चंस हैं, हम एक एक करके इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और पूरा hybridization, inner orbital, low spin, high spin, कैसे क्या ज्योमेट्री सब लिखेंगे यहाँ पे। आ जाओ, सबसे पहले मैं पहला क्वेश्चन उठा लेता हूं, NiCN4 minus two, NiCN4 minus two, clear हो गया। अब देखो सबसे पहले आपको ऑक्सीडेशन नंबर निकाल लेना है, तो निकल बच्चे यहां पे प्लस टू में है, कहीं से कहीं तक कोई गड़बड़ी नहीं है। आ जाओ, निकल का एटॉमिक नंबर आपके पास होता है 28, तो निकल का एटॉमिक नंबर 28 है, this is nothing but three D eight four S two है क्या? निकल का एटॉमिक नंबर 28 है, this is three D eight four S two. लेकिन निकल नहीं, हमें निकल प्लस टू चाहिए, तो निकल प्लस टू का सीधा मतलब हो गया सर, निकल प्लस टू का सीधा मतलब हो गया इट इज थ्री डी एट। हाँ, अब थ्री डी एट है, सुनो गौर से सर, हमने यहां पे थ्री डी एट बना दिया, एक दो तीन चार, थ्री डी हो गया, थ्री डी फोर एस और फोर पी हो गया, ठीक है ना। जब भी थ्री डी हो गया तो फोर एस फोर पी भी होगा। चलो अब आ जाओ, थ्री डी एट हमने बना दिया, एक दो तीन चार पांच छह सात और आठ बच्चे, ठीक है। चलो अब सर थ्री डी एट है, साथ में स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड आया है बच्चे, साथ में स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड आया है साइनाइड। अब जब भी स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड आएगा साइनाइड आएगा, भैया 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 पेयरिंग तो होके रहेगी। तो यार यहां पे क्या करना है, थ्री डी में पेयरिंग कर दो, एक दो तीन चार, थ्री डी में बच्चे एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, पेयरिंग हो गई।
Three D के बाद बच्चे फोर एस आ चुका है आपके पास और फोर पी भी आ चुका है। थ्री डी के बाद फोर एस भी आ चुका है, फोर पी भी आ चुका है, थ्री डी भी हो चुका है, फोर एस भी हो चुका है, फोर पी। जब जब स्ट्रॉन्ग लिगेंड आएगा पेयरिंग होगा। अब पेयरिंग होगा तो मेरे प्यारे दोस्तों ध्यान दीजिए एक बात को, क्या क्या पेयरिंग होगा। यहां पेयरिंग होने के बाद क्या क्या बाकी रह गया, डी एस पी टू। कैसे यार, क्यों डी एस पी टू सपना आया यार? कोऑर्डिनेशन नंबर फोर हमको चमक रहा था, कोऑर्डिनेशन नंबर फोर चमक रहा था, कोऑर्डिनेशन नंबर फोर है मतलब कि या तो एस पी थ्री हो सकता है या तो डी एस पी टू हो सकता है। अगर डी खाली है तो डी एस पी टू होगा, नहीं खाली है तो एस पी थ्री होगा। अगर डी खाली है तो एस पी थ्री होगा, अगर डी खाली है तो डी एस पी टू होगा, नहीं तो एस पी थ्री होगा। यहां पे डी हमने खाली करा लिया पेयरिंग करके, इसलिए हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा आपके पास, डी एस पी टू। अगर हाइब्रिडाइजेशन डी एस पी टू है, देखो यहां पे लिख देता हूं, हाइब्रिडाइजेशन क्या आया था सर, डी एस पी टू। जब जब हाइब्रिडाइजेशन डी एस पी टू आएगा तो क्या ये स्क्वायर प्लेनर नाम की ज्योमेट्री आएगी? ठीक है सर। कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है सर? चार, four into monodentate. Magnetic behaviour अभी आता हूं। मैग्नेटिक बिहेवियर का मतलब है सर डायामैग्नेटिक है कि पैरामैग्नेटिक है। अगर एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है पैरा, और अगर एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है तो डाया। तो मैग्नेटिक बिहेवियर में क्या मैं यहां पे लिख सकता हूं ऊपर, सर ये कुछ नहीं है डायामैग्नेटिक है। मैग्नेटिक बिहेवियर में मैं ऊपर लिख सकता हूं ये कुछ नहीं है डायामैग्नेटिक है। चलिए डायामैग्नेटिक हो गया, डी एस पी टू हो गया, स्क्वायर प्लेनर हो गया, कोऑर्डिनेशन नंबर फोर हो गया, डायामैग्नेटिक हो गया। चलिए यहां तक बहुत अच्छी बात समझ में आ चुकी है। आगे बढ़ जाते हैं सर, जब जब पेयरिंग हुई है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद एक और चीज मैग्नेटिक मोमेंट की चर्चा कर लेते हैं। मैग्नेटिक बिहेवियर अलग है, मैग्नेटिक मोमेंट बता देता हूं यहीं पे। मैग्नेटिक मोमेंट क्या होता है? Magnetic moment is mu, mu is equal to under root n into n plus two, n into n plus two Bohr magneton. BM का मतलब होता है बोर मैग्नेटॉन। अब n का वैल्यू क्या है? कुछ नहीं, n is equal to unpaired electron, यहां पे कुछ नहीं है, वैसे तो होता है n is unpaired electron, और यहां पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कुछ नहीं है, है ही नहीं। अब n अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, n की वैल्यू जीरो, मतलब मैग्नेटिक मोमेंट इज जीरो। तो क्या क्या निकल गया? Coordination number, hybridization, geometry, diamagnetic, paramagnetic and magnetic moment. Coordination number four में इससे ज्यादा नहीं पूछा जाता। कैसे किया? सबसे पहले वो लिखा Ni plus two, Ni plus two लिखने के बाद हमने देखा स्ट्रॉन्ग लिगेंड है तो पेयरिंग करा दो। पेयरिंग कराने के बाद एक डी खाली था इसलिए डी एस पी टू होगा। जब जब एक डी खाली होगा डी एस पी टू, अगर नहीं खाली होगा तो एस पी थ्री। चलिए नेक्स्ट पे जाते हैं, N I C O four. Next उठाते हैं बच्चों, N I C O four पे चलते हैं और बताते हैं कि क्या ये इसमें हाइब्रिडाइजेशन होगा नहीं होगा, पेयरिंग होगी नहीं होगी, कैसे होगा देखते हैं। तो निकल बेटा, निकल ऑक्सीडेशन नंबर बताओगे? अरे सर ये कार्बोनिल है, न्यूट्रल लिगेंड होता है, तो निकल का ऑक्सीडेशन नंबर जीरो है, मतलब निकल जैसा था वैसा रहेगा। निकल इज 28 atomic number, three D eight four S two.
तो सर इसमें कोई भी ऑक्सीडेशन नंबर नहीं है, कोई भी इलेक्ट्रॉन लॉस नहीं हुआ है। एक दो तीन चार तो बन गया। Sir three D eight four S two बना दो। सर सबसे पहले मैंने थ्री डी एट बनाया। जब जब थ्री डी होता है फोर एस और फोर पी पास में ही होते हैं, तो three D eight four S two बना दिया। लेकिन कार्बोनिल सर ये तो सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग फ्री लिगेंड है ना, ये तो स्पेक्ट्रोकेमिकल के हिसाब से स्ट्रॉन्ग फ्री लिगेंड में आ गया। तो स्ट्रॉन्ग फ्री लिगेंड जब जब हुई है तब तब पेयरिंग हुई है। स्ट्रॉन्ग फ्री लिगेंड जब जब हुई है बेटा पेयरिंग हुई है। स्ट्रॉन्ग फ्री लिगेंड ये होगा और पेयरिंग भी हो गई है, तो हमने डी की पेयरिंग करा दी, बोलो ठीक है। एक और चीज यही समझना है कि भाई सारे, और ऐसा नहीं होगा चार इलेक्ट्रॉन यहां चार इलेक्ट्रॉन वहां, सारे इलेक्ट्रॉन इधर आएंगे, हुंड्स रूल वायलेट हो जाएगा नहीं तो। सारे इलेक्ट्रॉन को बच्चे यहां से इधर शिफ्ट कराइए। तो जैसे ही ऑर्बिटल खाली हुआ फोर एस के इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट हो गए, जैसे ही और पेयरिंग करके इलेक्ट्रॉन खाली हुआ फोर एस के इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो चुके हैं। अब देखो अब क्या क्या बचा है, तो सर डी अब खाली नहीं है। अब डी खाली नहीं है तो जो खाली है उसके साथ हाइब्रिडाइजेशन कर दो। सर खाली है चार ऑर्बिटल, कौन सा खाली है? चार ऑर्बिटल आपके पास sp3 है, चार ऑर्बिटल sp3 है। sp3 is the hybridization. जब जब हाइब्रिडाइजेशन sp3 होता है ज्योमेट्री बच्चे टेट्राहेड्रल बोला जाता है, और ज्योमेट्री टेट्राहेड्रल है तो कोऑर्डिनेशन नंबर फोर है। और मैग्नेटिक बिहेवियर क्या होगा सर? डायामैग्नेटिक, एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, it is diamagnetic. Sir magnetic moment अगर आपसे पूछा जाए, magnetic moment M M mu अगर पूछा जाए, magnetic moment is equal to zero, unpaired electron है ही नहीं, डायामैग्नेटिक का मैग्नेटिक मोमेंट जीरो होता है। डायामैग्नेटिक का मैग्नेटिक मोमेंट जीरो होगा, अगर डायामैग्नेटिक नहीं होगा वो पैरामैग्नेटिक होगा, तभी तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आएगा, तभी तो एन की वैल्यू निकलेगी। चलिए यहां तक करने के बाद नेक्स्ट हम जाते हैं बच्चे एक और एग्जांपल पे, C R N H three whole six plus three. आइए C R N H three whole six plus three एक एक करके समझते हैं। C R N H three whole six plus three में अब अमोनिया एक न्यूट्रल लिगेंड है तो क्रोमियम पे बेटा प्लस थ्री चार्ज आ जाएगा। सबसे पहले मैं क्रोमियम के बारे में जानता हूं। क्रोमियम का एटॉमिक नंबर होता है बेटा 24 और इसका एटॉमिक कॉन्फ़िगरेशन एक्सेप्शनल है, three D five four S one होता है। लेकिन हमें क्रोमियम नहीं चाहिए, हमें चाहिए क्रोमियम प्लस थ्री। हमें क्रोमियम नहीं चाहिए, हमें चाहिए क्रोमियम प्लस थ्री। और क्रोमियम प्लस थ्री का मतलब हो गया एक यहां से दो यहां से, ये बन जाएगा थ्री डी थ्री। एक वहां से निकला, दो यहां से निकला, बन गया थ्री डी थ्री। अब जो थ्री डी थ्री है, जैसे फटाफट से लिखो थ्री डी थ्री एक दो तीन चार, थ्री डी थ्री एक दो तीन। जब जब थ्री डी होगा पांच में अपने आप फोर एस और फोर पी आ जाएगा। जब जब थ्री डी होगा अपने आप में फोर एस और फोर पी आ जाएगा। ध्यान से देखिएगा, यहां पे कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है, 6 है। जब जब कोऑर्डिनेशन नंबर 6 आता है या तो sp3d2 होगा या तो d2sp3 होगा। थोड़ा सा चेंज है, कोऑर्डिनेशन नंबर 4 से 6 में आ चुके हैं। जब जब दो डी ऑर्बिटल, अब दो डी ऑर्बिटल अगर खाली हैं अंदर वाले तो क्या हो गया, d2sp3 ले लें। जब जब दो डी ऑर्बिटल खाली हैं तो बेटा d2sp3 लेना पड़ेगा। एक और बात पूछो सर, ये स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड लिया था, पेयरिंग नहीं कराई आपने, गलत कर दिया। स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड लिया था, पेयरिंग नहीं कराई। अरे बदमाश बच्चों, अगर ऑर्बिटल खाली नहीं होते तब तो पेयरिंग कराते, यहां ऑर्बिटल ऑलरेडी खाली है। पेयरिंग किस लिए कराते हैं? ताकि ऑर्बिटल खाली हो पाए। यहां पे बिना पेयरिंग के ऑर्बिटल खाली है तो पेयरिंग कराने में एनर्जी वेस्ट नहीं करेंगे, पेयरिंग नहीं कराएंगे। डेस्पाइट के यहां पे स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है बट पेयरिंग नहीं कराएंगे। क्यों पेयरिंग इसलिए नहीं कराएंगे क्योंकि सर ऑलरेडी यहां पे क्या है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, पेयरिंग नहीं कराएंगे। पेयरिंग नहीं कराएंगे, ऑलरेडी स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है क्योंकि सर और दो डी ऑर्बिटल ऑलरेडी खाली है। अब दो डी ऑर्बिटल आपके खाली हैं, खाली कराने के लिए पेयरिंग होती थी, ऑलरेडी खाली है, क्यों पेयरिंग करा के एनर्जी वेस्ट करोगे? चलो सर ठीक है, तो दो डी ऑर्बिटल खाली है, d2sp3। यार जब जब d2sp3 हो रहा है तो क्या हाइब्रिडाइजेशन या ज्योमेट्री, चाहे sp3d2 हो चाहे d2sp3 हो, होगा तो ऑक्टाहेड्रल। मैग्नेटिक बिहेवियर अब आपको बताना पड़ेगा, this is now paramagnetic. Unpaired electron है, then the magnetic behaviour is paramagnetic. Magnetic behaviour बेटा क्या होगा, पैरामैग्नेटिक। बोलो हाँ या ना? मैग्नेटिक बिहेवियर बच्चों क्या हो जाएगा, पैरामैग्नेटिक। एकदम मजा आ गया। मैग्नेटिक बिहेवियर पैरामैग्नेटिक है, कोऑर्डिनेशन नंबर 6 है, हाइब्रिडाइजेशन है, ज्योमेट्री है, पैरामैग्नेटिक है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट d2sp3 आपके सामने हो चुका है, अगले पे चलते हैं। नेक्स्ट अगले अगले पे चलते हैं, MnCN6 minus three पे भी चलेंगे, लेकिन इसमें दो चीजें और अभी बता दूं। कई बार एग्जामिनर पूछता है inner orbital complex, outer orbital complex, ठीक है। आइए, अब ये अंदर वाले डी ऑर्बिटल्स हैं, हमें इस हाइब्रिडाइजेशन में कौन से डी ऑर्बिटल इस्तेमाल हुए हैं, तो देखो this is 3d, this is 4s, ये 4p, इसके बाद 4d आएगा, इसके बाद 4d आएगा। तो 3d इस्तेमाल हुआ कि 4d? 4d इस्तेमाल हुआ है, 4d इस्तेमाल हुआ है इनर डी कॉम्प्लेक्स। जब जब d2sp3 आएगा बेटा इनर डी कॉम्प्लेक्स होगा, तो this is inner orbital complex, inner orbital complex. एक पूछा जाता है सर इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स हमेशा d2sp3 inner orbital complex के अंदर काउंट हो जाएंगे क्योंकि अंदर वाले डी ऑर्बिटल इस्तेमाल हो रहे हैं। अच्छा, कई बार पूछा जाता है हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स की लो स्पिन कॉम्प्लेक्स। जब जब पेयरिंग होगी वहां वहां हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स, सॉरी वहां वहां लो स्पिन कॉम्प्लेक्स, और पेयरिंग नहीं हुई है लो हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स। फिर से समझाता हूं, अगर पेयरिंग हुई है लो स्पिन कॉम्प्लेक्स, पेयरिंग नहीं हुई है हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स। अच्छा, यहां पे पेयरिंग नहीं हुई है that means it is a high spin complex, pairing हो जाती लो स्पिन कॉम्प्लेक्स तो it is a high spin complex.
मजा आ गया sir. Inner orbital complex high spin complex यहां पे हो चुका है। एक और एग्जांपल करेंगे, उसके बाद हम सीएफटी पे मूव करेंगे। MnCN6 minus three, एक और एग्जांपल करेंगे MnCN6 minus three पे, फटाफट करें, फिर हम सीएफटी करेंगे, क्रिस्टल फील्ड थ्योरी, वो भी इंपॉर्टेंट है, उसमें भी कलर आता है, कलर वाला कलर, अ, पढ़ना है, है ना, और पूरी थ्योरी पढ़नी है, स्प्लिटिंग पढ़नी है, वो सारी चीजें भी पढ़नी है। चलिए तो अब आ जाते हैं MnCN6 minus three, क्या हो जाएगा अपन अपने पास Mn coordination number 6 MnCN6 और आपके पास आ जाएंगे माइनस थ्री। Mn पे बेटा प्लस थ्री चार्ज है, हाँ या ना, Mn पे प्लस थ्री चार्ज है। चलिए आइए, अब Mn का हम हाइब्रिड वो लिख लेते हैं, Mn is three D five four S two, लेकिन प्लस थ्री है, इसका मतलब Mn जब प्लस थ्री में जाएगा तीन इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, दो यहां से एक यहां से, ये थ्री डी फोर हो जाएगा, दो बाहर से एक अंदर से, थ्री डी फोर हो गया। अब थ्री डी फोर यहां पे लिख लेते हैं, एक दो तीन चार, थ्री डी फोर का मतलब हो गया एक दो तीन चार। जब जब थ्री डी होगा सर सामने फोर एस भी पड़ा होगा, सर सामने फोर पी भी पड़ा होगा और सामने फोर डी भी पड़ा होगा, ठीक है। थ्री डी भी पड़ा है, फोर एस भी पड़ा है, फोर पी भी पड़ा है, फोर डी भी पड़ा है। अमेजिंग। कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है, दिख रहा है यहां पे, मतलब यहां पे छह बॉन्ड बनाने हैं। अब या तो hybridisation D two S P three हो सकता है, या तो hybridisation S P three D two हो जाएगा, या तो hybridisation S P three D two हो जाएगा। आप ध्यान देंगे सर, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड लिया है, अगर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड लेंगे तो बेटा हाइब्रिडाइजेशन पेयरिंग होगी सबसे पहले तो, क्योंकि दो डी ऑर्बिटल आपके खाली नहीं है, पेयरिंग होगी, दो डी ऑर्बिटल खाली नहीं है। अब दो डी ऑर्बिटल खाली नहीं है, एक दो तीन चार की पेयरिंग हो गई, गलत है। जैसे आपने ये किया गलत कर देंगे, पता है क्यों सर? चार थे, हमारे को दो डी ऑर्बिटल चाहिए, केवल एक इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग ही कराओगे तो काम हो जाएगा। चार थे, अब इत-, केवल एक बार पेयरिंग करने से ही, केवल एक बार पेयरिंग करने से ही दो डी ऑर्बिटल खाली हो गए। यहां पे मैं बार बार समझा रहा हूं, मत जरूरी नहीं है कि हर बार पेयरिंग हो। पेयरिंग किस लिए हो रही है? डी ऑर्बिटल के लिए। अगर डी ऑर्बिटल बिना पेयरिंग के हो जा रहा है तो कोई बात नहीं, डी ऑर्बिटल में एक बार ही खाली हो जा रहा है पेयरिंग करने से तो एक बार में ही करेंगे। पेयरिंग में एनर्जी लगती है, एनर्जी खराब नहीं करेंगे। ज्योमेट्री क्या हो जाएगा? ऑक्टाहेड्रल, ठीक है। और मैग्नेटिक मोमेंट सर यहां पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, यही क्वेश्चन गलत करा सकता है। अन यहां पे पैरामैग्नेटिक होगा, आप सब लोग इसको डाया करते और ये पैरामैग्नेटिक हो जाता। अच्छा मैग्नेटिक मोमेंट सर पिछले वाले क्वेश्चन में मैग्नेटिक मोमेंट नहीं किया था। Magnetic moment is equal to under root N into N plus two Bohr magneton, हाँ या ना? Under root N into N plus two का मतलब हो गया एन की वैल्यू है two, two into two plus two, two into four, मतलब under root six Bohr magneton आ जाएगा। Two into two plus two under root six Bohr magneton, under root six Bohr magneton आ जाएगा पीएम।
ठीक है, रूट सिक्स बोर मैग्नेटॉन। और D two S P three आ गया है, अंदर वाले डी ऑर्बिटल इस्तेमाल हुए हैं, इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स, अंदर वाले डी ऑर्बिटल इस्तेमाल हुए हैं, this is inner orbital complex. अच्छा, अब इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स है, मजा ही आ गया है, hybridisation octahedral paramagnetic coordination number six हो गया, इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स हो गया। ठीक है, पेयरिंग हुई है इसलिए बेटा यहां पे लो स्पिन कॉम्प्लेक्स होगा। एक बार भी पेयरिंग हो जाए it will be counted in low spin complex. इस पे कई लोग डिबेट करने आ जाएंगे हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स है, बट आपको रिसर्च पेपर पढ़ना पड़ेगा तब जाके पता लगेगा स्पिनिंग कॉम्प्लेक्स के बारे में। एक बार भी पेयरिंग हो जाए तो फिर लो स्पिन कॉम्प्लेक्स में काउंट हो जाता है। ठीक है, तो मैंने जितने भी डिफरेंट वैरायटी पॉसिबल हो सकते थे वो करा दिए आपके किसके, आ, इसके hybridisation, geometry, magnetic behaviour and so on के। ठीक है, नेक्स्ट हम मूव करेंगे हाइब्रिडाइजेशन बिहेवियर ज्योमेट्री वाले पे। उसके बाद हम आते हैं मैग्नेटिक मोमेंट, हमने ऑलरेडी पढ़ा दिया, under root n into n plus two, n is the unpaired electron. अब आते हैं सीएफटी थ्योरी पे, क्रिस्टल फील्ड थ्योरी। ठीक है, क्रिस्टल फील्ड थ्योरी क्या है समझते हैं। देखो, क्रिस्टल फील्ड थ्योरी में कुछ तो कमियां रही होंगी वीबीटी में, तभी तो क्रिस्टल फील्ड थ्योरी आया था। कुछ तो कमियां रही होंगी वीबीटी में, तभी तो क्रिस्टल फील्ड थ्योरी आया था कि नहीं आया था? हाँ, अब आ जाओ, तो कमियां क्या थी? It could not explain why pairing occurs in strong ligand और क्यों पेयरिंग नहीं होता है वीक लिगेंड में। वीबीटी ने सीधा सीधा बोल दिया कि स्ट्रॉन्ग लिगेंड पेयरिंग करा दो, वीक लिगेंड पेयरिंग मत कराओ, लेकिन कोई रीजन नहीं दिया, तो वीबीटी वहां पे फेल हो गया। जब वैलेंस बॉन्ड थ्योरी से लोगों ने क्वेश्चन पूछा कि भाई ऐसा क्यों स्ट्रॉन्ग लिगेंड में ही पेयरिंग क्यों होगी, ऐसा क्यों होगा कि स्ट्रॉन्ग लिगेंड में <laughs> पेयरिंग होगी और वीक लिगेंड में पेयरिंग नहीं होगी, वो आंसर नहीं था उसके पास। It could not explain. ठीक है, दूसरी बात, it could not explain the colour of the compound. Coordination compound colour show करते इस बात को वो समझा नहीं पाया। तीसरा, it could not explain order of the ligands in spectrochemical series. Spectrochemical series में हमने ऑर्डर लिख दिया, शॉर्ट ट्रिक से याद भी कर लिया, बट वो ऑर्डर आया कैसे ये एक्सप्लेन नहीं कर पाया, वो ऑर्डर को एक्सप्लेन नहीं कर पाया। आते हैं ड्रॉबैक्स ऑफ वीबीटी के बाद सीएफटी पे पढ़ने। ये सारी कमियां थी, कलर की स्ट्रॉन्ग लिगेंड में पेयरिंग क्यों होगा ये नहीं पता था। उसके बाद हमने देख लिया कि भाई order of the spectrochemical series नहीं क्यों था ये नहीं पता था। तो वीबीटी ने केवल बता दिया, सीएफटी में आके एक्सप्लेनेशन मिला है। अब सीएफटी कैसे एक्सप्लेनेशन देता है ये समझते हैं। क्रिस्टल फील्ड थ्योरी कहता है, क्रिस्टल फील्ड थ्योरी कहता है कि आप सब लोग अभी तक valence bond theory, Werner theory सब गलत है। यह कहता है कि मेरी बात मानो, क्रिस्टल का मतलब होता है चार्ज, क्रिस्टल का मतलब होता है बेटा चार्ज, और चार्ज से फील्ड एसोसिएटेड होता है इलेक्ट्रिक फील्ड। हाँ, ये कहता है कि लिगेंड जो है वो नेगेटिव चार्ज है और central metal atom positive charge है। देखिए कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेट कंपाउंड में लिगेंड को नेगेटिव चार्ज कंसीडर करता है, लिगेंड को बेटा ये नेगेटिव चार्ज कंसीडर करता है एंड सेंट्रल मेटल एटम को पॉजिटिव चार्ज कंसीडर करता है। लिगेंड को नेगेटिव चार्ज कंसीडर करता है और सेंट्रल मेटल एटम को बच्चे पॉजिटिव चार्ज कंसीडर करता है। मजा आ गया। लिगेंड को नेगेटिव चार्ज कंसीडर करता है, सेंट्रल मेटल एटम को पॉजिटिव चार्ज कंसीडर करता है। अब क्या होगा यार, हमने अभी अभी तो पढ़ा कि मेटल का वैकेंट ऑर्बिटल, लिगेंड जो होता है उसके पास फुल्ली फिल्ड ऑर्बिटल, ये लिगेंड फुल्ली फिल्ड ऑर्बिटल इस मेटल के वैकेंट ऑर्बिटल में डोनेट करता है। लिगेंड का फुल्ली फिल्ड ऑर्बिटल इस मेटल के वैकेंट ऑर्बिटल में डोनेट करता है। अब ये कह रहा है कि सर ये जो लिगेंड है ये नेगेटिव चार्ज है और ये जो मेटल है हमारा भाई साहब ये पॉजिटिव चार्ज है, तो नेगेटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज आपस में अट्रैक्ट करते हैं, नेगेटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज आपस में अट्रैक्ट करेंगे और जब भी चार्जेस के बीच में अट्रैक्शन होता है आयनिक बॉन्ड बनता है, ठीक है ना। तो यहां पे आ जाएंगे, according to CFT crystal field theory ionic bond exists in coordination compound, ionic bond exists in coordination compound, ionic bond exists in coordination compound. Ionic bond बेटा आपके साथ होते हैं, ionic bond exists in coordination compound. According to crystal field theory ionic bond exists in, uh, इसमें ionic bond exists in coordination compound. अब ये बोलता है कि भाई मेटल जो हमारा पॉजिटिव चार्ज है ये नेगेटिव चार्ज है, आपस में अट्रैक्ट होंगे, अब अट्रैक्ट होंगे तो बॉन्ड बनेगा, अट्रैक्शन से जो बॉन्ड बनता है वो आयनिक बॉन्ड होता है। CFT consider ligand as a negative charge, central metal as a positive charge, and when they approach, ionic bond is formed. यहां पे लिखेंगे कि लिगेंड और ब्रैकेट में लिखो नेगेटिव चार्ज। लिगेंड जो है उसको तो नेगेटिव चार्ज माना है, ligand approaches central metal atom, ligand <coughs> approaches central metal atom, और सेंट्रल मेटल एटम क्या है बेटा आपके पास, positive charge. Ligand approaches central metal atom, negative charge approaches central metal atom, negative charge approaches central metal atom, ligand approaches central metal atom. बहुत बढ़िया, लिगेंड जो है वो सेंट्रल मेटल एटम को अप्रोच करता है, ligand approaches central metal atom. बहुत बढ़िया, negative charge central metal atom को अप्रोच करता है, ठीक है ना, ड्यू टू अट्रैक्शन, क्योंकि नेगेटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज में अट्रैक्शन होगा, due to attraction, and attraction होगा, आयनिक बॉन्ड फॉर्म होगा, ionic bond is formed.
तो वीबीटी क्या कहता था कि पहले हाइब्रिडाइजेशन होगा, हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेगा सेंट्रल मेटल एटम का, उसके बाद ओवरलैप होगा, फिर बॉन्ड बनेगा। लेकिन उस तरह से कई चीजें एक्सप्लेन नहीं हो पाई। अब बोलता है मैं करूंगा, सीएफटी बोलता है मैं एक्सप्लेन करूंगा। आओ, लिगेंड जो है वो नेगेटिव चार्ज है, सेंट्रल मेटल एटम जो है वो पॉजिटिव चार्ज है, नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज आपस में अट्रैक्ट करेंगे और अट्रैक्शन से बॉन्ड बनता है। ओके, नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज आपस में अट्रैक्ट करेंगे और अट्रैक्शन से बॉन्ड बनता है। आगे बढ़ते हैं यार, सबसे पहले अब डी ऑर्बिटल के बारे में आपको सिखाऊंगा, types of d orbital. D orbital आप सबको पता है पांच होते हैं, एक होता है डी एक्स वाई, दूसरा होता है डी वाई जेड और तीसरा होता है D Z X. D X Y, D Y Z, D Z X. फिर देखो एक और होता है D X square minus Y square और दूसरा होता है बेटा डी जेड स्क्वायर। आओ एक एक करके कहानी करते हैं। डी एक्स वाई का मतलब है कि बेटा एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के बीच में ऑर्बिटल्स हैं, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के बीच में ऑर्बिटल्स हैं, डी एक्स वाई। फिर आ जाओ डी वाई जेड की बात करते हैं, तो ये रहा वाई और ये रहा जेड। वाई और जेड एक्सिस के बीच में ऑर्बिटल्स हैं, वाई और जेड एक्सिस के बीच में ऑर्बिटल्स हैं, वाई और जेड एक्सिस में। डी जेड एक्स की बात करते हैं, ये जेड एक्सिस रहा, ये एक्स एक्सिस रहा। डी जेड एक्स मतलब एक्स एक्सिस और जेड एक्सिस के बीच में ऑर्बिटल्स हैं, एक्स एक्सिस और जेड एक्सिस के बीच में ऑर्बिटल्स हैं, वो आपके पास डी जेड एक्स रहा। D X square minus Y square क्या होगा, D X square minus Y square क्या होगा, तो भाई ये एक्स, एक्स एक्सिस के ऊपर लोब्स हैं और वाई एक्सिस के ऊपर लोब्स हैं। D X square minus Y square क्या होगा, एक्स एक्सिस के ऊपर लोब्स हैं और वाई एक्सिस के ऊपर लोब्स हैं। डी जेड स्क्वायर क्या होगा बेटा, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये बेटा आपके पास जेड एक्सिस है, तो जेड एक्सिस पे लोब्स हैं डी जेड स्क्वायर के, ठीक है। और एक्स वाई प्लेन में, एक्स वाई प्लेन में इलेक्ट्रॉन क्लाउड है और एक्स वाई प्लेन में इलेक्ट्रॉन क्लाउड है। मैं बना देता हूं, इस तरह से होता है, चारों तरफ उसके इलेक्ट्रॉन क्लाउड घूम रहा है। चलो आ जाओ एक एक करके अब समझते हैं। अब क्या होगा, तो दो तरह के ऑर्बिटल्स हैं, एक है बिटवीन द एक्सिस, एक है बिटवीन द एक्सिस ऑर्बिटल्स और दूसरा है ऑन द एक्सिस ऑर्बिटल्स। एक है बिटवीन द एक्सिस ऑर्बिटल और दूसरा है ऑन द एक्सिस ऑर्बिटल। अब ऑन द एक्सिस ऑर्बिटल है, इसको हम लोग बोलते हैं बेटा ईजी ऑर्बिटल्स। दो है ना तो इसलिए एक ई और एक जी, और यहां पे तीन है तो इसको हम बोलेंगे बेटा टी टू जी ऑर्बिटल्स। तीन है तो टी टू जी।
ठीक, एक ऑन दी एक्सिस है, एक बिटवीन दी एक्सिस है। ऑन दी एक्सिस वाले को हमने ईजी बोल दिया और बिटवीन दी एक्सिस वाले को हमने, ऑन दी एक्सिस वाले को हमने ईजी बोल दिया और बिटवीन दी एक्सिस वाले को हमने टी टू जी बोल दिया। बस नामकरण है, बोल दिया। चलिए नेक्स्ट मैं आपको कुछ स्प्लिटिंग समझाता हूं, कैसे बॉन्ड बनता होगा, कैसे बॉन्ड बनता होगा, थोड़ा गौर से सुनेंगे। देखिए ध्यान से, ये हमारे पास ऑक्टाहेड्रल में बना रहा हूं, ये हमारे पास बच्चों ऑक्टाहेड्रल में बना रहा हूं, रुको, एक ऊपर की तरफ, ठीक है, एक नीचे की तरफ। वाओ, अब सुनना गौर से, ये ऑक्टाहेड्रल है, ठीक है। अब ऑक्टाहेड्रल में सारे बॉन्ड्स 90 डिग्री पे होते हैं, हाँ या ना? ऑक्टाहेड्रल में सारे के सारे बॉन्ड्स 90 डिग्री पे होते हैं, बिल्कुल सही है। ये वाले बॉन्ड्स भी 90 हैं, ये वाले बॉन्ड्स भी 90 हैं, ये वाले बॉन्ड्स भी 90 हैं, ये वाले बॉन्ड्स भी 90 हैं। सिमिलरली ये जो परपेंडिकुलर ऊपर निकल रहा है ये भी 90 है, परपेंडिकुलर नीचे जा रहा है वो भी 90 है। तो बेसिकली ऑक्टाहेड्रल में हमारे सारे बॉन्ड्स 90 डिग्री वाले हैं। ऑक्टाहेड्रल में हमारे सारे बॉन्ड्स 90 डिग्री वाले हैं, कोई परेशानी नहीं है। ऑक्टाहेड्रल में हमारे सारे बॉन्ड्स 90 डिग्री वाले हैं, हाँ सर, वाओ अमेजिंग। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऑक्टाहेड्रल में हमारे सारे बॉन्ड्स 90 डिग्री वाले हैं। तो ये हमारे पास बेटा लिगेंड हो गया, ये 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 लिगेंड हो गया, और यहां पे सेंट्रल मेटल एटम होगा। मतलब ये समझ सकते हो कि सर मैं अगर सारे 90 डिग्री हैं तो अगर मैं इसको एक्स एक्सिस बोलूं तो ये इसके 90 डिग्री पे वाई एक्सिस बन जाएगा, बिल्कुल सही है सर। और परपेंडिकुलर बेटा जेड एक्सिस बन जाएगा, बिल्कुल सही है ना। सारे 90 डिग्री हैं तो इसका मतलब ये सारे एक्सिस ही तो हैं। हाँ, अगर ये सारे 90 डिग्री हैं तो ये सारे एक्सिस ही तो हैं। <clears throat> मैं दूसरा एग्जांपल बताता हूं। अगर ये सारे 90 डिग्री हैं तो सारे एक्सिस ही तो हैं, और क्या है, दे ऑल आर एक्सिस। मजा आ गया। अब ध्यान दो, लिगेंड जो है वो एक्सिस मेटल एटम को अप्रोच करेगा, बिल्कुल ठीक बात है क्या? लेकिन लिगेंड जो मेटल को अप्रोच कर रहा है वो ऑन द एक्सिस कर रहा है क्या ऑक्टाहेड्रल में? <clears throat> भाई बॉन्ड बनेगा ना, तो यहां मेटल है, वहां लिगेंड है, ligand and metal will approach, ligand and metal will approach, ligand and metal will approach, ligand will approach metal, ligand metal को अप्रोच करेगा, बॉन्ड बनाना है, अट्रैक्शन हो रहा है, एक नेगेटिव चार्ज एक पॉजिटिव चार्ज है। तो जब लिगेंड मेटल को अप्रोच कर रहा है तो क्या वो एक्सिस पे कर रहा है? 90 डिग्री है ना, तो लिगेंड जब मेटल को अप्रोच कर रहा है तो वो 90 डिग्री है ना, तो इसलिए एक्सिस पे कर रहा है, तो they are approaching on the axis. तो ऑक्टाहेड्रल में लिगेंड और मेटल का अप्रोच ऑन द एक्सिस हो रहा है, ऑक्टाहेड्रल में लिगेंड और मेटल का अप्रोच ऑन द एक्सिस हो रहा है, और ऑन द एक्सिस हो रहा है, इसका मतलब सर ऑन द एक्सिस पे रिपल्सन होगा। समझ पा रहे हैं? यहां पे, यहां पे इन ऑक्टाहेड्रल, यहां पे लिखेंगे इन ऑक्टाहेड्रल, है ना, in octahedral ligand approaches metal, On the axis in octahedral ligand approaches metal on the axis, okay, and hence इसीलिए repulsion increases on the axis. भाई जहां पे बॉन्ड बनेगा वहीं पे तो रिपल्सन आ सकता है, and repulsion increases on the axis. Octahedral में ligand approaches on the axis, octahedral में ligand approaches on the axis, ligand approaches on the axis, इसीलिए रिपल्सन ऑन द एक्सिस वाले के लिए बढ़ गया। तो खट से हम बता देते हैं अभी आपको कि सर जो ऑक्टाहेड्रल, ये डी ऑर्बिटल है, एक दो तीन चार, भाई ऊपर देखोगे ऑक्टाहेड्रल। अब ऑक्टाहेड्रल में दो तरह की स्प्लिटिंग होगी, एक ऊपर की तरफ एक नीचे की तरफ, ठीक है। दो तरह की स्प्लिटिंग होगी, एक दो ऐसा और तीसरा ऐसा, एक दो तीन। क्या मैंने बोला? ईजी ऊपर चला जाएगा ऑक्टाहेड्रल में, क्यों सर? ऑन द एक्सिस वाले ऊपर जाएंगे ना। ऑक्टाहेड्रल में बॉन्ड कहां बन रहा है? एक्सिस के ऊपर। ऑक्टाहेड्रल में बॉन्ड कहां बन रहा है? एक्सिस के ऊपर। तो रिपल्सन कहां होगा? एक्सिस के ऊपर। On the axis, on the axis वाले रिपल्सन बढ़ के ऊपर चले गए और बच्चे टी टू जी नीचे चला आया। ऑक्टाहेड्रल में ये वाला ऑर्बिटल क्या है? D x square minus y square, और ये क्या है बेटा? D Z square. T two G में ये क्या है? Between the axis d x y d y z d z x. Octahedral में ऑन द एक्सिस वाले ऊपर चले जाते हैं क्योंकि ऑक्टाहेड्रल में बॉन्ड कहां बन रहा है? एक्सिस के ऊपर, और बिटवीन द एक्सिस वाले नीचे चले जाते हैं क्योंकि वहां पर रिपल्सन हो ही नहीं रहा। मजा आया? ऑक्टाहेड्रल की स्प्लिटिंग समझ आई? क्यों ऑक्टाहेड्रल में ईजी ऊपर गया, क्यों ऑन द एक्सिस ऊपर गया? क्योंकि बॉन्ड ऑन द एक्सिस बन रहा है, क्योंकि रिपल्सन ऑन द एक्सिस हो रहा है। ओके, सेम कहानी मैं टेट्राहेड्रल के भी सुनाऊंगा। सेम कहानी बच्चे टेट्राहेड्रल के लिए सुनो, सेम कहानी मेरे प्यारे बच्चों टेट्राहेड्रल के लिए सुनो। और टेट्राहेड्रल के लिए कुछ इस तरह से रहेगा, ये रहा एम, ये रहा ऊपर ए, फिर नीचे रहा बी, फिर नीचे रहा C, and then we have D. ठीक, ये रहता है। थोड़ा सा मैं चेंज कर देता हूं ऑक्टाहेड्रल को, थोड़ा सा जैसे मैं चेंज करूंगा कुछ इस तरह से रहेगा, ये रहेगा सी और ये रहेगा डी, है ना। अब आ जाओ on the axis, between the axis की कहानी बड़ी सिंपल है सर। अगर मैं इसको एक्सिस मानता हूं, ये रहा एक्सिस, ये रहा वाई एक्सिस, ये रहा जेड एक्सिस, तो यहां पे जो लिगेंड और मेटल है वो बिटवीन द एक्सिस अप्रोच कर रहे हैं। यहां जो लिगेंड और मेटल है ये बिटवीन द एक्सिस है भाई, लिगेंड एंड मेटल जो है वो बिटवीन द एक्सिस अप्रोच कर रहे हैं।
In tetrahedral ligand and metal approaches between the axis, खत्म कहानी। In octahedral ligand and metal approaches on the axis. In tetrahedral ligand and metal approaches between the axis. Ligand and metal approaches between the axis, approaches between the axis. In octahedral on the axis, in tetrahedral between the axis. आ जाओ खट्ट से बना देते हैं यहाँ पे। टेट्राहेड्रल में एक दो तीन चार, टेट्राहेड्रल का मतलब टी टू जी ऊपर जाएगा और आपके पास ईजी नीचे चला आएगा। टेट्राहेड्रल में टी टू जी ऊपर चला जाएगा, बिटवीन द एक्सिस ऊपर चला जाएगा और ईजी नीचे चला जाएगा। T for tetrahedral, T for T two G. ध्यान दीजिए मैंने क्या बोला, T for tetrahedral, T for T two G, और ऑन द एक्सिस वाले ईजी होते हैं, ऑन द एक्सिस ईजी होते हैं। क्लियर हुआ, समझ में आया? टेट्राहेड्रल में ऐसा क्या हो रहा है कि स्प्लिटिंग ऐसी हुई है और ऑक्टाहेड्रल में इसका उल्टा हुआ है। ऑक्टाहेड्रल में एक्सिस के ऊपर बॉन्ड बन रहा है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट, अब इसी को थोड़ा सा ऐसा हुआ है, ऑक्टाहेड्रल स्प्लिटिंग को थोड़ा सा अच्छे से और दिखा देते हैं कि सर एक दो तीन चार, ऑक्टाहेड्रल में ऑन द एक्सिस ऊपर जाएगा। क्या बोला मैंने? ऑक्टाहेड्रल में on the axis, on the axis वाले दो हैं और बिटवीन द एक्सिस नीचे चले आएंगे। बढ़िया सर। टेट्राहेड्रल की अगर मैं बात करता हूं, एक दो तीन चार, टेट्राहेड्रल में टी टू जी ऊपर जाता है और ईजी नीचे चले आता है। टेट्राहेड्रल में टी टू जी ऊपर चला जाता है, टेट्राहेड्रल में ये देखो टी टू जी ऊपर जाएगा और ईजी नीचे आएगा। ऑक्टाहेड्रल में ईजी ऊपर जाता है और टी टू जी नीचे आता है। शानदार, जानदार, जबरदस्त। ठीक है, समझ में आ रहा है, कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। यहाँ पे ऑक्टाहेड्रल स्प्लिटिंग भी हो गई है, यहाँ पे टेट्राहेड्रल स्प्लिटिंग भी हो गई है। बहुत शानदार, बहुत जानदार, बहुत मजेदार। आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट कहानी आपके स्क्रीन पे, ठीक है ना। आइए, ईजी का मतलब यहां पे लिख लीजिए ऑन द एक्सिस, याद करने के लिए अच्छा रहता है, और टी टू जी का मतलब लिख लीजिए यहां पे बिटवीन द एक्सिस। ठीक है सर, ठीक है सर। एक और चीज, क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग के साथ साथ क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी भी देखेंगे। क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग के साथ साथ यहीं पे बेटा हम क्रिस्टल फील्ड एनर्जी भी देखेंगे, स्प्लिटिंग एनर्जी। ध्यान दीजिएगा, यहीं पे बता रहा हूं मैं। अब देखो, ये ये हमारा मान लो ओरिजिन है, ओरिजिन से ऊपर और ओरिजिन से नीचे दो पार्ट है, ठीक है। ओरिजिन से बच्चे ऊपर और ओरिजिन से नीचे दो पार्ट है। गौर से इधर देखिए सर, दो ऑर्बिटल हैं, टोटल कितने ऑर्बिटल है? पांच, तो डिनोमिनेटर आ जाएगा नीचे पांच, टोटल वाले नीचे आ गए डिनोमिनेटर में। अगर दो ऑर्बिटल है तो तीन, अगर तीन ऑर्बिटल है तो दो। अगर टोटल कितने हैं डिनोमिनेटर में आ जाएगा, टोटल कितने हैं डिनोमिनेटर में आ जाएगा। अगर ऊपर तीन है तो यहां दो बटा पांच, अगर नीचे दो है तो यहां तीन बटा पांच। ओके, शानदार।
ऊपर प्लस है नीचे माइनस है, तो बेटा ऊपर प्लस थ्री बाई फाइव है, नीचे माइनस टू बाई फाइव है। ऊपर प्लस है नीचे माइनस है, ऊपर यहां प्लस थ्री बाई फाइव है, यहां माइनस है। ये टेट्राहेड्रल फील्ड है तो डेल्टा टी लगा दो, डेल्टा टी लगा दो, delta T is the total energy. यहां पे ऑक्टाहेड्रल फील्ड है तो डेल्टा ओ लगा दो, डेल्टा ओ लगा दो, delta O is the actual energy. तो आपको क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी भी पढ़ा दी गई, ठीक है। तो क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी भी आपके सामने हो चुका है। क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी के बाद हम मूव करते हैं आपके पास कलर ऑफ द कॉम्प्लेक्स, ठीक है। क्वेश्चन एक साथ करा देंगे किसी और उसमें, आ जाते हैं कलर ऑफ द कॉम्प्लेक्स। अब देखो कलर ऑफ द कॉम्प्लेक्स क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा। जैसे मैं ऑक्टाहेड्रल की एक एग्जांपल ले लेता हूं। ऑक्टाहेड्रल में दो तरह से स्प्लिटिंग हो रही है, ईजी ऊपर और टी टू जी नीचे। ऑक्टाहेड्रल में दो तरह से स्प्लिटिंग हो रही है, ईजी ऊपर और टी टू जी नीचे हो रहा है, बिल्कुल ठीक है क्या? हाँ। अब देखना क्या होता है, कलर ऑफ द कॉम्प्लेक्स कुछ इस तरह से आता है कि यहां पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो थोड़ी सी एनर्जी लेके ये एक्साइट होके बेटा हायर एनर्जी लेवल में चला जाता है। लेकिन excited electron in higher energy level is unstable. Excited electron in higher energy level is unstable. Excited electron in higher energy level is unstable, है ना। Excited electron in higher energy level is unstable, इसलिए इट रिटर्न्स बैक, इसलिए अनस्टेबल है, इसलिए वापस बेटा उसी में आता है, ठीक है ना। जब ये बेटा कुछ एनर्जी लेके ऊपर चला तो गया, लेकिन वो अनस्टेबल है, थोड़ी देर बाद बेटा वापस आ जाएगा, रिटर्न्स बैक। जब वापस आता है तो it releases energy. When it returns back it releases energy. When it returns back it releases energy and corresponding to this energy color is shown. Color is shown corresponding to this energy. Color is shown corresponding to this energy. Color is shown corresponding to this energy. Color जो है इस एनर्जी के corresponding शो होता है, ठीक है। यहां पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन एनर्जी लेके एक्साइट होता है और जब वापस आता है तो एनर्जी रिलीज करता है। जितना energy is neither created nor destroyed, जितना एनर्जी लेके ऊपर गया लगभग उतना ही एनर्जी लेके वापस आता है, उसी कॉरेस्पॉन्डिंग एनर्जी का कलर आता है। ये तो हो गया DD transition. Why it is DD transition? बेटा ये ऑन द एक्सिस, सॉरी ये बिटवीन द एक्सिस वाले डी ऑर्बिटल है, ऑन द एक्सिस वाले डी ऑर्बिटल है, और between the axis d orbital on the axis d orbital के बीच में इलेक्ट्रॉन का ट्रांजिशन हो रहा है। तो डी के डी के बीच में ट्रांजिशन हो रहा है, this is DD transition. D और डी के बीच में ट्रांजिशन हो रहा है, this is DD transition. It releases energy, colour is shown corresponding to first energy, returns back, so and so. आगे बढ़ जाए, चलिए अब कलर ऑफ द कॉम्प्लेक्स के बाद नेक्स्ट हम मूव करते हैं complementary colour. Colour of the complex के बाद next will be the complementary colour. आइए समझते हैं कॉम्प्लीमेंट्री कलर क्या होता है। सुदर्शन चक्र, कॉम्प्लीमेंट्री कलर इज सुदर्शन चक्र। आइए समझेंगे एक एक करके। तो हमने क्या किया, एक ऐसा, एक ऐसा और एक ऐसा बना दिया, ठीक है। देखो इसमें लिखते हैं वी, इसमें लिखते हैं आई, आई छोड़ देते हैं, अपने आप को बाहर रखो, आई मतलब इंडिगो बाहर रखो, V I B G Y O R, बस इसमें इंडिगो नहीं आता इस कलर चक्रा में, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट्री कलर। अब क्या होता है, क्वेश्चन आएगा, अगर वॉयलेट कलर लेके एक्साइट हुआ है तो येलो कलर लेके येलो कलर रिलीज करेगा। अगर एक्साइटेशन में वॉयलेट कलर वाली एनर्जी लगी है तो डी एक्साइटेशन में उसका कॉम्प्लीमेंट्री कलर, ठीक है। अगर रेड और ऑरेंज अगर एक्साइटेशन में लगा है तो डी एक्साइटेशन में ग्रीन लगेगा। ध्यान दीजिएगा, कॉम्प्लीमेंट्री कलर एक्साइटेशन में जो एनर्जी रिलीज होती है उसी को ये कलर शोन। अगर एक्साइट होने में वो लिया गया है तो डी एक्साइटेशन में ये कलर शो होगा। अगर मान लीजिए ग्रीन लिया गया है एक्साइटेशन में, ठीक है, तो कॉम्प्लीमेंट्री कलर शो होगा ये वाला, colour shown is red, colour shown is red. समझ में आया? तो कॉम्प्लीमेंट्री कलर होता है कि जो इलेक्ट्रॉन जो, अ, कलर लेके जाता है, जब वो रिलीज करता है तो कॉम्प्लीमेंट्री कलर। अगर वो ऑरेंज लेके उड़ेगा तो बेटा जब वापस आएगा तो ब्लू छोड़ेगा। क्वेश्चन किस तरह से आया था? क्वेश्चन आया था कि हमने रेड ऑरेंज कलर यूज किया था एक्साइटेशन में, तो पूछा गया था कौन सा कलर आएगा डी एक्साइटेशन में, ब्लू ग्रीन। अगर हमने रेड ऑरेंज लिया है तो ब्लू ग्रीन आएगा, एकदम अपोजिट 180 डिग्री कॉम्प्लीमेंट्री कलर शो होगा, ठीक है। बस इंडिगो कलर का इसमें डिस्कशन नहीं है ना आता है। कॉम्प्लीमेंट्री कलर के बाद फाइनली हम मूव करते हैं आइसोमेरिज्म पे। अब आइसोमेरिज्म आपका आ, एक सेपरेट वीडियो में आएगा, ठीक है। ऑलरेडी तीन घंटे की वीडियो हो गई है, तो thank you so much for watching this video, है ना। आगे एक सेपरेट वीडियो में हम आइसोमेरिज्म आपको करा देंगे, ठीक है। इसके बाद आपके एस ब्लॉक आएंगे, है ना। एस ब्लॉक हाइड्रोजन मैं करा देता हूं, एस ब्लॉक हाइड्रोजन, ठीक है। और thank you so much, bye bye.